Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. स्वागत है आपका इस क्लास में। और ये जो हमारा क्लास है बहुत स्पेशल क्लास है, वो इसलिए क्योंकि physics स्टार्ट करने से पहले physics स्टार्ट करने से पहले हर स्टूडेंट को सबसे पहले बेसिक मैथमेटिकल टूल्स पर कमांड करना चाहिए। मैं हमेशा क्लास में डिस्कस करता हूं, आपको physics पढ़ाते वक्त मैं कभी भी mathematics के किसी कॉन्सेप्ट का या फार्मूला का यूज़ होता है तो ये बात मैं ज़रूर बोलता हूँ कि सबसे पहले आप बेसिक मैथमेटिकल टूल्स को तैयार करो और बीच-बीच में उसको रिवाइज करते रहो। तो आज का क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है और मैं आपको कंप्लीट एक ही क्लास में पूरे बेसिक मैथमेटिकल टूल्स को पढ़ाऊंगा। देखिए, बेसिक मैथमेटिकल टूल्स के और भी वीडियो और भी लेक्चर अवेलेबल है, हिंदी मीडियम पर अलग, ये कंप्लीट इंग्लिश मीडियम पर है। हिंदी मीडियम पर बहुत से लेक्चर पहले से ऑलरेडी अवेलेबल है, हिंदी मीडियम के स्टूडेंट वहां से पढ़ सकते हैं। यह लेक्चर कंप्लीट इंग्लिश मीडियम पर बेस्ड है। ओके, तो यहाँ पर देखो बेसिक मैथमेटिकल टूल्स में हम पहले मैं आपको दो मिनट ये बता दूं कि बेसिक मैथमेटिकल टूल्स को कैसे पढ़ना चाहिए, उसको पढ़ने का टेक्निक क्या है। देखो, ये बात आपको पता है कि बिना मैथमेटिकल टूल्स के हम physics नहीं समझ सकते। मैं हमेशा बोलता हूं कि mathematics is the fuels of physics, मतलब आपके व्हीकल का फ्यूल है वो, पेट्रोल है, डीजल है, और यदि वो आपके कार में ना हो तो कितनी भी महंगी कार बेकार है। तो बिना मैथमेटिकल टूल्स के आप physics अच्छा नहीं पढ़ सकते। खासकर यदि आप IIT-JEE NEET का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ऐसे ही स्टूडेंट्स के लिए तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि वह mathematics के बहुत छोटे छोटे कॉन्सेप्ट पर भी बहुत अच्छे से वो कमांड करे, ये उसके लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है। अब यहाँ पर देखो कि बेसिक मैथमेटिकल टूल्स में जो मेजर पोर्शन होता है जिसका physics में सबसे ज़्यादा यूज़ होता है वो मैंने यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। अलजेब्रा है, Trigonometry है, वेक्टर एनालिसिस है, Calculus है और Geometry है। अब इनका स्टडी हमको करना कैसे है, इनका स्टडी कैसे करना है, तो यहाँ पर ऐसा नहीं कि हमको पूरा mathematics पर रिसर्च करना स्टार्ट कर देना है, वो तो फिर हम अलजेब्रा को ही कई महीने तक नहीं पढ़ पाएंगे। तो यहाँ पर हमको ऐसा पढ़ना है मैथमेटिकल टूल्स को कि हमारा physics में कोई भी काम रुकना नहीं चाहिए। physics में कहीं भी फार्मूला डेरिवेशन और न्यूमेरिकल्स बनाते समय जो भी फार्मूला हमको ज़रूरत पड़े वो हमको पता होना चाहिए। तो हम उस बात को ध्यान में रख के ये लेक्चर आपके लिए तैयार किए हैं। ओके, चलिए, तो बहुत ध्यान से आप एक एक लेक्चर ध्यान से समझना। यहाँ पर मैंने आपको बताया हुआ है कि हमको कितने mathematics इस लेक्चर में पढ़ने हैं। तो सबसे पहले हमको अलजेब्रा पढ़ना है, अलजेब्रा सबसे पहले पढ़ना है। उसके बाद देखो Trigonometry पढ़ना है, फिर वेक्टर एनालिसिस पढ़ना है, Calculus पढ़ना है, Geometry पढ़ना है। ये फाइव mathematics को अपने को कवर करना है। ओके, इसको हम लोग टूल क्यों बोलते हैं? टूल माने औजार। आपको मालूम है किसी मशीन को रिपेयर करने के लिए टूल चाहिए। यदि आप कितने भी जीनियस इंजीनियर हैं, लेकिन आपको यदि किसी डिवाइस को रिपेयर करना है, बनाना है, और आपके पास कोई टूल टूल नहीं है उसको खोलने के लिए, डिवाइस को खोलने के लिए, तो आपका टैलेंट किसी काम का नहीं है। एग्जैक्टली उसी तरह से आप physics को कितना भी अच्छा समझ रहे हो, लेकिन यदि आपका basic mathematics पुअर है तो आप तो ना फार्मूला डिराइव कर पाएंगे, ना कोई न्यूमेरिकल बना पाएंगे, तो आपका physics का नॉलेज किसी काम का नहीं है। आपको मालूम है कि physics का पूरा कैलकुलेशन mathematics पर बेस्ड होता है। ओके, तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा ज़रूरत हमको किसी mathematics का ज़रूरत पड़ता है वो एल्जेब्रा। इतने चीज़ों को हमने यहाँ पर बताया है, algebra, trigonometry, vector analysis, calculus and geometry. अब थोड़ा सा मैं आपको इसका इंट्रोडक्शन बता दूं कि आप लोग इसमें से एल्जेब्रा और Trigonometry, ये दो mathematics को आपने टेंथ क्लास में पढ़ा है। अच्छा, ये जो मेरा लेक्चर है वो किसी इलेवेंथ या ट्वेल्थ क्लास के लिए नहीं है, ये जो भी physics पढ़ता है सबके लिए है। यदि आप इलेवेंथ क्लास में होंगे तब तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अभी आप physics पढ़ने का शुरुआत कर रहे हैं। लेकिन यदि आप इलेवेंथ क्लास पास हो चुके हैं, आप ट्वेल्थ में पहुंच गए हैं, तो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो जो मैथमेटिकल टूल्स में आपको प्रॉब्लम है, जैसे खासकर Calculus और वेक्टर, इसमें स्टूडेंट्स को ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करना होता है, तो उसको अच्छे से पढ़ सकते हैं। और जो ड्रॉपर स्टूडेंट हैं, जो ट्वेल्थ पास आउट होकर IIT-JEE या NEET का प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो उनका यदि कहीं पर बेसिक मैथमेटिकल टूल में प्रॉब्लम है वो भी पढ़ सकते हैं। That means ये physics पढ़ने वाले हर स्टूडेंट के लिए इंपॉर्टेंट लेक्चर है। तो ये आप टेंथ क्लास में पढ़े रहते हैं और ये लगभग आपके लिए न्यू है। अब न्यू का मतलब Geometry तो पूरा न्यू नहीं है, कुछ पढ़ा हुआ है, लेकिन अभी जो मैं पढ़ाऊंगा वो न्यू है। तो एल्जेब्रा और Trigonometry, ये दो mathematics को आपको टेंथ से पढ़ा हुआ है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैं आप टेंथ में पढ़े हो करके उसको स्किप कर रहा हूँ। स्किप नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि बहुत सी बातें मेरे को आपको अभी ऐसा बताना है जो आप टेंथ लेवल पर उसको कवर नहीं किए हो, तो उन चीज़ों पर हम डिस्कस करते हुए चलेंगे। लेकिन मेरा सजेशन है कि एक बार टेंथ क्लास से उसको आपको रिवीजन कर लेना चाहिए। ओके, चलिए तो अब एक एक mathematics स्टार्ट करें। फर्स्ट एल्जेब्रा। देखो एल्जेब्रा में सबसे पहले हमको क्या करना है, फार्मूला लर्न करना है। एल्जेब्रा को मैं आपको मालूम है कि अभी हमारा physics में क्या काम आएगा। तो जनरली physics में हम mathematics के बहुत हाई कॉन्सेप्ट पर नहीं जाते हैं, ना हम यहाँ पर कोई mathematics का प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, हम physics में mathematics के फार्मूले यूज करते हैं। इसलिए सबसे इंपॉर्टेंट बात है फार्मूला लर्न करना। पहला काम फार्मूला लर्न करना, दूसरा काम उसको अप्लाई करना आना, और उससे ज़्यादा हमको mathematics में physics में ज़्यादा मतलब नहीं है। तो मैं फार्मूला का पूरा लिस्ट आपको दे रहा हूँ कि एल्जेब्रा पर जो फार्मूले है, एक एक बार मैं थोड़ा सा फटाफट इसको रिवाइज कराऊंगा आपको, और इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो।
और ये फार्मूले आप अपने पास कलेक्ट करके रख सकते हो। प्लस एक इंपॉर्टेंट बात, हमारे पूरे इलेवंथ क्लास के इंग्लिश मीडियम का physics का नोट्स हमारे application में अवेलेबल है, इंक्लूडिंग मैथमेटिकल टूल्स आल्सो। पूरा आपको हमारे application पर अवेलेबल है। Application का एड्रेस हमारे लिंक पर आते रहता है या डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक में application का एड्रेस मिलेगा। Origin द लर्नर्स हब, इस application पर आप जाके फ्री नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं, पूरी eleventh class English medium physics पूरा A to Z with mathematical tools. तो कंटेंट्स का कोई प्रॉब्लम नहीं है आपको, जो भी मैं आपको पढ़ाऊंगा इंग्लिश मीडियम के क्लास में आपका पूरा का पूरा अवेलेबल है हमारे application पर। ओके, तो ये सब आपको मिलेगा, आप यहाँ से लर्न करो, साथ में नोट्स भी बना लो, जैसा भी है आपके लिए पूरी सुविधा है। तो ये फार्मूला देखो, सबसे पहले जो आपने पहले से पढ़ा हुआ है, पहला फार्मूला क्या है, a plus b whole square equal to a square plus b square plus two a b, आपने पढ़ा हुआ है। ए माइनस बी का whole square equal to a square plus b square minus two a b. तो ये मैंने उन फार्मूला भी को यहाँ पर कलेक्ट किया हुआ है जो आप पहले से जानते हो, नहीं जानते तो आप इमीडिएट नोट करो या स्क्रीनशॉट ले लो। A plus B plus C का whole square, a plus b plus c का whole square, a square plus b square plus c square plus two a b plus two b plus two c a. Actual में इसको रटना भी नहीं पड़ेगा आपको, सबको पहले तीनों का स्क्वायर करने के बाद ए का बी के साथ पेयर, बी का सी के साथ पेयर, फिर सी का ए के साथ पेयर करने से वो लर्न हो जाता है। बीच में यदि कहीं माइनस हो जाए तो उसी के अकॉर्डिंग प्लस माइनस हो जाता है। जैसे हमने a plus b plus c लिखा है, मान लो यहाँ पर सी के जगह में सामने माइनस हो जाए तो वहाँ जो मल्टीप्लाई होगा सी के साथ जो जो माइनस मल्टीप्लाई होगा माइनस हो जाएगा, मतलब ये टू बी सी माइनस हो जाएगा, टू सी ए माइनस हो जाएगा, क्योंकि जब आप सी को मल्टीप्लाई करोगे तो विथ साइन करोगे, विथ साइन करोगे मतलब वहां पर क्या लोगे आप, माइनस लोगे। ओके, इस तरह से वो हो जाता है। तो ये अलजेब्रा का फार्मूला और फार्मूले हैं। देखो कुछ फार्मूला ऐसा है जिसको नया है तो मैं आपको यहाँ पर निशान लगाऊंगा, उसको आप ध्यान दोगे। ए प्लस बी का होल क्यूब सबको पता है, ए माइनस बी का होल क्यूब सबको पता है। इसके बाद इसको थोड़ा सा और एक्सपांड करोगे आप तो इसको इस फॉर्म में भी याद रखना चाहिए, इसको और इस फॉर्म में याद रखना चाहिए, a cube plus three a square b plus three a b square minus b cube, इस फॉर्म में भी याद रखना चाहिए। इसको याद रखना चाहिए a cube minus three a square b plus three a b square, sorry यहाँ प्लस ना, यहाँ माइनस बी क्यूब, इसमें सब प्लस होगा, प्लस माइनस प्लस माइनस ऐसा होगा, ठीक है। प्लस वाले में तो पूरा प्लस होता है, तो a cube plus three a square b plus three a b square plus b cube, a cube minus three a square b plus three a b square minus b cube. इसके बाद देखो ये फार्मूला भी आपके लिए थोड़ा नया हो सकता है, ए प्लस बी का whole square minus a minus b का whole square four a b होता है। इसको आप ज़्यादा ध्यान से लर्न करना। देखो इस तरह से फार्मूला से फ़ायदा क्या होता है, एक चीज़ आप हमेशा ध्यान रखना, आप जितना ज़्यादा फार्मूला या जितना सही जगह में सही फार्मूला यूज़ करेंगे आपका कैलकुलेशन उतना आसान होगा।
जैसे कहीं पर a प्लस बी का whole square minus a minus b का होल स्क्वायर कहीं पर लिखा हुआ है तो आप उसको एक्सपांड करेंगे, एक्सपांड करने के बाद आप उसको सॉल्व करेंगे तो बहुत डिफिकल्ट होगा, और यदि आपको सीधा फोर ए बी याद है तो काम आप बहुत आसान से कर लोगे। तो फार्मूले हमारे वर्क को, हमारे एफर्ट को क्या करते हैं, इजी करते हैं। फार्मूला के हेल्प से हम काम को आसानी से कर पाते हैं। इसीलिए हम हर स्टूडेंट को जोर देते हैं इस बात के लिए कि ज़्यादा से ज़्यादा फार्मूला आप लर्न करो, क्योंकि जितना ज़्यादा फार्मूला आपके ब्रेन में रहेगा आप उतना ही सडन वर्क कर सकेंगे, उतना ही क्विक क्या करेंगे आप डिसीजन ले पाएंगे कि मुझे क्या करना है। ओके, इसके बाद देखो ये ए प्लस बी का whole square plus a minus b का होल स्क्वायर, यहाँ पर माइनस है तो फोर ए बी हुआ, यदि यहाँ पर प्लस हो जाए तो two under bracket a square plus b square होता है। A cube minus b cube का जो फैक्टराइजेशन है a minus b second bracket में a square plus b square plus a b होता है। A cube plus b cube का जो फार्मूला है वह एक ब्रैकेट में ए प्लस बी और सेकंड ब्रैकेट में a square plus b square minus a b होता है। इस तरह से ये फार्मूले आपको लर्न कर लेने चाहिए, ये फार्मूला के बिना काम नहीं चलेगा। ओके, इसके बाद देखो एक महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट मैं आपको बता रहा हूँ, componendo and dividendo. Componendo and dividendo क्या होता है? यह रेशियो प्रोपोर्शनल का एक कॉन्सेप्ट है और ये बहुत ज़्यादा काम आता है क्वेश्चन को इजी करने में। क्वेश्चन इजी करने में किस तरह से काम आएगा, देखो यहाँ पर मैं पहले आपको फार्मूला बता दूं, कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो। जैसे सपोज कहीं पर इस तरह का दिया हो condition a upon b equal to c upon d, इस फॉर्म में यदि हमको कोई फार्मूला या कोई कंडीशन दिया हो, मतलब रेशियो फॉर्म में दिया हो, रेशियो फॉर्म में एक रिलेशन हो a upon b equal to c upon d, और इसमें यदि हम कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो अप्लाई करें तो इसका जो फार्मूला हो जाता है देयरफॉर उसको हम लिख सकते हैं a plus b upon a minus b equal to c plus d upon c minus d, इस फॉर्म में लिख सकते हैं। आर इसको इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं, उल्टा भी लिख सकते हैं। That means a minus b upon a plus b equal c minus d upon c plus d, इस फॉर्म में हम इसको लिख सकते हैं। ओके, तो ये है हमारा कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो का फार्मूला। ये फार्मूला बहुत ज़्यादा काम आएगा, बहुत ही ज़्यादा, ये फार्मूला बहुत ज़्यादा काम आएगा। इस फार्मूला को यूज़ करने से हम कई जगह काम आसान करें। देखो, जब मैं बेसिक मैथमेटिकल टूल्स का क्लास आप लोग को देता हूँ तो मैं पूरा इस बात का ध्यान रखता हूँ कि जब हम इलेवन ट्वेल्थ की physics और साथ में कॉम्पिटिटिव एग्जाम का प्रिपरेशन करेंगे तो किस किस जगह पर हम कौन कौन सा फार्मूला यूज़ करेंगे, वो उसका हमको नॉलेज है, क्योंकि हम उसको पढ़ा रहे हैं, हमको पता है कि हम कहाँ कहाँ क्या यूज़ करेंगे। तो आपको इन सभी चीज़ों को बहुत ध्यान से प्रिपेयर करना चाहिए। मेरे को मालूम है कि ये कहाँ यूज़ होगा, मेरे ध्यान में है, कि कहाँ कहाँ पर मैं इसका यूज़ करके काम को आसान करूँगा। तो जितने भी स्टूडेंट मेरे साथ मेहनत करेंगे, मैं जितना बेसिक मैथमेटिकल टूल्स पढ़ाऊंगा उसको अच्छे से प्रिपेयर करेंगे तो उनको कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है, ठीक है। अच्छा, आप लोगों को मेरा एक पर्सनल सजेशन है कि आप लोग बेसिक मैथमेटिकल टूल्स का एक छोटा सा अच्छा सा नोट्स बना लो। एक अलग नोटबुक में, एक अलग नोटबुक में क्या करो, उसको आप अच्छे अच्छे से नोट्स बना लो। उससे होगा क्या कि बीच बीच में आपको उसको रिवाइज करने के लिए इधर उधर फार्मूला खोजना नहीं पड़ेगा। यदि एक ही नोटबुक में रहेगा तो एक ही नोटबुक में रहने के कारण क्या होगा, आप बहुत आसानी से उसको एक ही बार में कहीं भी, भी रिवाइज कर सकते हो। और इसका रिवीजन बहुत जरूरी है। देखो, mathematics का स्टूडेंट फार्मूला नहीं भूलता, क्यों मालूम है? क्योंकि वो ऑलवेज उसको यूज करते रहता है। लेकिन physics का स्टूडेंट फार्मूला बहुत जल्दी भूल जाता है क्योंकि वह उसको बीच बीच में यूज करता है, अचानक यूज करता है। ओके, तो ये फार्मूले आप क्या करोगे, लर्न कर लोगे, ठीक रहेगा। ओके, चलिए, तो नेक्स्ट हमारा टॉपिक है बाइनोमियल थ्योरम। देखो, ये जो बाइनोमियल थ्योरम है, ये बाइनोमियल थ्योरम का कॉन्सेप्ट क्या है, ये physics में बहुत ज़्यादा यूज होने वाला है। Binomial Theorem physics में बहुत ज़्यादा यूज होने वाला है। वैसे यह mathematics का बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, mathematics में तो पूरा इस पर एक चैप्टर होता है, लेकिन physics में भी बहुत यूज होता है। तो बाइनोमियल थ्योरम आपको मैं डीपली एक्सप्लेन कर रहा हूँ, सुपरफिशियल नहीं, पूरी डीपली एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ताकि mathematics के स्टूडेंट भी जो इस क्लास को देख रहे हैं वो इसके हेल्प से maths में भी अच्छा कर पाएंगे, मतलब डबल जगह उनको इसका फायदा होगा, ठीक है। अब हम देखें बाइनोमियल थ्योरम होता क्या है। बाइनोमियल्स का मतलब होता है टू, बाई मतलब होता है टू, नॉमियल्स मतलब टर्म्स, उसके टर्म्स। तो टू टर्म्स को लेके जो हम थ्योरम बनाते हैं that is called binomial theorem. For example, यहाँ पर हम एक एग्जांपल लेते हैं कि सपोज हमने यहाँ पर ये लिखा x प्लस वाई का whole square, x plus y का होल स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा, x square plus two x y plus y square, ऐसा होगा। सपोज मैंने लिखा x प्लस वाई का क्यूब, x प्लस वाई का क्यूब लिखा तो इसका फार्मूला होगा x cube plus three x square y plus three x y square plus y cube plus y cube, ये इसका फार्मूला होगा। तो ये बाइनोमियल थ्योरम है, बाइनोमियल है मतलब देखो थ्योरम भी है, ये हुआ फर्स्ट टर्म, ये हुआ सेकंड टर्म, ये हुआ फर्स्ट टर्म, ये हुआ सेकंड टर्म। तो जब किसी भी टू टर्म्स के प्लस या माइनस, यहाँ पर मैंने प्लस के लिए लिखा है तो ऐसा मत समझ लेना कि सर तो प्लस के लिए बताए थे तो केवल प्लस के लिए होता है, ऐसा नहीं, वो माइनस के लिए भी हो सकता है।
आगे बताऊंगा मैं उसको। तो जब टू टर्म्स के किसी पावर को, जब टू टर्म्स के किसी पावर को हम एक्सपांड करते हैं तो वो एक्चुअल में बाइनोमियल थ्योरम का पार्ट होता है। लेकिन अब यहाँ पर प्रॉब्लम क्या आया, यहाँ पर प्रॉब्लम ये आया कि यहाँ पर पावर टू है तो हमने एक्सपांड कर लिया, मतलब उसको लर्न कर लिया, याद कर लिया, एक्चुअल में हमने उसको याद कर लिया। X प्लस वाई का पावर थ्री था, उसको भी हमने याद कर लिया। अब पावर फोर भी हो सकता है, पावर फाइव भी हो सकता है, पावर सिक्स भी, एंड सो ऑन, पावर कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ पर देखा गया कि टू टर्म्स के एक्सपांशन का पावर यदि हायर होते जाए, ज़्यादा होते जाए, तो हम उसको कैसे एक्सपांड करेंगे, उसको रट्टा मार के तो हम एक्सपांड नहीं कर सकते। तो उसके लिए एक थ्योरम डेवलप किया, मैथमेटिकल इंडक्शन मेथड से एक थ्योरम डेवलप किया और उसको हम बोलते हैं क्या, बाइनोमियल थ्योरम। तो यहाँ पर हम देखेंगे बाइनोमियल थ्योरम। जैसे मैं यहाँ पर आपको एक एग्जांपल लिख दूं कि सपोज मेरे को ज़रूरत है कि मैं x प्लस वाई का होल पावर फाइव को एक्सपांड करूं, तो मेरे को याद नहीं, मेरे को खुद याद नहीं है कि मैं इसको कैसे एक्सपांड करूंगा। इस तरह से, इस तरह के प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए क्या किया गया, बाइनोमियल थ्योरम बनाया गया। अब बाइनोमियल थ्योरम को समझाने से पहले मैं आपको कुछ ऑब्जर्वेशन बता रहा हूँ। ऑब्जर्वेशन मतलब देखो, ऑब्जर्वेशन इस तरह का कि ये जो फार्मूला हमने ऊपर लिखा हुआ है, इस फार्मूला के यदि हम बेसिक नेचर पर डिस्कस करें तो हमको क्या दिखाई देगा, ये मैं ऑब्जर्वेशन करके लिख रहा हूँ। यहाँ पर, यहाँ पर मैं ऑब्जर्वेशन करके लिख रहा हूँ। क्या ऑब्जर्वेशन? ऑब्जर्वेशन का यहाँ पर हमारा मतलब क्या है, इसको आप ध्यान से समझना। यहाँ पर x का और y का पावर टू है, यहाँ पर पावर टू है, यहाँ पर पावर थ्री है। तो आप एक बात कभी गौर किए होंगे, वो गौर करने की बात यह है कि यहाँ पर पावर टू है तो इसके एक्सपांशन में थ्री टर्म्स हैं, इसके एक्सपांशन में फर्स्ट टर्म्स, सेकंड टर्म्स और थर्ड टर्म्स। यहाँ पर पावर थ्री है तो इसके एक्सपांशन में फोर टर्म्स हैं, first terms, second terms, third terms और फोर्थ टर्म्स। इस प्रकार से यहाँ पर हम क्या देखते हैं, यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात हमको ये पता चला कि जब किसी भी किसी भी टू टर्म्स के सम के पावर को जब हम एक्सपांड करते हैं, इसका एक्सपांशन अपन लेते हैं, तो उसके पावर में जितना होता है नंबर ऑफ टर्म्स उससे वन मोर होता है, number of terms one more होता है। अब इसमें लिख नहीं रहा हूँ, केवल मैं आपको इसको बता रहा हूँ, इसको आप ध्यान में रखो, ऐसा कोई नोट्स में लिखने का जरूरत नहीं है वो, लेकिन ध्यान में रखना। अब देखो यहाँ पर x प्लस वाई का पावर फाइव है, तो नो डाउट जब इसको हम एक्सपांड करेंगे, x प्लस वाई के होल पावर फाइव को जब हम एक्सपांड करेंगे तो वहाँ पर जो नंबर ऑफ टर्म्स आएगा वो सिक्स आएगा, क्योंकि यहाँ पर पावर में क्या है फाइव, तो पावर फाइव होने के कारण जब उसको एक्सपांड किया जाएगा तो उसमें एक इंक्रीज हो जाएगा, मतलब पावर सिक्स होगा। आगे देखेंगे उसको। तो पहला ऑब्जर्वेशन ये है, सेकंड नंबर का ऑब्जर्वेशन क्या कहता है देखो कि यहाँ पर जब एक्सपांशन स्टार्ट हुआ तो इसका फर्स्ट टर्म्स क्या है, x है, तो फर्स्ट टर्म से इसका एक्सपांशन स्टार्ट हुआ। जैसे यहाँ पर फर्स्ट टर्म x है तो फर्स्ट टर्म से इसका एक्सपांशन स्टार्ट हुआ, और उसके साथ पावर का बिहेवियर कैसे होता गया, पावर का बिहेवियर कैसे होता गया मतलब देखो यहाँ पर x का पावर क्या है, फर्स्ट टर्म्स में पावर कितना आया, टू आया, पावर टू आया। यहाँ पर देखो x का पावर थ्री आया, तो यहाँ पर जो पावर रहता है वहां से इसका एक्सपांशन स्टार्ट होता है। और जैसे जैसे हम आगे के टर्म्स में जाते जाते हैं तो क्या होते जाता है देखो, यहाँ पावर टू के बाद यहाँ पर पावर वन हो गया, और यहाँ पर नहीं है मतलब यहाँ पर x का पावर हम जीरो लिख सकते हैं, x पावर जीरो मतलब वन, और वन को कहीं भी मल्टीप्लाई कर सकते हैं। उसी तरह से यहाँ पर देखो x का पावर थ्री हुआ, फिर x का पावर टू हुआ, फिर x का पावर वन हुआ, फिर x का पावर जीरो हुआ, इस तरह से। तो दूसरा बात क्या पता चला कि पावर ऑफ x, दूसरा बात पता चला कि power of x one decreases, one decrease होता है, एक एक डिक्रीज हो रहा है। देखो two one zero, three two one zero, तो यहां पर देखो x का जो पावर है वह वन वन क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। क्लियर। अब y के बारे में सोचे हम, तो y के बारे में देखो यहाँ पर y को ध्यान देना, यहाँ पर देखो y का सेकंड टर्म्स y है तो यहाँ पर y नहीं है मतलब y का पावर जीरो है, y का पावर जीरो से फिर वन हुआ और फिर उसका पावर क्या हुआ, टू हुआ। यहाँ पर देखो y नहीं है मतलब y का पावर जीरो है, फिर y का पावर वन हुआ, फिर y का पावर टू हुआ, फिर y का पावर थ्री हुआ। मतलब क्या हुआ, power of y one one increases, power of y one increases, जहां तक आप जाओगे वो वन वन इंक्रीज होते जाएगा। तो पावर ऑफ x जो है, पावर ऑफ x ये वन डिक्रीज होता है और पावर ऑफ y जो होता है वह वन इंक्रीज होता है। ये ऑब्जर्वेशन जब लोअर क्लास में हमको ये फार्मूला हमारे टीचर्स समझाते हैं, पढ़ाते हैं, तो डिस्कस नहीं करते, क्लास के स्टैंडर्ड के हिसाब से भी डिस्कस नहीं करते या उधर ध्यान नहीं जाता, हमको सीधा फार्मूला याद करा दिया जाता है। लेकिन इस फार्मूला में इतना चीज़ छुपा हुआ है, इतना चीज़ छुपा हुआ है। एक बार मैं रिपीट करता हूँ, ध्यान से सुनो। पहला ऑब्जर्वेशन मैंने क्या बताया, कि पावर, होल पावर में जितना होता है, होल पावर में जितना होता है, एक्सपांशन में वन टर्म्स मोर होता है। मतलब एक्सपांड करेंगे तो वन टर्म्स ज़्यादा होगा। पावर थ्री है तो फोर टर्म्स आएगा, पावर फाइव है सिक्स आएगा, पावर टेन है तो इलेवन टर्म्स आएगा। पहली बात। दूसरी बात, x का जो पावर होता है, मतलब फर्स्ट टर्म्स का जो पावर होता है वह हायर पावर से स्टार्ट होता है। मतलब यहाँ पर टू था तो टू से स्टार्ट हुआ, थ्री था थ्री से स्टार्ट हुआ। उसके बाद हर टर्म्स में, हर टर्म्स में उसमें वन वन डिक्रीज होते जाता है, एक एक डिक्रीज होते जाता है। और y का बिहेवियर जस्ट अपोजिट होता है। Y यहाँ पर जीरो से स्टार्ट होता है, y जो होता है वह जीरो से स्टार्ट होता है, और y zero से स्टार्ट होने के बाद ए वन वन इंक्रीज होते जाता है, वन टू थ्री फोर ऐसा इंक्रीज होते जाता है। यदि इतने ऑब्जर्वेशन से हम x प्लस वाई के पावर फाइव को एक्सपांड करना चाहे, देखो अभी थोड़ी देर पहले हम में से किसी को, कम से कम मुझे तो <laughs> पावर फाइव का एक्सपांशन याद नहीं था, अभी भी याद नहीं है, लेकिन इस लॉजिक से मैं उसको अब लिख दूंगा। कैसे लिख दूंगा आप भी लिख सकते हो। देखो अब इसको मैं लिख रहा हूं कि कैसे लिखा जा सकता है। अब x का पावर फाइव से स्टार्ट करूंगा, हो गया x to the power five plus, अच्छा यहाँ पर ये जो कोफिशिएंट है टू थ्री थ्री, अभी मैं इसके बारे में बात नहीं किया हूँ, इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। अभी हम विदाउट कोफिशिएंट लिखेंगे, अभी हम एक्सपांशन को विदाउट कोफिशिएंट लिखेंगे। तो यहाँ पर हो गया x का पावर फाइव, अब यहाँ पर x का पावर फोर होगा, वन डिक्रीज होगा, लेकिन y का पावर वन इंक्रीज होगा, तो यहाँ जीरो से y हो जाएगा, और प्लस उसके बाद फिर क्या हो जाएगा x to the power three और y का पावर टू होगा, प्लस उसके बाद हो जाएगा x to the power two और y का पावर थ्री। देखो x में वन वन डिक्रीज कर रहा हूँ और y में वन वन इंक्रीज कर रहा हूँ, ये हो जाएगा। और प्लस उसके बाद देखो x हो जाएगा और y का पावर फोर हो जाएगा, और प्लस उसके बाद x तो खत्म हो जाएगा और हो जाएगा y to the power five. देखो हमने x प्लस वाई के पावर फाइव का 90 परसेंट सही एक्सपांशन लिख दिया बिना याद किए। ये है लॉजिक, ये इसका ऑब्जर्वेशन है। और देखो नंबर ऑफ टर्म्स आप काउंट कर लो, one two three four five six. देखो पावर फाइव है तो एक्सपांशन में कितना टर्म्स आया, सिक्स टर्म्स आया। अभी हमको कोई बोले कि x प्लस वाई के पावर टेन को एक्सपांड करो, फटाफट एक्सपांड कर देंगे। X प्लस वाई के पावर ट्वेंटी को एक्सपांड करो, फटाफट एक्सपांड कर देंगे। इस कॉन्सेप्ट को लेके बस अभी प्रॉब्लम ये है कि सामने जो कोफिशिएंट होता है वो क्या होता है ये हम नहीं बता पाए हैं, और उसको बताने के लिए हमको एक mathematics पढ़ना पड़ेगा। आगे हम उसको कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। तो ये इतना आपको बात क्लियर हो गया। अब देखो यहाँ पर हमने पावर टू और थ्री को लेकर ऑब्जर्वेशन किया और फाइव को लिखा। सपोज वो पावर सिक्स हो सकता है, सपोज वो पावर सेवन हो सकता है, एट हो सकता है, सिमिलरली वह कुछ भी हो सकता है। तो पावर एन को लेके हम एक्सपांड करते हैं। देखो चलो, तो पावर एन को लेके यदि हम इस, इसको एक्सपांड करें तो क्या मिल जाएगा अपने को, देखो देयरफॉर x प्लस वाई का whole power n, x plus y का जो होल पावर एन है, यदि हम इसको एक्सपांड करें तो कैसा एक्सपांशन आएगा, आप ध्यान से सुनना। यहाँ आएगा x to the power n plus, उसके बाद x में पावर में वन माइनस होगा, तो क्या लिख सकते हैं उसको, x to the power n minus one और y होगा, इसके बाद plus x to the power n minus two और इंटू वाई स्क्वायर होगा, और plus x to the power n minus three y cube होगा, प्लस एंड सो ऑन, बहुत से टर्म्स होंगे और लास्ट में y to the power n होगा। First terms x to the power n होता है, ये बात हमेशा ध्यान रखना, first terms x to the power n होता है और last terms y to the power n होता है। इसका कोई कोफिशिएंट नहीं होता, होता है लेकिन उसका वैल्यू वन होता है, उसको हम नहीं लिखते, वन कोफिशिएंट को लिखने का जरूरत नहीं है। ओके, ये हो गया। अब यहाँ पर जो अधूरापन है इसमें, ये तो हमने Binomial Theorem, यही Binomial Theorem है जिसको हमने 90% परफेक्ट लिख दिया है, इसमें थोड़ी कमी है। तो 90% हमने Binomial Theorem को लिखा है। अब कमी क्या है इसमें, किस तरह कमी है आपको मालूम है कि यहाँ पर जो कोफिशिएंट होंगे वो नहीं लिखा गया है। तो उसको लिखने के लिए हमको एक mathematics समझना पड़ेगा और उसको बोलते हैं हम कॉम्बिनेशन। कॉम्बिनेशन एल्जेब्रा का एक mathematics है और कॉम्बिनेशन mathematics में क्या पढ़ा जाता है, देखो कॉम्बिनेशन को हम C, C for combination, C से रिप्रेजेंट करते हैं। और कॉम्बिनेशन लिखने का जो फार्मूला है, देखो जब physics में हम mathematics पढ़ाते हैं तो हमको चीज़ों को आपको डायरेक्ट बताना होता है। देखो mathematics में maths पढ़ाना, mathematics आपको मालूम है मैं maths का भी टीचर हूँ, तो mathematics में maths पढ़ाना और physics में maths पढ़ाना दोनों में बहुत डिफरेंस होता है। क्योंकि जब हम mathematics में maths पढ़ाते हैं तो बहुत डेप्थ में जाके हम डिस्कस करते हैं, तब हम क्या करते हैं, बहुत डेप्थ में जाके डिस्कस करते हैं। लेकिन जब हमको physics में mathematics पढ़ाना होता है तो हम सीधा उस कॉन्सेप्ट पर डिस्कस करते हैं जो हमारे physics में काम आएगा। क्योंकि उतना ज़्यादा यदि हम उसको लेंदी कर दें तो खासकर जो बायो का स्टूडेंट है वो परेशानी भी होगा, प्लस अननेसेसरी उसमें अपना एफर्ट लगाएगा, वो बिना काम के चीज़ पर वो दिमाग लगाता रहेगा, जो कि सही नहीं है। कॉम्पिटिटिव का प्रिपरेशन तो प्रोफेशनल होना चाहिए। प्रोफेशनल मतलब वही पढ़ो जो आपके सिलेबस को मैच करता है। ज्ञान बढ़ाने के लिए बाद में लाइफ में और टाइम आएगा, अभी थोड़ा ज्ञान को समझौता करके पढ़ाई ऐसा करो कि आपके अच्छे रैंक आए, बाद में आप सेलेक्ट हो जाओगे, आप NEET में सेलेक्ट हो जाओगे, आप IIT में सेलेक्ट हो जाओगे, तो जितना आपको नॉलेज वहाँ इंक्रीज करना है आप करो, लेकिन अभी तो पहले सिलेक्शन इंपॉर्टेंट है। यदि आप बहुत ज्ञानी हो गए लेकिन आप एग्जाम क्रैक नहीं कर पाए तो वहाँ तो एडमिशन का डोर ही ओपन नहीं होगा, तब तो बड़ी समस्या हो जाती है। इसलिए थोड़ा सा स्टूडेंट को थोड़ा चालाक होना चाहिए। चालाक मीन्स मैं कहता हूँ प्रोफेशनल होना चाहिए कि भाई मैं NEET की तैयारी कर रहा हूँ तो अभी तो अपना काम मैं NEET के अकॉर्डिंग करूँगा, बेवजह उसमें बिल्कुल मेरे को रिसर्च नहीं करना है कि ये वाला क्वेश्चन नहीं कैसे बनेगा, चलो इसको बना के देखता हूँ। एक क्वेश्चन में सिक्स आवर्स लगा दिए और आया नहीं एग्जाम में तो टाइम वेस्टेज गया। तो थोड़ा सा वैसा ध्यान रखना पड़ता है। तो maths पढ़ाते समय हमको ध्यान रखना है। हाँ, maths का जो स्टूडेंट है वो कितने भी डिटेल में जा सकता है। तो यहाँ पर मैं आपको कॉम्बिनेशन एक्सप्लेन कर रहा था, NCR, NCR C for combination. तो इसका जो फार्मूला होता है वो होता है ऐसा एल शेप का आप एक डिजाइन देख रहे हो एल, इसको पढ़ा जाता है फैक्टोरियल। तो फैक्टोरियल एन, अभी ये सब समझाऊंगा मैं क्या होता है, upon factorial n minus r into factorial r, ये इसका फार्मूला होता है। कॉम्बिनेशन का ये फार्मूला है। सबसे पहले आपको इस फार्मूला को लर्न करना पड़ेगा। अब मैं इसका यूज़ बताऊंगा कि भाई फार्मूला तो हम लर्न कर लेंगे, भाई इसका यूज़ कैसे करेंगे, तभी हम इसका यूज़ पढ़ेंगे कि फार्मूला को यूज़ कैसे करना है। तो फैक्टोरियल को मैं पहले समझा दूं। देखो यहाँ पर ये जो लिखा है ये आर, इसको एक और तरीके से लिखा जाता है, वो है एन और ये इस तरह के निशान से लिखा जाता है। लेकिन लेफ्ट वाला ज़्यादा सही है क्योंकि राइट साइड वाले में यदि हम पॉइंट ना लगा पाए या कभी-कभी पॉइंट नहीं दिखता तो वो हमको रीड नहीं होता। ठीक है, फाइव लिखे रहेंगे तो फाइव फिफ्टी वन जैसे लिखता है। इसको हम क्या पढ़ते हैं, फैक्टोरियल, फैक्टोरियल एन इसको हम रीड करेंगे, इसका रीड करेंगे फैक्टोरियल एन। ओके, अब फैक्टोरियल को हम सॉल्व कैसे करते हैं, मैं आपको यहाँ सिखा दूं कि फैक्टोरियल सॉल्व कैसे किया जाता है। तो फैक्टोरियल सॉल्व करने के लिए देखो मैं कुछ छोटे-छोटे एग्जांपल पहले आपको दे रहा हूँ। जैसे सपोज मेरे को फैक्टोरियल सिक्स को सॉल्व करना है, तो फैक्टोरियल का रूल क्या कहता है कि जब फैक्टोरियल के अंदर से किसी नंबर को हम फैक्टोरियल से बाहर करते हैं, ठीक है, जब फैक्टोरियल के अंदर के किसी नंबर को हम फैक्टोरियल से बाहर करते हैं तो बाहर करने पर अंदर में एक माइनस कर देते हैं उसमें। जैसे यहाँ पर जब सिक्स बाहर होगा तो यहाँ हो जाएगा फैक्टोरियल सिक्स माइनस वन। ये रूल है, ये फैक्टोरियल सॉल्व करने का रूल है। इसको हम आगे कंटिन्यूअस करें तो लिखेंगे सिक्स इंटू फैक्टोरियल फाइव, जिसको हम आगे चल के डायरेक्ट ऐसा सिक्स माइनस वन कौन लिखता रहेगा।
डायरेक्ट लिख देते हैं। अब हम चाहते हैं कि हम इसको और सिंप्लीफाई करें, तो और सिंप्लीफाई करें तो मैं फाइव को भी निकालना चाहता हूं, तो फाइव को निकालूंगा, ये डेसिमल नहीं इंटू है ना, ध्यान रखना ये इंटू है। तो मैं फाइव को बाहर निकाला तो अंदर में क्या हो जाएगा, फैक्टोरियल फोर हो जाएगा। अब और सिंपली, तो आपका जितना इच्छा है आप उसको सिंप्लीफाई कर सकते हो। फोर को निकालता हूँ तो अंदर हो जाएगा फैक्टोरियल थ्री। उसके बाद फिर और आगे सिंप्लीफाई करता हूँ तो six into five into four into three को मैं बाहर करूँ तो अंदर में फैक्टोरियल टू हो जाएगा। That implies six into five into four into three और इंटू टू, तो अंदर में फैक्टोरियल वन होगा। इस तरह से आगे हम लिख सकते हैं इसको six into five into four into three into two और इंटू वन। अब आप सोचोगे कि सर अब तो आ गया अंदर में फैक्टोरियल जीरो, तो क्या होगा? बिल्कुल सही बात है, फैक्टोरियल जीरो तो आएगा ही, लेकिन यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखना कि फैक्टोरियल जीरो का जो वैल्यू होता है, ये जो फैक्टोरियल जीरो है, यहाँ एरो लगा कर लिख रहा हूँ, फैक्टोरियल जीरो वन होता है। तो फैक्टोरियल जीरो का वैल्यू वन होता है, इस तरह से लास्ट में वो भी वन हो जाएगा। और फिर हमारा एक्सपांशन क्या हो जाएगा, हमारा एक्सपांशन हो जाएगा फैक्टोरियल सिक्स को यदि हमको एक्सपांड करना है तो six into five into four into three into two into one, माने हर फैक्टोरियल खुद से स्टार्ट होता है, हर फैक्टोरियल क्या होता है, खुद से स्टार्ट होता है और खुद से स्टार्ट होके वन वन डिक्रीज होते होते, खुद से स्टार्ट होके वन वन डिक्रीज होते होते वह वन तक जाता है। इस प्रकार से फैक्टोरियल सिक्स को हम ऐसा लिख सकते हैं ये, और जहां पर हमको जरूरत है वहां ब्रेक कर सकते हैं, जरूरत के हिसाब से ब्रेक कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि सपोज फैक्टोरियल एन को हमको सॉल्व करना है, फैक्टोरियल एन को सॉल्व करना है तो कितना होगा, नीचे में मैं इसको लिख रहा हूं। तो देयरफॉर फैक्टोरियल एन को हमको सॉल्व करना है तो एन, अब एन निकलेगा तो अंदर क्या बचेगा, n minus one, n minus one भी बाहर निकल गया तो अंदर बचेगा n minus two, n minus two भी बाहर निकल गया तो अंदर एन माइनस थ्री, और इस तरह से and so on three into two into one, इस तरह से क्या होता है, ये एक्सपांड होता है। तो फैक्टोरियल एन को हम एक्सपांड करेंगे तो फैक्टोरियल एन इस तरह से एक्सपांड होता है, ये इसका एक्सपांशन है। ओके, तो फैक्टोरियल एन का एक्सपांशन ऐसे लिखा जाएगा। अब इसको हमने क्यों पढ़ा, अब सवाल ये उठता है कि इसको पढ़ा क्यों। तो ये जो फैक्टोरियल है या जो ये कॉम्बिनेशन है उसी के बेस पर Binomial Theorem में ये कोफिशिएंट क्रिएट किया जाता है। इसके जो कोफिशिएंट हम बनाते हैं वो इसी के बेस पर क्रिएट किया जाता है। तो यहाँ पर देखो, मैंने बोला था कि फर्स्ट और लास्ट में कोई कोफिशिएंट नहीं होगा, फर्स्ट टर्म्स में और लास्ट टर्म्स में यहाँ कोई कोफिशिएंट क्रिएट नहीं होगा, लेकिन उसके बाद के जितने टर्म्स हैं उसमें कोफिशिएंट होंगे। और कहाँ से स्टार्ट होगा, इसका जो कोफिशिएंट होगा वह एन सी वन होगा।
इसका कोफिशिएंट एन सी वन होगा, इसके बाद वाले का कोफिशिएंट एन सी टू होगा, इसके बाद वाले का कोफिशिएंट एन सी थ्री होगा, एंड सो ऑन ऐसा होगा। अब जो मैं यहाँ पर लिखा हुआ हूँ यह कंप्लीट बाइनोमियल थ्योरम है, यही है बाइनोमियल थ्योरम। अब देखो बाइनोमियल थ्योरम कितना आसानी से हमको याद हो गया। सबसे पहले मैंने आपको x और y के, सबसे पहले मैंने आपको x और y का जो पावर है उसको एक्सपांड करना सिखाया। सबसे पहले मैंने आपको x और y के पावर को एक्सपांड करना सिखाया, उसके बाद फिर मैं बताया कि सामने में कैसे लिखा जाएगा। ये बाइनोमियल थ्योरम हो गया। अब हम यहाँ पर देखेंगे कि इस बाइनोमियल थ्योरम को सिंप्लीफाई कैसे करेंगे, सरल कैसे करेंगे, ठीक है। तो चलिए इसके बाद हम इसको नेक्स्ट स्लाइड में मैं इसको लिखता हूँ और उसको आपको सिंप्लीफाई करके बताता हूँ। तो देखो एक बार फिर लिखता हूँ मैं उसको ताकि आपको याद हो जाए। X प्लस वाई का whole power n equal to x to the power n plus, देखो कैसे याद हो गया अब हमको, n C one into x to the power n minus one. ऐसे भी याद रख सकते हो, एन सी वन है तो एन माइनस वन होगा, into y plus n C two x to the power n minus two into y square और plus n C three x to the power n minus three into y cube और plus and so on y to the power n. इस प्रकार से इसको हम लिख सकते हैं। ओके, ऐसा इसको लिखा जा सकता है। अब हम इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हैं। क्या सिंप्लीफाई करते हैं कि हमको ये भी सीखना पड़ेगा कि एन सी वन को कैसे सॉल्व करते हैं, एन सी टू को कैसे सॉल्व करते हैं, एन सी थ्री को कैसे सॉल्व करते हैं। ये मैं थोड़ा आपको सॉल्व करना सिखा देता हूँ, तो फिर आपको इसको सिंपल करना भी आ जाएगा। तो चलो यहाँ पर मैं एक एक वैल्यू निकाल के आपको बता रहा हूँ और बाद में इसके नीचे मैं उसको सिंप्लीफाई फॉर्म में लिख दूंगा। तो सबसे पहले मैं आपको एन सी वन निकाल के बता रहा हूँ, ध्यान रखना। एन सी वन निकालने के लिए हम इस फार्मूला को यूज़ करेंगे। एन सी वन निकालेंगे हम इस फार्मूला को यूज़ करेंगे एन सी आर वाला। तो इस फार्मूला को मैं यूज़ करूँ एन सी वन के लिए तो क्या हो जाएगा ये factorial n, factorial n upon factorial n minus one और इंटू फैक्टोरियल वन। ये फार्मूला में मैं वैल्यू पुट कर दिया। अब यहाँ पर इसको सिंप्लीफाई करते समय थोड़ा सा अलर्ट रहना है भाई। कैसे देखो, जब हम न्यूमरेटर का फैक्टोरियल बड़ा है, डिनोमिनेटर का फैक्टोरियल छोटा है, तो हम क्या करेंगे, न्यूमरेटर के फैक्टोरियल को हम बाहर निकालते जाएंगे। और बाहर निकालते समय ये चीज़ ध्यान रखेंगे कि नीचे वाला फैक्टोरियल जब आ जाएगा तो हम उसको बाहर निकालना बंद कर देंगे, क्योंकि फिर नीचे वाले के साथ में कैंसिल आउट हो जाएगा। तो देखो यहाँ पर मैं इसको सॉल्व करूँ तो दैट इक्वल, इसको सॉल्व करने पर यदि मैं n को बाहर निकालूं, यदि n को बाहर निकालूं तो अंदर में फैक्टोरियल n माइनस वन होगा और नीचे में factorial n minus one already है, उसको रहने दो n माइनस वन और फैक्टोरियल वन वन होगा। इस तरह से देखो ये फैक्टोरियल n माइनस वन इसके साथ में कैंसिल आउट हो जाएगा और इसका वैल्यू अपने को मिल जाएगा दैट इक्वल टू एन। तो क्या पता चला कि एन सी वन का जो वैल्यू होता है वह एन होता है, एन सी वन का वैल्यू एन होता है।
इस प्रकार से हमको पता चलता है कि एन सी वन वन होता है। ओके, अब हम यहाँ पर निकालें एन सी टू। अब मैं यहाँ पर एन सी टू निकाल के बता रहा हूँ, देखो N C two, N C two यदि हम निकालें तो क्या हो जाएगा, factorial n upon factorial n minus two into factorial two, ये होगा। दैट इक्वल आगे सॉल्व करो तो एन निकालूंगा, अब यहाँ ध्यान से समझना, एन निकालूंगा तो अंदर बचेगा एन माइनस वन, लेकिन नीचे में एन माइनस टू है तो एन माइनस वन को भी हम बाहर निकालेंगे। तो एन निकाला, उसके बाद फिर मैंने एन माइनस वन को भी बाहर निकाला तो अंदर में n minus one minus one बचेगा, that means n minus two बचेगा, और डिनोमिनेटर में क्या हो जाएगा, factorial n minus two into factorial two, ये होगा। फैक्टोरियल टू को हम टू इंटू वन लिख सकते हैं या फैक्टोरियल फॉर्म में ही रहने दो। तो यहाँ पर देखो क्या हो जाएगा, ये ये इसके साथ में कटेगा और हमको मिल क्या जाएगा, दैट इक्वल हमको मिल जाएगा n n minus one upon factorial two, ये वैल्यू हो जाएगा किसका, एन सी टू का। ठीक है, एन सी टू के बाद यदि हम एन सी थ्री निकालें, देखो एन सी टू के बाद यदि हम एन सी थ्री निकालें तो क्या होगा, एन सी थ्री इक्वल तो factorial n factorial n upon factorial n minus three into factorial three, ये होगा। दैट इक्वल यहाँ से एन निकालेंगे तो एन माइनस वन, उसको भी निकालेंगे तो एन माइनस टू, उसको भी निकाल लिए तो अंदर बचेगा एन माइनस थ्री। मतलब हम डिनोमिनेटर को देख के काम कर रहे हैं। यहाँ पर क्यों रोक दिया, क्योंकि डिनोमिनेटर में एन माइनस थ्री है, उसके साथ वो कैंसिल आउट होगा। ठीक है, तो ये हो जाएगा factorial n minus three into factorial three, n minus three n minus three यहाँ से कैंसिल आउट होगा इस तरह से, और ये इसका वैल्यू बचेगा। तो अब n C one, n C two, n C three and so on, n C four, n C five, इसी तरह से हम सॉल्व कर सकते हैं। और इस वैल्यू को हम यहाँ पर पुटअप कर दें तो therefore another form of the binomial theorem क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा x plus y to the power n equal to x to the power n plus n C one. N C one का वैल्यू हमने एन निकाला तो n into x to the power n minus one into y plus n C two का वैल्यू निकाला है n n minus one upon factorial two into x to the power n minus two into y square plus n C three का वैल्यू हमने ये निकाला है n n minus one into n minus two, n minus two तक ही रहेगा ना, और अपान फैक्टोरियल थ्री और into x to the power n minus three into y to the power three plus and so on y to the power n, ये हो जाएगा। ये किसका फार्मूला हो जाएगा, Binomial Theorem ही, ये सिंपलेस्ट फॉर्म में। तो ये है Binomial Theorem. अगेन मैंने यहाँ पर लिखा है, ये है Binomial Theorem.
ये आपको अच्छे से लर्न कर लेना है बाइनोमियल थ्योरम, और ऐसे आपको इसको यूज करना आना चाहिए। तो मैं आपको ये कंप्लीट डिटेल में बाइनोमियल थ्योरम पढ़ाया विथ कॉम्बिनेशन। लेकिन अब यहाँ पर एक सवाल यह उठता है कि कई बार खासकर बायो के स्टूडेंट इस तरह से उसको यूज़ करने में परेशानी महसूस करते हैं, और कई बार कई बार क्या होता है कि कहीं पर हमको उसको physics में शॉर्टकट यूज़ करना होता है, मतलब बहुत शॉर्ट टर्म में उसको हमको यूज़ करना होता है, तो वहाँ पर बड़ी परेशानी होती है। इसलिए मैं स्पेशल यूज़ इन physics करके एक ट्रिक मैंने बनाया हुआ है, वो ट्रिक आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ताकि आप बहुत शॉर्ट में बाइनोमियल थ्योरम को यूज़ कर सको। वैसे मेरा सजेशन है कि कभी भी सक्सेस का कोई शॉर्टकट नहीं होता, उसको हमेशा लॉन्ग कट से ही जाके पाया जाता है। तो इसलिए मैंने आपको बाइनोमियल थ्योरम डिटेल में बताया, बट अपने को इमरजेंसी के लिए पता भी होना चाहिए कि हम तेजी से उसको लगा सकें, इसलिए मैं उस बात को भी आपको बता रहा हूँ, ठीक है। चलिए, तो अब मैं आपको बता रहा हूँ special use in physics. Special use in physics. अब इन physics क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि physics में ही ऐसा कंडीशन क्रिएट होता है जो मैं आपको बताने चाह रहा हूँ। तो स्पेशल यूज इन physics ये जो बता रहा हूँ कि physics में बाइनोमियल थ्योरम का, आप बाइनोमियल थ्योरम ना अब उसको नहीं लिख रहा हूँ, मैं लिख ही देता हूँ, कभी किसी को कंफ्यूजन हो, काहे का पता चल रहा है कोई वीडियो सीधा यहीं से देखा, क्या special use <laughs> special use in physics binomial theorem. Binomial theorem का physics में स्पेशल यूज किस तरह से हो सकता है ये देखो। तो इसके लिए कंडीशन है, फर्स्ट टर्म्स वन हो plus second terms rational number हो, that means x upon y के फॉर्म में हो, या डेसिमल हो। Decimal is also a rational number, decimal हो तो भी चलेगा या तो रेशनल नंबर हो तो भी चलेगा। तो वन प्लस एक्स अपान वाई और पावर में क्या हो, एन हो, ऐसा। अब यहाँ पर ध्यान रखना कि साइन कुछ भी हो सकता है, प्लस माइनस दोनों हो सकता है। जैसे प्लस माइनस यहाँ पर भी है, प्लस माइनस दोनों हो सकता है, प्लस माइनस का कंडीशन नहीं है, ये प्लस के लिए भी अप्लाई होता है, माइनस के लिए भी अप्लाई होता है, ठीक है। जैसे अभी यहाँ पर मैं थोड़ा सा पीछे जाता हूँ, ये जो बाइनोमियल थ्योरम मैंने यहाँ पर आपको पढ़ाया है, तो यहाँ पर यदि माइनस हो जाए, यदि प्लस की जगह में माइनस हो जाए तो ध्यान रखना यहाँ पर जो टर्म्स है वो alternate plus minus plus minus होते जाते हैं, प्लस फिर माइनस प्लस फिर माइनस ऐसे हो जाता है। तो यहाँ पर भी हम दोनों साइन यूज कर रहे हैं, प्लस माइनस दोनों। अब इसमें कंडीशन ये है कि यहाँ पर if first terms is one and second terms में x is less than, very less than y, more less than y, x क्या है, y से बहुत छोटा हो, x का जो वैल्यू है वह y से बहुत छोटा हो, ऐसा कंडीशन यदि हो तो उस कंडीशन में ये जो बाइनोमियल थ्योरम कैसे यूज करेंगे अपन, ये तो वन वन ही रहेगा। और बहुत ध्यान देना यहाँ पर, ये जो पावर में आप देख रहे हो, ये जो पावर में n देख रहे हो वह प्लस माइनस साइन के साथ सामने आके मल्टीप्लाई हो जाएगा। दैट मीन्स ये हो जाएगा one plus minus x upon y और यहाँ पर n का मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा इस तरह से। तो n यहाँ पर आके मल्टीप्लाई हो जाएगा और इस तरह से हम क्या करेंगे, बाइनोमियल थ्योरम को यूज करेंगे। ये बाइनोमियल थ्योरम का यूज है। अब मैं आपको एक आध दो एग्जाम्पल इस पर बता देता हूँ। एक दो एग्जाम्पल बताने के बाद आप समझ जाएंगे कि इसको यूज कैसे करना होता है। ओके, जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं एक आपको न्यूमेरिक क्वेश्चन बताता हूँ, उसके बाद physics का क्वेश्चन आपको बता दूंगा। तो ये कंडीशन याद रखना। और यहाँ पर देखो एक एग्जाम्पल, जैसे एक न्यूमेरिक वैल्यू को बता, बहुत ईजी जनरली एग्जाम्पल मैं हमेशा समझाता हूँ ताकि स्टूडेंट बहुत आसानी से उसको समझ सके। फॉर एग्जाम्पल सपोज मेरे को कहीं पर 99 अपॉन 100 का पावर 5 इसको सॉल्व करने का जरूरत पड़ गया। सपोज 99 अपॉन 100 का होल पावर 5 ये मेरे को सॉल्व करने की जरूरत पड़ गया। अब देखो इसको सॉल्व करना बहुत डिफिकल्ट लग रहा है नेचुरली, क्योंकि 99 का पावर 5, 99 को 5 टाइम्स कौन मल्टीप्लाई करे, कैलकुलेटर चाहिए, फिर 100 को 5 फिर डिवाइड करो, अभी से डेसिमल बना, मतलब कुल मिला के डिफिकल्ट लग रहा है, आप समझ सकते हैं, उसको एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। अब बाइनोमियल थ्योरम उसको कैसे इजी कर देगा, इसको हम लिख सकते हैं 1 माइनस वन अपॉन hundred to the power five लिख सकते हैं। देखो इस टर्म्स में हमने ले आया, कैसे लिख सकते हैं, 100 एलसीएम लेंगे, यदि यहाँ पर हम 100 एलसीएम लें तो 100 माइनस वन नाइन्टी नाइन होगा और अपॉन 100, ऐसे हम उसको ब्रेक कर सकते हैं। ऐसा क्यों किया, क्योंकि बाइनोमियल थ्योरम में हमने ट्रिक पढ़ा है, फर्स्ट टर्म्स को 1 लाना है और यहाँ पर देखो हमने फर्स्ट टर्म्स को 1 ले लिया, ले आया। दूसरे टर्म को रेशनल रखना है, रेशनल कर दिया, और उसमें भी x को less than, very less than y होना है, तो 1 100 से बहुत छोटा है, मतलब पूरा हमने बाइनोमियल थ्योरम का सिचुएशन वहां पर क्रिएट कर दिया। तो अब वो जो मैं ट्रिक बताया हूँ उसके हिसाब से सॉल्व हो जाएगा, ये हो जाएगा 1। फिर मैं बताया ये पावर यहाँ पर आके मल्टीप्लाई हो जाता है, तो यहाँ पर क्या है पावर 5 यहाँ के मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो माइनस वन के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, 5 अपान ये 100 हो जाएगा। और इसके बाद देखो यहाँ से 1 माइनस फाइव में 100 डिवाइड होगा तो 0.05 होगा, 0.05, और 1 में इसको हम माइनस कर दे तो क्या हो जाएगा 0.95, 0.95। देखो बाइनोमियली कितना आसानी से सॉल्व हो गया है।
मतलब अभी थोड़ी देर पहले हम लोग लग रहा था कि ये कैसे सॉल्व होगा, थोड़ी देर पहले हमको लग रहा था कि ये कैसे सॉल्व होगा, वो बहुत आसानी से सॉल्व हो गया। इस तरीके से ये सॉल्व होता है, ठीक है। एक एग्जाम्पल मैं आपको अब physics का दे रहा हूँ, हालांकि अभी तो आपको physics पढ़ें, पढ़ाएंगे तो आप पूरा इसको बार बार यूज़ करोगे, लेकिन कहाँ यहाँ पर मैं कुछ एग्जाम्पल आपको देते हुए चलता हूँ। जैसे physics में जब ग्रेविटेशन का चैप्टर हम पढ़ेंगे, चैप्टर का नाम भी लिख देता हूँ ग्रेविटेशन। जब हम ग्रेविटेशन का चैप्टर पढ़ते रहेंगे क्लास इलेवेंथ में, तो वहाँ पर हमको एक टर्म्स मिलेगा। सीधा मैं उस टर्म्स में आ रहा हूँ और वो टर्म्स मिलेगा ये, ये टर्म्स मिलेगा अपने को G dash upon G equal R square upon R plus H का होल स्क्वायर। अब मुझे आप यहाँ ये नहीं पूछना कि सर ये फार्मूला कहाँ से आया। एक के बड़े डेरिवेशन के बीच के स्टेप को मैंने लिया है, सीधा बीच का स्टेप लिया है ताकि मैं आपको बता सकूं कि वहां पर हम Binomial Theorem कैसे अप्लाई करेंगे। अब इसको मेरे को सिंप्लीफाई करना है। सपोज इसको मेरे को सिंप्लीफाई करना है तो इसको मैं कैसे सिंप्लीफाई करूंगा। That implies ये हो जाएगा G dash upon G equal ये आर स्क्वायर और डिनोमिनेटर से हम क्या करते हैं, आर को कॉमन करते हैं। देखो तो ब्रैकेट के अंदर से जब हम आर को कॉमन करेंगे तो ब्रैकेट के अंदर से कोई भी जब नंबर कॉमन होता है तो अपने होल पावर के साथ में कॉमन होता है। That means यहाँ पर होल पावर में टू है तो आर अपने पावर के साथ में कॉमन होगा। That means यहाँ पर क्या हो जाएगा ये आर स्क्वायर और उसके बाद क्या होगा, अंदर में क्या होगा, तो अंदर में जब आर कॉमन होगा तो अंदर में क्या होगा, आर का उसमें डिवीजन होगा, आर का डिवीजन होगा, भाग होगा। तो आर में जब इसका आर में आर का डिवीजन होगा तो वन होगा और प्लस एच में आर का डिवीजन होगा तो एच अपान आर होगा। ये हो जाएगा एच अपान आर का होल पावर कितना हो गया टू। यहाँ से देखो, अब यहाँ से आप देख सकते हो कि आर स्क्वायर आर स्क्वायर के साथ में कैंसिल आउट होगा और ये न्यूमरेटर में चला जाएगा। ये न्यूमरेटर में चला जाएगा तो that implies हम क्या लिख सकते हैं इसको, G dash upon G equal to इसके ऊपर में जाने पर one plus H upon R to the power minus two, one plus H upon R का होल पावर माइनस टू हो जाएगा। अब देखो हम कहाँ पहुंच गए, हम यहाँ पहुंच गए। First terms one, second terms is rational where H is less than R. H क्या है, हाइट है और आर रेडियस ऑफ अर्थ है, तो अर्थ से हमारा जो हाइट होता है वह रेडियस के कंपैरिजन में बहुत कम होता है, उससे ऊपर चले जाए तब तो स्पेस में चले जाएंगे। और पावर माइनस टू, तो यहाँ पर ये जो माइनस टू पावर है वो सामने आके मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये जो माइनस टू पावर है वह विथ साइन यहाँ पर आके मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। तो देयरफॉर, देयरफॉर क्या हो जाएगा अगला step, G dash upon G equal to one minus two H upon R, with sign multiply होगा ना, माइनस टू तो माइनस टू, देखो ये, तो ये टर्म्स हम क्या करेंगे ग्रेविटेशन में सॉल्व करेंगे। ये मैंने आपको कुछ Application बताया और इसके बाद बाइनोमियल थ्योरम आप यूज कर सकते हैं। तो बाइनोमियल थ्योरम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। बाइनोमियल थ्योरम के बिना physics में बहुत परेशानी हो जाती है, इसलिए आपको बाइनोमियल थ्योरम को बहुत अच्छे से करना है, ठीक है। बाइनोमियल थ्योरम में आपका कमांड बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी होना चाहिए, ताकि कहीं पर भी यदि अपने को जरूरत पड़े तो तुरंत बाइनोमियल थ्योरम अपने को अप्लाई करना है वहाँ पर। ओके, तो यहाँ पर हमारा ये बाइनोमियल थ्योरम कंप्लीट होता है। ओके, नाउ नेक्स्ट टॉपिक देखो, अब हमको पढ़ना है quadratic equation. Quadratic equation is also a very important type of algebra, part of algebra, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। मतलब क्वाड्रेटिक इक्वेशन तो हमको कहीं पर भी सॉल्व करने की जरूरत पड़ जाता है। जैसे हम कोई क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, कोई न्यूमेरिकल्स बना रहे हैं, तो वहाँ पर हमको क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करने का जरूरत पड़ता ही पड़ता है, क्योंकि सिंप्लीफाई करने का बेस्ट तरीका है। इस पर मुझे बहुत ज़्यादा डिस्कस नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि मुझे पता है कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन आप लोग टेंथ क्लास में बहुत डिटेल में पढ़े हो, पूरा आपका एक चैप्टर होता था, लेकिन फिर भी इसमें हर टॉपिक को मुझे टच करना है, इसलिए मैं यहाँ पर आपको थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूँ, एक रिवाइज करा देता हूँ। देखो, क्वाड्रेटिक इक्वेशन का जो जनरल फॉर्म होता है ये होता है a x square plus b x plus c equal to zero. ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन का जनरल फॉर्म होता है और इसको सॉल्व करने का इसका जो सॉल्यूशन है ये दो तरीके से निकाला जाता है। पहला तरीका होता है फैक्टराइज करके, मतलब फैक्टर फैक्टर फाइंड करके हम मिडिल टर्म्स को स्प्लिट करते हैं, मिड टर्म स्प्लिट भी बोला जाता है इसको। तो मिड टर्म्स स्प्लिट करके हम उसको क्या करते हैं, फैक्टराइज कर लेते हैं। एक मेथड ये होता है, या सबको आपको पता है। दूसरा जो मेथड होता है वो होता है फार्मूला। दूसरा मेथड फार्मूला होता है और इस फार्मूला के हेल्प से अपन इसको सॉल्व करते हैं। तो इसको सॉल्व करने का फार्मूला क्या होता है, x equal to minus b plus minus under root of b square minus four a c upon two a. तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन का इसके साथ में हम कंपेयर करते हैं। जनरली हम physics में फैक्टराइज आसानी से होते रहता तो करते हैं, या सिचुएशन के हिसाब से उसको समझ लेते हैं अपन। हम लोग सिचुएशन के हिसाब से समझ लेते हैं कि कहाँ पर हमको फैक्टराइज करना है और कहाँ पर फैक्टराइज नहीं करना है, फार्मूला लगाना है, वो सिचुएशन में समझ में आ जाता है। तो हमको इससे, इस फार्मूला से अपने को क्या करना है, निकाल लेते हैं। बस यहाँ पर ये ध्यान रखना है कि b square minus four a c, जिसको हम डिस्क्रिमिनेंट करते हैं, b square minus four a c का जो वैल्यू है वह ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, अदरवाइज वह रियल वैल्यूज फाइंड नहीं होता और रियल वैल्यूज फाइंड होने नहीं होने पर हम उसको सॉल्व नहीं कर पाते। तो आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन में बस इतना मुझे बताना है, बाकी इसमें क्वेश्चन की प्रैक्टिस का मैं समझता हूँ कोई मतलब नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन की प्रैक्टिस इसका क्या करोगे आप, बहुत क्वेश्चन बनाए हो टेंथ क्लास में, वहाँ से आपको बन जाएगा, बस जब भी ज़रूरत पड़े होगा। यहाँ पर मैं सिर्फ आपको ये बताना चाह रहा था कि भाई क्वाड्रेटिक इक्वेशन भी ज़रूरत पड़ेगा।
इसका भी जरूरत पड़ेगा। ओके, चलिए अब एक इंपॉर्टेंट आपको बता दूं बात, वो है Arithmetic Progression। देखो Arithmetic Progression भी आपको मालूम है, ये आप लोगों ने Arithmetic Progression भी मेरे ख्याल से टेंथ क्लास में पढ़ा है, हाँ ये भी पढ़ा है। Arithmetic Progression भी आप लोगों ने टेंथ क्लास में पढ़ा है। और यहाँ पर थोड़ा हम इसका डिस्कस कर लें। शॉर्ट फॉर्म में हम इसको एपी कहते हैं। Arithmetic Progression को हम शॉर्ट फॉर्म में Arithmetic Progression मतलब शॉर्ट फॉर्म में एपी कहते हैं। अब इन सब चीज़ों को क्यों पढ़ा जा रहा है मालूम है आपको? मान लो हम कोई क्वेश्चन बना रहे हैं, कोई न्यूमेरिकल्स बना रहे हैं, वहाँ पर हमको एक सीरीज मिल गया और वहाँ पर जो सीरीज मिला वो मान लो एपी में है, तो जब वो सीरीज एपी में रहेगा तो फिर हमको वहाँ एपी का फार्मूला लगाना पड़ेगा। तो एक बार मैं जनरल इंट्रोडक्शन आपको दे दूं। Arithmetic Progression का मतलब ऐसा सीरीज होता है, देखो जैसे मैंने कहीं पर लिखा है one three five seven nine and so on, यह Arithmetic Progression है। कैसे हम आइडेंटिफाई करते हैं कि यह Arithmetic Progression है? तो इसको आइडेंटिफाई करने का तरीका क्या है, यदि मैं इस वाले टर्म से इसको माइनस करूं, मतलब थ्री माइनस वन करूं तो कितना आएगा टू। अब ये वाले टर्म से इसको माइनस करूं, मतलब फाइव माइनस थ्री करूं इक्वल टू कितना आएगा टू आएगा। इसमें से इसको माइनस करूं मतलब सेवन माइनस फाइव करूं तो टू आएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि Arithmetic Progression एक ऐसा सीरीज है जिसमें हम नेक्स्ट टर्म से उसके प्रीवियस टर्म्स को माइनस करते हैं तो जो वैल्यू आता है वो सेम आना चाहिए माइनस करने से, तब वो पहचान में आता है कि वो Arithmetic Progression है। और ये जो आता है उसको हम बोलते हैं कॉमन डिफरेंस, इसको बोलते हैं कॉमन डिफरेंस। मैं सी डी लिख देता हूँ, इसको कॉमन डिफरेंस कहा जाता है, C D common difference. Okay, इस तरह से ये Geometric Progress, sorry Arithmetic Progression होता है। अब Arithmetic Progression के यदि हम जनरल फॉर्म लिखें, यदि हम इसका जनरल फॉर्म लिखना चाहें तो इसके जनरल फॉर्म को हम इस तरह से लिखते हैं। इसका जनरल फॉर्म होता है A, A plus D, A plus two D, A plus three D and so on. ये इसका जनरल फॉर्म है। कैसे इसका ये कैसे हुआ देखो, एपी, यदि हम ए प्लस डी में, यदि ए प्लस डी में ए माइनस करें, यहाँ पर आप देखो यदि हम ए प्लस डी में ए माइनस करें तो डी आएगा, ए प्लस टू डी में ए प्लस डी माइनस करें तो डी आएगा, ए प्लस थ्री डी में ए प्लस टू डी माइनस करें तो डी आएगा। तो यहाँ पर ए फर्स्ट टर्म्स कहलाता है, इसको ए को हम कहते हैं फर्स्ट टर्म्स, ये फर्स्ट टर्म कहलाता है, और ये जो डी है वह कॉमन डिफरेंस कहलाता है, कॉमन डिफरेंस।
इस तरह से ये फर्स्ट टर्म है, ए फर्स्ट टर्म है और डी क्या है यहाँ पर कॉमन डिफरेंस है। तो फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस इस तरह से होता है। इसके बेस पर यदि हम इसके कुछ फार्मूला पढ़ें तो मैं कुछ फार्मूले आपको बता दूं जो आपको physics में काम आएगा। सबसे पहले nth टर्म फाइंड करने का formula, nth term is also called last terms, last term, nth term को लास्ट टर्म ही कहेंगे, इसको एल से रिप्रेजेंट करेंगे तो यह होता है L equal to A plus N minus one into D. ये फार्मूला से हम लास्ट टर्म यहाँ फाइंड करेंगे, ये फार्मूला आप याद रखोगे, L equal to A plus N minus one into D, ये इसका लास्ट टर्म या एन टर्म फाइंड करने का फार्मूला है। इसके बाद हम निकालते हैं sum of n terms, sum of n terms माने इसके एन टर्म्स का फार्मूला, तो एस टर्म सम करने का formula S N equal to formula होता है N by two under bracket two A plus two A plus N minus one into D, ये होता है आर। इसको हम एक और तरीके से लिख सकते हैं S N equal to N upon two और under bracket A plus L, L मतलब लास्ट टर्म्स। तो ये दो तरीके से इसका आप फार्मूला लर्न करो बस। देखो physics में जब आपको मैथमेटिकल टूल्स पढ़ाया जा रहा है तो आप इसका कुछ हेडेक मत लो, फार्मूला लर्न करो, जैसे ही आपको याद रहेगा और मैं आपको जब पढ़ाते रहूँगा ज़रूरत पड़ेगा तो सीधा मैं बताऊंगा ये उसका फार्मूला है और काम शुरू। इसलिए आपका 90% फोकस सिर्फ फार्मूला लर्न करने पर होना चाहिए। Calculus और वेक्टर अलजेब्रा में थोड़ा सा क्वेश्चन की प्रैक्टिस को भी हम इंपॉर्टेंस देंगे, लेकिन बाकी mathematics में तो अलजेब्रा है, Trigonometry है, Geometry है, इसमें तो ओनली फार्मूला लर्न करके आप याद रखो रखो और आपका काम हो गया है। ठीक है, इस तरह से आपको फार्मूला पर ही ज़्यादा फोकस होना है। तो ये हो गया हमारा Arithmetic Progression, क्लियर। तो ये तो फार्मूला, ये तो मैं आपको इंट्रोडक्शन दिया, ये दो formula sum of n terms मतलब लास्ट टर्म्स और इसका सॉरी लास्ट टर्म्स और सम ऑफ एन टर्म्स का फार्मूला आपको याद रखना है। Okay, now next is geometric progression. अब हम देखते हैं Geometric Progression. तो Geometric Progression क्या होता है, देखो Geometric Progression का मतलब इसको हम शॉर्ट फॉर्म में जीपी कहेंगे। Geometric Progression को हम शॉर्ट फॉर्म में जीपी कहते हैं।
ये Geometric Progression. Geometric Progression को हम कैसे पहचानते हैं? यहाँ पर मैं एक सीरीज लिखता हूँ, देखो यहाँ पर एक मैं सीरीज लिखता हूँ two four eight sixteen thirty two sixty four one twenty eight and so on. ये है जीपी। कैसे पता चलता है जीपी ही करके? जैसे अभी हमने एपी में क्या किया, नेक्स्ट टर्म से उसके प्रीवियस टर्म को हमने माइनस किया। यहाँ पर माइनस ना करके हम क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। यहाँ पर डिवाइड करते हैं और वैल्यू सेम आना चाहिए। जैसे देखो डिवाइड किया, यहाँ पर हमने फोर में टू को डिवाइड किया, इक्वल टू कितना आएगा टू। इसके बाद एट में फोर को डिवाइड करेंगे, मतलब एट अपान फोर, वो भी कितना आएगा टू आएगा। इसमें इसको डिवाइड करेंगे माने सिक्सटीन अपान एट, तो वो भी टू आएगा। इस तरह से आप देखो इसको जो वैल्यूज़ हैं वो टू टू आएंगे। तो यहाँ पर इसके वैल्यूज़ जब टू टू आते जाएंगे तो यहाँ से ये पता चलेगा कि इसका जो कॉमन रेशियो है, इसका जो कॉमन रेशियो है वह कांस्टेंट है। तो ये कॉमन रेशियो कहलाएगा सी आर, कॉमन रेशियो, या खाली आर से रिप्रेजेंट करते हैं इसको, कॉमन रेशियो कहलाता है। तो ये हो जाएगा जीपी। मतलब जीपी को कैसे पहचानते हैं, इसका बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। जीपी का कई न्यूमेरिकल में तो बहुत हाई लेवल पर यूज़ होता है। मैं आपको बता रहा हूँ ना, बार बार ये बात याद दिला रहा हूँ कि जब मैं physics के किसी कॉम्प्लिकेटेड चीज़ को NEET के लिए, आईआईटी के लिए सॉल्व करते रहता हूँ। अब आईआईटी तो आप छोड़ दो, उसके स्टूडेंट maths पढ़े रहते हैं, खासकर NEET में। वास्तव में बेसिक मैथमेटिकल टूल्स का सबसे ज़्यादा यूज़ NEET के बच्चों के लिए है, क्योंकि maths का स्टूडेंट तो कहीं ना कहीं से इन चीज़ों को पढ़ ही लेता है maths में, और उसका काम चलता रहता है। NEET का प्रिपरेशन करने वाला स्टूडेंट टेंथ तक जो maths पढ़ लिया वो पढ़ लिया, आगे तो फिर बड़ी परेशानी है। तो ये हो जाएगा कॉमन रेशियो। अब इसका लिखता हूँ मैं जनरल फॉर्म। यदि हम इसके जनरल फॉर्म पर बात करें तो इसका जो जनरल फॉर्म है वो है इस तरह से, A, A R, A R square, A R cube and so on. ये है इसका जनरल फॉर्म। अब यहाँ पर कौन क्या कहलाता है, ये जो ए है ये एपी की तरह फर्स्ट टर्म्स कहलाता है, और ये जो आर है इसको हम बोलते हैं कॉमन रेशियो। कॉमन रेशियो, ये कॉमन रेशियो कहलाता है। इस तरीके से ये इसका इंट्रोडक्शन। अब हम इसमें भी वही दो फार्मूला लर्न करेंगे। सबसे पहला फार्मूला हम लर्न करेंगे किसके लिए, nth term.
nth term या क्या कहें last term L equal to होता है A into R to the power N minus one. ये इसका nth term निकालने का फार्मूला है। और sum of nth terms, sum of n terms, sum of n terms का formula S N equal to होता है A into R to the power N minus one, एक फार्मूला ये होता है, और अपान आर माइनस वन एक फार्मूला ये होता है, और दूसरा फार्मूला होता है S N equal to A into one minus R to the power N upon one minus R होता है ये। और एक और formula S infinity, S infinity मतलब इन्फिनिटी टर्म्स का सम, और उसका फार्मूला होता है A upon A upon one minus R. इतने फार्मूला को आप याद रखोगे। लेकिन यहाँ पर कौन कौन सा फार्मूला किस किस कंडीशन में अप्लाई होता है, ये वाला फार्मूला तब अप्लाई होगा जब आर ग्रेटर देन वन, जब कॉमन रेशियो का वैल्यू, जब कॉमन रेशियो का वैल्यू वन से ग्रेटर हो, एक से ग्रेटर हो, तब ये वाला फार्मूला लगेगा। और जब कॉमन रेशियो का वैल्यू आर से लेस देन वन हो तो ये वाला फार्मूला लगेगा। क्लियर? ये सिंबल से कंफ्यूज मत हो जाना, कॉमा बस लगा देता हूँ। R is less than one, और इन्फिनिटी वाला भी कब अप्लाई होगा, जब आर लेस देन वन होगा। तो इतने फार्मूले आपको याद करना है। एक फार्मूला ये याद करना है, दूसरा फार्मूला याद करना है, और तीसरा फार्मूला आपको याद करना है। एस एन का तीन फार्मूला याद करना है। A into R to the power N minus one बस अपान आर माइनस वन, इतने फार्मूला से आपका काम चलेगा Geometric Progression में। मतलब आपको फार्मूले फार्मूले में बता रहा हूँ, आप प्रॉपर इसका एक नोट्स बना के रखो। मैं बार बार आपको बोल रहा हूँ कि आप लोग इसका एक प्रॉपर नोट्स बना के रखो। जब तक आप इसका एक प्रॉपर नोट्स बना के नहीं रखोगे ये भूल जाओगे आप, इसलिए इसका आपको एक बार प्रॉपर नोट्स बना के रखना जरूरी है। ओके, नेक्स्ट टॉपिक है लॉगरिथम। नेक्स्ट टॉपिक आपका लॉगरिथम है। देखो लॉगरिथमिक में क्या है, आपको सबसे पहले लॉगरिथमिक ये एक ऐसा टॉपिक है जिसको हम स्कूल लेवल में नहीं पढ़े रहते हैं। ये बहुत अजीब बात है, खासकर सीबीएसई का स्टूडेंट। सीबीएसई का स्टूडेंट तो इसका नाम भी नहीं सुने रहता, लेकिन physics में, केमिस्ट्री में, mathematics में सब जगह इसका यूज़ होता है। इसलिए आप इसको थोड़ा ध्यान से समझना। यहाँ पर मैं आपको इसको बिल्कुल जीरो लेवल से पढ़ा रहा हूँ। लॉगरिथम क्या है, एल्जेब्रा का एक पार्ट है। जो लाग होता है वो लाग हम लाग टेबल के हेल्प से वैल्यूज फाइंड करते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको लाग टेबल का मतलब नहीं है। यहाँ पर तो मैं आपको बताऊंगा कि physics में हम किस तरह से इसके फार्मूले यूज़ करते हैं। तो पहले मैं आपको इसका क्लासिफिकेशन बता दूं कि लाग के टू टाइप्स होते हैं। लाग के टू टाइप्स होते हैं, टू टाइप्स से इसको क्लासीफाई किया गया, बांटा गया। क्या क्या टू टाइप्स होते हैं देखो, ये फर्स्ट ये सेकंड। तो पहला जो लाग होता है, पहला जो लाग होता है इसको हम नेचुरल लाग, नेचुरल या उसको नेपेरियन भी कहते हैं। नेचुरल या नेपेरियन लाग के नाम से हम इसको जानते हैं। फर्स्ट ये नेचुरल लाग होता है, और सेकंड जो होता है, सेकंड इसका वो होता है जनरल लाग। तो दो टाइप से हम लाग यूज करेंगे, एक नेचुरल लाग और दूसरा जनरल लाग। तो किस तरह के लाग को हम नेचुरल कहेंगे, किस तरह के लाग को हम जनरल कहेंगे, ये कैसे हम आइडेंटिफाई करेंगे। तो यदि किसी लाग में यही यदि कहीं लिखा हो लाग एक्स और बेस में ई हो या कुछ भी ना हो, बेस में कुछ भी ना हो, दैट मीन्स इसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं, ओनली लाग एक्स भी लिख सकते हैं। यदि बेस में कुछ नहीं मतलब साइलेंट है, वहां पर बेस ई है, एफ ई फॉर एक्सपोनेंशियल होता है, एक्सपोनेंशियल सीरीज उसको कहा जाता है। ये जो e to the power x है इसको एक्सपोनेंशियल सीरीज कहा जाता है। ये तो e to the power x होता है वो, जो कि बेस है किसका, नेपेरियन या नेचुरल लाग का। तो इस तरह से लाग को हम पहचानेंगे। और जनरल लाग को हम कैसे पहचानेंगे? जनरल लाग में क्या होगा, इसका जो बेस होगा, जैसे ए लिखा होगा, लाग एक्स का बेस में टेन लिखा होगा, लाग एक्स के बेस में टेन लिखा हो या लाग एक्स के बेस में कोई भी इस तरह से नंबर लिखा हो, फॉर एग्जांपल ए, तो बेस में ए लिखा हो या लाग टेन लिखा हो, तो ये क्या कहलाएगा, जनरल लाग कहलाएगा। तो ये मैंने आपको बताया कि कैसे हम लाग को पहचानेंगे। तो जो नेचुरल लाग होगा वह इस तरह से लिखा जाएगा और जो जनरल लाग होगा वह इस तरह से लिखा जाएगा। इसके बाद हम देखते हैं ये दोनों में रिलेशन, इन दोनों में जो रिलेशन होता है, इन दोनों में एक इंपॉर्टेंट रिलेशन है। रिलेशन मतलब कैसे हम नेचुरल लॉग को जनरल लॉग में या जनरल लॉग को नेचुरल लॉग में कैसे चेंज करते हैं, इसके लिए एक रिलेशन है। इस रिलेशन को भी आपको लर्न करके याद रखना है। वो है log x to the base e, मतलब यदि हमको नेपेरियन लॉग है और उसको मान लो हमको जनरल लॉग में चेंज करना है तो क्या करेंगे, इसमें 2.303 का मल्टीप्लाई होता है, तब वो log x to the base 10 बन जाता है इस तरह से। तो लॉग ई को हम इस तरह से चेंज कर सकते हैं। ये फार्मूला बहुत जगह न्यूमेरिकल बनाते समय काम आता है, ये सब आप लोग को केमिस्ट्री वगैरह में भी काम आता है। तो ये लॉग का इंट्रोडक्शन है कि लॉग टू टाइप्स का होता है, ये इसका इंट्रोडक्शन है। अब यहाँ पर हम इसके देखते हैं फार्मूले। ये मैंने लिखा हुआ है फार्मूला, तो क्या-क्या फार्मूला हम लॉग में यूज़ करते हैं ये हमको समझना है, ठीक है। तो लॉग का जो फार्मूला है सबसे पहले देखो, ये आपको याद करना है। अब ये जो लॉग का फार्मूला मैं लिख रहा हूँ इसमें कोई मैं बेस नहीं लिख रहा हूँ, क्योंकि ये दोनों लॉग के लिए कॉमन यूज होता है, दोनों के लिए कॉमन यूज होता है। इस तरह से आपको दोनों में ये अप्लाई होगा। तो यहाँ पर देखो पहला फार्मूला क्या होता है, log under bracket m into n, माने m और n का मल्टीप्लाई हो रहा हो लॉग में, तो इसका फार्मूला होता है log m plus log n। ये फार्मूले आप लिख लेना, ये बहुत ज़्यादा काम आएगा, ठीक है। इसके तो प्रॉपर आप नोट्स बना लो। सेकंड फार्मूला है log m divided by log m divided by n, ये तो ये होता है log m minus log n, log m minus log n, clear. और थर्ड होता है log m to the power n, log m का पावर n हो तब उसका फार्मूला हो जाता है n log m, clear, ये होता है। इसके बाद देखो थर्ड इधर नेक्स्ट फार्मूला मैं बताता हूं आपको। फोर्थ नंबर का formula log one, log one का जो फार्मूला होता है माने वैल्यू होता है वह जीरो होता है, ये ध्यान रखोगे, लॉग वन का वैल्यू जीरो होता है, ठीक है, यह ध्यान रखोगे। फिफ्थ नंबर में याद रखोगे कि जैसे कहीं पर लिखा हो log a to the base b, अब ये आपस में इंटरचेंज हो जाए और उसको हम लिख दें log b to the base a, तो दोनों का प्रोडक्ट वन हो जाता है। मतलब लॉग का वैल्यू और बेस दोनों इंटरचेंज हो जाए तो log a to the base b into log b to the base a equal to one होता है, ठीक है।
तो इतने फार्मूला को आप याद रखोगे, ये मल्टीप्लिकेशन का, डिवीजन का और पावर का, इसमें प्लस माइनस का फार्मूला नहीं होता। और लाग वन का वैल्यू जीरो होता है और log a to the base b into log b to the base a का वैल्यू वन होता है, ठीक है। अच्छा, एक फार्मूला और लिख लिए रहो, कहीं पर आ सकता है काम, वो है log e to the power x, log e to the power x equal to x होता है, sorry e to the power log x, उसको मैं लास्ट में लिखता हूँ। यहाँ पर एक फार्मूला ये लिखो, log e to the base e का वैल्यू भी वन होता है। इसका मतलब ये हुआ कि जिसका लाग निकाल रहे हैं वही यदि बेस में हो, जिसका लाग निकाल रहे हैं वही उसके बेस में हो, तो वो क्या हो जाता है, वन हो जाता है। और ये एक लिख लिए रहो, ये कहीं पर आपको स्पेशल काम आ सकता है। क्या है ना, रेयर फार्मूले भी कई बार इतना परेशान करते हैं कि पूछो मत। तो ये हो जाएगा e to the power log x, e to the power log x का वैल्यू x होता है, मतलब e के पावर में, जैसे मैंने बोला कि e के पावर में x, तो e के पावर में यदि log x हो तो उसका वैल्यू x होता है, ठीक है। तो इतने वैल्यू को याद रखना, इसके बाद आपको log में कुछ जरूरत नहीं पड़ेगा। यदि आपको इतना फार्मूला याद है तो आपको कहीं पर कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ओके, आपने यदि एक प्रॉपर नोट्स बना लिया, आपने यदि एक प्रॉपर नोट्स बना लिया बेसिक मैथमेटिकल टूल्स का, हर mathematics पर नियर अबाउट आपको one to one and half hour का लेक्चर मिलेगा, और उसको एक बार नोट्स बना लिया और नोट्स को यदि आप बीच बीच में रिवाइज करते रहे फिर तो physics में आप इंजॉय करोगे। चलो एक एल्जेब्रा का मैं आपको लास्ट कॉन्सेप्ट बता देता हूँ। एल्जेब्रा का लास्ट कॉन्सेप्ट है, यह है लॉज ऑफ एक्सपोनेंट्स। ये भी आप टेंथ क्लास में पढ़े हो, लॉज ऑफ एक्सपोनेंट्स या इंडाइसेस भी बोलते हैं। लॉज ऑफ एक्सपोनेंट्स क्या है, पावर को किस तरह से हम सॉल्व करते हैं एक्स और वाई के वेरिएबल के पावर को, तो ये रूल्स बस आपको जानना है। लॉज ऑफ एक्सपोनेंट्स में पहला है x to the power m into x to the power n equal to x to the power m plus n. आप लोग को पता है, फिर भी मैं इसको समझा रहा हूँ। Second, x to the power m divided by x to the power n equal to होता है x to the power m minus n, ये होता है। And third is x to the power m का whole power n equal to x to the power m into n होता है। And fourth is x to the power naught equal to one होता है।
किसी भी वेरिएबल का पावर जीरो हो तो वन होता है। ये आप लोग को पता है और सबको पता रहता है, ये नहीं है तो मैं रिवाइज का कुछ नई बातें आपको बताऊंगा जो शायद पता ना हो। जैसे कहीं पर लिखा हो x to the power m equal to x to the power n, यदि ऐसा लिखा हो if x to the power m equal to x to the power n then then m is also equal to n, then m is also equal to n, मतलब यदि दोनों का बेस सेम हो तो पावर भी क्या हो जाता है, सेम हो जाता है। और फिर सिक्स नंबर का फार्मूला ठीक इसका उल्टा है, जैसे मैंने कहीं पर लिखा हो x to the power m equal to y to the power m, यहाँ पर देखो पावर सेम है, ठीक है, तो बेस सेम हो जाता है, then x equal to y, ये होता है। और सेवन्थ नंबर का ये फार्मूला याद रखना, यदि one upon x to the power m हो तो पावर डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर में जाता है तो x to the power minus m हो जाता है। इतने रूल्स आपको लॉस ऑफ एक्सपोनेंट्स में याद रखने हैं। ओके, तो लॉस ऑफ एक्सपोनेंट्स में इतने फार्मूले आपको याद रखने के बाद आपको एल्जेब्रा में कहीं भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इतने रूल्स के बेस पर ही, इतने रूल्स के बेस पर ही हमारा पूरा एल्जेब्रा में काम चल जाता है। तो यहाँ पर हमारा एल्जेब्रा का टॉपिक कंप्लीट हो गया। एल्जेब्रा में जितना मैं आपको बताया एक बार रिवाइज करता हूँ। सबसे पहले आपको बेसिक फार्मूले का लिस्ट दिया, फिर मैंने Binomial Theorem पढ़ाया, Binomial Theorem पढ़ाने के बाद हमने लॉगरिथमिक सीरीज पढ़ा, ठीक है, ये सॉरी प्रोग्रेशन पढ़ा, Arithmetic Progression पढ़ा, फिर Geometric Progression पढ़ा, फिर लॉगरिथमिक पढ़ा, ठीक है। और लॉगरिथमिक सीरीज के बाद ये सॉरी यहाँ पर एक फार्मूला करेक्शन करो, अरे बाप रे, लॉग एम रेशियो एन, यहाँ पर एक फार्मूला करेक्शन करो, ये माइनस होगा, log m minus log n, बोल माइनस रहा था, लिख डिवाइड दिया शायद, ये करेक्शन कर लो, log m minus log n होगा, ठीक है, log m minus log n, बाकी तो सही है, ठीक। और उसके बाद फिर हमने पढ़ा क्या, लॉस ऑफ एक्सपोनेंट्स। तो यहाँ पर हमारा एल्जेब्रा कंप्लीट हो गया। अब इसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक कंटिन्यू करेंगे, trigonometry. Okay, now trigonometry, next हमारा mathematics है Trigonometry. देखिए Trigonometry हम लोग नाइन टेंथ में पढ़े रहते हैं, लेकिन नाइन टेंथ में जो हम Trigonometry पढ़ते हैं वो हमारे physics के लिए सफिशियंट नहीं है, उसको हमको थोड़ा और एडवांस फॉर्म में पढ़ना होता है। Mathematics के स्टूडेंट्स तो maths में पढ़ लेते हैं इलेवंथ क्लास में, लेकिन जो बायो के स्टूडेंट्स हैं जिनको NEET का प्रिपरेशन करना है उनके लिए थोड़ी परेशानी हो जाती है। इसलिए आपको यहाँ पर सबसे पहले Trigonometry को अच्छा स्ट्रांग करना है, क्योंकि इसका दो जगह यूज़ होगा।
एक तो सबसे पहले आप इसका यूज करोगे डायरेक्ट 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 इसका यूज करोगे, और दूसरा जो इसका यूज होगा, दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट इसका यूज होगा वो Calculus में होगा। तो Calculus में भी इसका यूज होता है, ये आप ध्यान में रखना, ठीक है। चलिए, तो Trigonometry में हमको समझना क्या होता है। सबसे पहले तो हम ये देखें कि Trigonometry एक्चुअल में किसके लिए लागू होता है। तो जनरली हमको मालूम है कि Trigonometry क्या है, राइट एंगल ट्राइंगल के लिए अप्लाई होता है, ठीक है। राइट एंगल ट्राइंगल के लिए एप्लीकेबल होता है। हालांकि मैं आगे आपको बताऊंगा कि अलग अलग कंडीशन पर इसके कुछ सिचुएशन चेंज हो जाते हैं। तो ये हमारा राइट एंगल ट्राइंगल है, इसका हमने नाम दे दिया A B C. A B C एक राइट एंगल ट्राइंगल है जिसका कोई भी एक एंगल 90 डिग्री का हो उसको हम राइट एंगल ट्राइंगल बोलते हैं, राइट एंगल है, ठीक है। अब राइट एंगल ट्राइंगल एक ऐसा ट्राइंगल है जिसमें सभी साइड्स के अलग अलग नाम होते हैं। हर साइड को, इसके हर साइड को अलग अलग नाम से जाना जाता है, जिसमें इसका जो 90 डिग्री के सामने वाला साइड है उसको हाइपोटेनियस कहते हैं, ये हाइपोटेनियस कहलाता है। अब यहाँ पर देखो, ये जो साइड है ए बी और बी सी, तो ए बी और बी सी में एक जो साइड है वो परपेंडिकुलर कहलाता है और दूसरा साइड उसका बेस कहलाता है। अब हम कैसे डिसाइड करें कि ये दोनों में कौन परपेंडिकुलर है और कौन बेस है? तो परपेंडिकुलर और बेस डिटरमाइन करने के लिए क्या करते हैं हम, जो अननोन एंगल होता है, जिस एंगल को हम अननोन एंगल के फॉर्म में सॉल्व करते हैं उसके अकॉर्डिंग वो डिसाइड होता है। जैसे सपोज इसको मैंने इस एंगल, इस एंगल के लिए मेरे को सॉल्व करना है, सपोज ये एक एंगल थीटा है। अब यदि मैं इस एंगल के लिए इसको सॉल्व करूं तो ये वाला जो ए बी है वो परपेंडिकुलर हो जाएगा, इसको हम परपेंडिकुलर कहेंगे, और ये साइड जो बस गया उसको हम क्या कहते हैं, बेस कहते हैं। लेकिन यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखना कि यदि मैं एंगल इसको लूँ, यदि ये जो ग्रीन कलर से कर रहा हूँ, यदि मैं इस एंगल के लिए बात करूँ तो ये परपेंडिकुलर हो जाएगा, ये बेस हो जाएगा। दैट मीन्स हाइपोटेनियस तो डिसाइडेड होता है। Longest side of the right angle triangle is hypotenuse or opposite of the 90 degree angle, opposite of the 90 degree angle is hypotenuse, but base and perpendicular decided by the help of theta. Theta का अपोजिट जो होगा परपेंडिकुलर होगा और थर्ड साइड बच गया वो बेस होगा। अब इस बेस पर देखो, वैसे तो बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जिसको आप लोग अच्छे से जानते हो, लेकिन मैं एक बार डिस्कस करते हुए चलूं कि इसमें ट्रिग्नोमेट्रिकल जो रेशियो होते हैं, ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज, ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो ये क्या होता है? ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज जो होते हैं वो दो साइड के रेशियो होते हैं। ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो का मतलब होता है ये जो थ्री साइड्स हैं वो थ्री साइड्स में किसी भी दो साइड का जो रेशियो है वो एक अलग ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो के नाम से जाना जाता है, जिसमें सबसे पहले साइन थीटा। तो जब साइन थीटा बनाया गया, first trigonometrical ratio is sine theta, तो साइन थीटा इक्वल टू होता है परपेंडिकुलर अपान हाइपोटेनियस। परपेंडिकुलर, ये जो परपेंडिकुलर है उसमें जब हाइपोटेनियस को डिवाइड किया गया तो उसको हम साइन थीटा कहते हैं, और इसीलिए इसका नाम क्या है, ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो। ठीक है, and second trigonometrical ratio is cos theta. Cos theta equal to क्या होता है, base upon hypotenuse. And third is tan theta. यहां पर एक बात ध्यान रखना कि साइन थीटा और कॉस थीटा इसके बेसिक ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज हैं, इसके बाद जो इसके ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज होते हैं वो साइन और कॉस से ही जनरेट हुए। बेसिकली टू ही आए, साइन और कॉस, और इसके बाद बाकी को उसी से बनाया गया। तो यहाँ पर टेन थीटा इक्वल टू क्या होता है, sine theta upon cos theta. ये होता है sine theta upon cos theta. मतलब साइन थीटा में जब कॉस थीटा को डिवाइड किया गया तो जो एक न्यू ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो आया उसको हमने क्या कहा, टेन थीटा कहा। और इसको यदि हम साइड के फॉर्म में निकालें तो साइन थीटा में कॉस थीटा डिवाइड करेंगे तो हाइपोटेनियस कैंसिल आउट हो जाएगा, तो मिलेगा अपने को perpendicular upon base, perpendicular upon base मिलेगा अपने को। इसके बाद फोर्थ नंबर का जो ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो है वो है कॉट थीटा। तो cot theta is the reciprocal of tan theta, मतलब वन अपान टेन थीटा होता है, वन अपान टेन थीटा होता है। इसका जो रेसिप्रोकल है कॉट थीटा, टेन थीटा का रेसिप्रोकल को कॉट थीटा बोला गया। इस तरह से यदि हम टेन थीटा का रेसिप्रोकल करें तो क्या हो जाएगा, ये cos theta upon sine theta होगा, और that equal to cos theta upon sine theta, तो इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा तो बेस अपान परपेंडिकुलर हो जाएगा, ये हो जाएगा बेस अपान परपेंडिकुलर। ठीक है, वो परपेंडिकुलर अपान बेस था, ये हो जाएगा base upon perpendicular. Fifth number का देखो, फिफ्थ नंबर में क्या है, sec theta. Sec theta is the reciprocal of cos theta, that means ये हो जाएगा वन अपान कॉस थीटा, और that equal cos theta B upon H होता है, तो हो जाएगा एच अपान बी हो जाएगा। ठीक है, इस तरह से सेक थीटा का value one upon cos theta होगा और वो एच अपान बी होगा, हाइपोटेनियस अपान बेस होगा। इसके बाद देखो सिक्स नंबर में cosec theta, cosec theta equal to one upon sine theta, one upon sine theta, that means reciprocal of sine theta, that means h upon p, h upon p hypotenuse of. तो सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो होते हैं, और यहाँ पर आप देख रहे हो कि ये टू ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो बेसिक हैं और बाकी ये जो इतने हैं ये वहीं से जनरेट हुए हैं, ये दोनों से जनरेट हुए हैं। क्लियर? ये होता है क्या, ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज।
क्लियर? अब देखो ये जो सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज हैं, ये सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज में आपस में रिलेशन होता है। इसमें आपस में रिलेशन बनाने के लिए पाइथागोरस नाम के मैथमेटिशियन ने एक थ्योरम दिया जिसको हम बोलते हैं Pythagoras theorem. Next topic is Pythagoras theorem. Pythagoras नाम के मैथमेटिशियन ने क्या किया, इसके तीनों साइड्स में एक रिलेशन बताया। उन्होंने बताया कि हाइपोटेनियस का जो स्क्वायर होता है, the square of hypotenuse is equal to the sum of base square plus perpendicular square. That means therefore hypotenuse equal to under root of base square plus perpendicular. This is called Pythagoras theorem. तो पाइथागोरस नाम के साइंटिस्ट ने ये जो थ्योरम दिया इसको हम पाइथागोरस थ्योरम कहते हैं। इन्होंने तीनों साइड्स में रिलेशन बनाया कि किसी भी राइट एंगल ट्राइंगल का, किसी भी राइट एंगल ट्राइंगल का जो हाइपोटेनियस होगा उसका जो स्क्वायर है वह उसके बेस के और परपेंडिकुलर के आ, दोनों के स्क्वायर के सम के इक्वल होता है, ठीक है। और इस बेस पर, इस बेस पर जब वन बाई वन, देखो अब हम चूंकि physics के क्लास में पढ़ रहे हैं, इसका किसी का हम डेरिवेशन नहीं पढ़ेंगे, हम इसके डायरेक्ट डायरेक्ट फार्मूला पढ़ेंगे, ठीक है। तो किसी का भी डेरिवेशन हम यहाँ पर नहीं देख रहे हैं, mathematics का क्लास होता तो पूरा डेरिवेशन भी देखते उसको। इस बेस पर उन्होंने इसमें कुछ रिलेशन बनाए, इसमें थ्री रिलेशन उन्होंने बनाया। ये जो रिलेशंस बनाए साइन थीटा, कास थीटा और टेन थीटा में, इसमें उन्होंने थ्री रिलेशन बनाया, ठीक। First relation is sine square theta, sine square theta plus cos square theta equal to one. Sine square theta equal to cos, sine square theta plus cos square theta equal to one होता है। और इसको यदि हम डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म में और लिखना चाहें तो इसको लिख सकते हैं आर साइन स्क्वायर थीटा या sine square theta equal to हम one minus cos square theta, that implies इसको हम sine theta equal to, sine theta equal to under root of one minus cos square theta. इस फॉर्म में क्या है, देखो जो बेसिक फार्मूला है, जो बेसिक फार्मूला है उसको और कितने ढंग से लिखा जा सकता है इसका भी आपको आइडिया रहना चाहिए। कई बार क्या होता है physics में अपन डायरेक्ट डायरेक्ट यूज़ कर देते हैं। कैसे डायरेक्ट यूज़ कर देते हैं, कहीं पर मैं sine theta equal to root of one minus cos square theta लिखूंगा तो वहाँ पर आपको समझ जाना है कि कैसे हुआ है। मैं आपको बार बार एक बात याद दिला रहा हूँ, बेसिक मैथमेटिकल टूल्स में टूल का मतलब होता है वर्क को ईजी करना, मतलब जितना ज़्यादा हमारा बेसिक मैथमेटिकल टूल्स पर कमांड होगा हम उतने ही आसानी से और उतना ही स्पीड से हम क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे। ओके, तो ये ध्यान में आप रखोगे। इसके बाद सेकंड नंबर का जो फार्मूला होता है ये सब आपको पता है। Second formula is sec square theta equal to one plus tan square theta, sec square theta equal to one plus tan square theta. और इसी फार्मूला को हम इस फॉर्म में भी लिखते हैं। यदि हम इसको टेन स्क्वायर थीटा लिखना चाहें तो tan square theta equal to होता है sec square theta minus one. Tan square theta equal to sec square theta minus one इस फॉर्म में भी लिखा जा सकता है। And third relation is cosec square theta, cosec square theta equal to one plus cot square theta, one plus cot square theta, that implies are, इसको हम क्या लिख सकते हैं, cot square theta equal to cot square theta equal to one minus one minus cosec square theta, cot square theta equal to one minus cosec square theta. इस प्रकार से देखो इसको हम इतने फॉर्म में लिख सकते हैं। तो ये आपको याद रखना है, इसमें रिलेशन ये सबको आपको याद होगा, नेचुरली अपन इसका इतना यूज कर चुके हैं कि हमको याद रहता है, ठीक है। तो ये है हमारा पाइथागोरस थ्योरम और पाइथागोरस थ्योरम से निकले हुए कुछ result, sine square theta plus cos square theta equal to one, sine square theta plus cos square theta equal to one, sec square theta equal to one plus tan square theta and cosec square theta equal to one plus cot square theta. Okay, ये हमारा रिलेशंस हैं। अब जो इसके इंपॉर्टेंट, इसका इंपॉर्टेंट पार्ट है वो है इसके एंगल्स के वैल्यू अपने को लर्न होना चाहिए। तो देखो यहाँ पर एक बहुत बड़ा मैटर है कि इसके एंगल्स के वैल्यू हम याद कैसे करें। जनरली कई बार हमको टीचर्स बोल देते हैं 90 तक बस याद रखो, कोई बोलता है 180 तक, कोई बोलता है 360 तक याद रखो। तो कैसे पॉसिबल है, इतना तो हम याद नहीं कर सकते। इसलिए हम आपको सजेस्ट करते हैं कि आप ओनली 90 डिग्री तक आप वैल्यूज को याद रखो, ओनली 90 डिग्री तक। 90 डिग्री के बाद मैं आपको अभी सिखाऊंगा कि 90 डिग्री से हायर वैल्यू जो होगा उसको हम कैसे फाइंड करेंगे। ओके, तो values of angle, values of different different angles. तो मैं कभी भी खासकर physics के क्लास में रटने के लिए हमेशा मना करता हूँ, जितना हो सके चीज़ों को समझना है। तो मैं आपको यहाँ पर सिर्फ सजेस्ट करूँगा कि आप साइन और कास का, ओनली साइन और कास का, कोसेक तक भी नहीं, ओनली साइन और कास का नाइन, जीरो से 90 डिग्री तक एंगल बस आप याद रखो और उसके बाद सबको आपको निकालना आना चाहिए। मैं अभी आपको एक फिफ्टी फार-, 54 फार्मूला का एक ट्रिक बताऊंगा और उसी से आप उसको निकाल लोगे, इसकी मैं आपको प्रैक्टिस करा दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर तो मैं एक चार्ट बना के आपको समझा देता हूँ कि किस तरह से हम उसको फाइंड कर सकते हैं। देखो एक चार्ट फॉर्म कर देता हूँ मैं यहाँ पर इसके वैल्यूज़ के लिए, और उसके बाद फिर मैं आपको निकालना भी सिखा देता हूँ। बस इतना याद रखना, और याद क्या रखना, ये आप लोग को याद होगा मुझे मालूम है, कोई भी टेंथ पास करके आए हो स्टूडेंट इसको जानता ही है। Zero, thirty, forty five, sixty and ninety. यहाँ पर ये थीटा का वैल्यू है, यहाँ पर ये साइन थीटा है, यहाँ पर ये कॉस थीटा है। साइन थीटा में आपको जीरो डिग्री का, थर्टी डिग्री का, फोर्टी फाइव डिग्री का और सिक्सटी डिग्री का और नाइन्टी डिग्री का, ये सब इसका निकालने का जो ट्रिक्स होता है, ऐसा ऐसा कुछ नहीं। बार बार मैं एक चीज़ आपको याद दिला रहा हूँ, हम maths के क्लास में नहीं हैं, हम physics के लिए maths को पढ़ रहे हैं। तो जहाँ पर अब आपको मैं सिखाऊं कि साइन जीरो का वैल्यू जीरो कैसे आया, साइन थर्टी का वन अपॉइंट टू कैसे आया, कोई मैटर नहीं यहाँ पर, आपको सीधा याद रहना चाहिए इतना होता है और बाकी वैल्यू को निकालना आना चाहिए। तो देखो साइन जीरो, साइन का वैल्यू, साइन का वैल्यू, थीटा का वैल्यू जीरो हो तो साइन जीरो जीरो होता है, साइन थर्टी का वैल्यू वन अपॉइंट टू होता है, साइन फोर्टी फाइव का value one upon under root two होता है, साइन सिक्सटी डिग्री का value under root three by two होता है और साइन नाइन्टी का वैल्यू वन होता है। ये आपको पहले से पता है। क्लियर? अब यहाँ से हम क्या करें, यदि इसको उल्टा लिख दें तो इसका वैल्यू हो जाता है, जो इस साइड से लिखा है उसको इस साइड से वन को मैं यहाँ लिख दूं तो साइन जीरो वन होता है, उसके बाद इधर आऊँ तो साइन थर्टी, ये भी याद कर ले, कर, करने का तरीका है ये। उसके बाद इधर चला आऊँ तो one upon under root two होगा, one upon root of two होगा। क्लियर? और उसके बाद इधर आगे चले जाऊं तो वन अपॉन टू होगा और यहाँ पर फिर क्या होगा, जीरो होगा। इस तरह से होगा। तो बस आपको इतना याद रखना है और याद होगा। अब मान लो आप सोचोगे कि सर फिर टेन का, काट का, सेक का, कोसेक का कैसा करें? कुछ नहीं, एक सेकंड में निकाल लो, कितना रटोगे। जैसे मान लो टेन थर्टी का वैल्यू मेरे को फाइंड करना है, सपोज मेरे को टेन थर्टी का फाइंड करना है, तो टेन थर्टी इक्वल टू मेरे को पता है sine thirty upon cos thirty, भाई tan theta equal to sine theta upon cos theta. तो टेन थर्टी साइन थर्टी अपान, तो साइन थर्टी का वैल्यू क्या है, वन अपॉन टू, ये हो गया वन अपॉन टू, और कास थर्टी का वैल्यू कितना हो गया, ये हो गया रूट थ्री अपॉइंट टू, ये टू टू कैंसिल आउट हो गया तो वन अपॉइंट रूट थ्री, इसका वैल्यू फाइंड हो गया। तो क्यों अननेसेसरी सबको रटोगे आप, अनावश्यक रट के परेशान क्यों होगे आप? इतना याद रखो और इतना याद रखने के बाद, इतना याद रखने के बाद आपको ये निकालते बनना चाहिए। इस तरह से ज़रूरत पड़े वहाँ तो ऐसे भी तो हम कोई maths तो पढ़ नहीं रहे हैं कि दिन भर वही वही काम होगा, अचानक हमको ज़रूरत पड़ता है। देखो maths में और physics में mathematics का जो एप्लीकेशन है उसमें बहुत डिफरेंस है। mathematics का स्टूडेंट दिन भर mathematics में वही वही काम, वही वही काम, वही वही काम करते रहता है, हर क्वेश्चन में अप्लाई कर रहा है। हमको अचानक महीने दो महीने बाद बहुत सारे टॉपिक पढ़ने के बाद अचानक कोई एंगल का जरूरत पड़ता है अचानक, और वहाँ पर फिर हमको उसको बताना पड़ता है। तो physics में वहाँ पर कठिन काम हो जाता है, डिफिकल्ट वर्क हो जाता है, अरे भाई कैसे बताएं। तो इस तरह से चीज़ों को ऐसे याद रखो तो ज़्यादा बेहतर है। अब आप सोचोगे कि सर 90 तक तो याद हो गया, अब 90 से हाइयर वैल्यूज़ को जैसे 135 डिग्री का, 120 डिग्री का, वन, अ, टू सेवेंटी डिग्री का, इसका यदि हमको निकालना हो तो कैसे करेंगे? तो मैं आपको अभी 360 डिग्री तक निकालना सिखा दूंगा। मैं अभी आपको 360 डिग्री तक निकालना सिखा दूंगा। तो 360 डिग्री तक निकालने का ट्रिक्स है अपना अपने पास, उस ट्रिक्स को आप तैयार करोगे तो फिर वो अपने आप बन जाएगा। और ऐसे भी वो ट्रिक्स आपको इसलिए जानना जरूरी है, उसका डायरेक्ट भी यूज़ होगा। तो ये चार्ट को आप इतना ध्यान रखना और आपको याद होगा भी, और इस तरह से आप उसको निकाल सकते हो बाकी का। ओके, चले अब हम डिस्कस करें ये 54 फार्मूला पर। डिजिट सुन के आपको बहुत चौंक गए हो गए कि सर 54 फार्मूला, बाप रे, 54 फार्मूला पर हम कैसे वर्क करेंगे, 54 फार्मूला को हम लोग कैसे याद करेंगे। लेकिन ये डिजिट देख के आप मत चौंको, ये 54 फार्मूला को मैं 5 मिनट में आपको लर्न करा दूंगा। Within a five minute, within a five minute में आपको 54, हालांकि मुझे अभी एक्सप्लेन करना है, इसे थोड़ा टाइम लगेगा। आप जब रिवीजन करोगे तो 5 मिनट तो मैं ज़्यादा बोल दिया, बिल्कुल एक बार उल्टोगे 54 फार्मूला आपके एनी टाइम ध्यान में। तो कौन से 54 फार्मूला, पहले तो मैं आपको यह बता दूं कि 54 फार्मूला है क्या। तो एक्चुअल में होता क्या है कि हमको physics में बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ता है किसका, जैसे मेरे को साइन 90 माइनस थीटा का ज़रूरत पड़ गया, उसी तरह से मेरे को मान लो साइन 90 प्लस थीटा का ज़रूरत पड़ गया, मतलब sine 90 minus sine 90 plus theta. उसी तरह से cos 90 minus theta, cos 90 plus theta, उसी प्रकार से tan 90 minus theta, tan 90 plus theta, मतलब हर Trigonometry के दो दो, तो 6 Trigonometry होते हैं तो सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व। तो इस तरह के 90 वाले अपने को 12, 90 वाले 12। इसी तरह से यदि मैं 180 लूँ तो यहाँ पर साइन 180 माइनस थीटा और साइन 180 प्लस थीटा, इसके भी 12। उसी तरह से मैं ले लूँ किसका, साइन 270 वाला, तो टाइन साइन 270 माइनस थीटा, और उसी तरह से साइन साइन लिख रहे हैं तो साइन मत समझना ना, उसके बाकी को भी मैं काउंट कर रहा हूँ, ये इसके भी 12 हो जाएंगे। यदि मैं 360 ले लूँ तो साइन 360 माइनस थीटा और साइन 360 प्लस थीटा, इसके भी 12, और साइन माइनस थीटा वाले sine minus theta cos minus theta, इसके 6। अब, अब इसको काउंट करो, ये सबको काउंट करोगे तो कितना हो जाएगा 54। ये 54 फार्मूला हो गए, ठीक है, ये 54 फार्मूला। तो ये 54 फार्मूला हमको लर्न करना होता है, और इस 54 फार्मूला को लर्न करने के लिए यदि सब का मैं आपको चार्ट यहाँ पर दे दूं कि ये इतना होता है, इतना होता है, इतना होता है करके, तो कई दिन लग जाएंगे इसको याद करने में, और याद हो भी जाए तो कोई ठिकाना नहीं है कि वो याद रहे भी आगे, इसलिए इसको ऐसा याद नहीं करना है। तो इसको याद कैसे करना है, इसके लिए मैं कुछ रूल्स बता रहा हूँ और उसी रूल्स के बेस पर हमको इसको तैयार करना होता है। ओके, तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा कि मैं किस 54 की बात कर रहा हूँ। इसको मैं इरेज कर रहा हूँ, यहाँ पर लिखने का मतलब नहीं है। बाकी आपको मैं बाद में बताऊंगा कि आपको रूल्स को समझने के बाद प्रैक्टिस कैसे करना है। अभी मैंने आपको काउंट करके बताया कि 54 फार्मूला क्या होगा, ठीक है। तो ये 54 फार्मूला में देखो हमको कैसे इसको तैयार करना है। तो सबसे पहले मैं इसके जो रूल्स आपको बता रहा हूँ, इसके लिए हमने जो रूल्स है, ट्रिकी रूल्स है, ये आपको ध्यान रखना है। तो इसके जो रूल्स बता रहा हूँ, जिसमें सबसे फर्स्ट रूल साइन के लिए, मतलब सबसे पहले हम साइन डिटरमाइन करते हैं कि, कि कौन सा साइन कब प्लस होगा कब माइनस होगा। इसके लिए हमारे जो फोर क्वाड्रेंट्स होते हैं, देखो ये हम 360 डिग्री को फोर क्वाड्रेंट में डिवाइड करके रखते हैं। देखो ये फोर क्वाड्रेंट में डिवाइड करके रखते हैं, ये जीरो डिग्री होता है, जीरो डिग्री, और जीरो डिग्री से 90 डिग्री तक का जो क्वाड्रेंट है वो फर्स्ट क्वाड्रेंट कहलाता है। ये फर्स्ट क्वाड्रेंट है। 90 डिग्री से लेके 180 डिग्री तक का जो पार्ट होता है वह सेकंड क्वाड्रेंट कहलाता है, और 180 डिग्री से 270 डिग्री तक का जो पार्ट होता है वह थर्ड क्वाड्रेंट कहलाता है, और 270 डिग्री से ये हो गया 360 डिग्री, 360 डिग्री तक का पार्ट होता है वह फोर्थ क्वाड्रेंट कहलाता है। तो हम 0 से 360 तक के वैल्यू को, 0 टू 360 तक के वैल्यू को इस तरह से फोर क्वाड्रेंट में हम डिवाइड करके रखते हैं। इसके बाद देखो इसके जो फोर क्वाड्रेंट होते हैं, इसमें जो फर्स्ट क्वाड्रेंट होते हैं इसमें ऑल पॉजिटिव, मतलब ऑल ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज क्या होते हैं यहाँ पर पॉजिटिव होते हैं। All trigonometrical ratios mean sine to cosec, sine to cosec all trigonometrical ratios are plus in first quadrant, मतलब फर्स्ट क्वाड्रेंट में कोई माइनस नहीं होगा। ओके, And now in second quadrant 90 to 180 degree sine and cosec, sine and cosec, sine और कोसेक तो उसका साथी है क्योंकि साइन का रेसिप्रोकल ही कोसेक होता है, तो साइन और कोसेक प्लस होते हैं। इस क्वाड्रेंट में साइन और कोसेक प्लस होंगे और बाकी के सब क्या होंगे, माइनस होंगे। थर्ड क्वाड्रेंट में क्या होता है, टेन, थर्ड क्वाड्रेंट में टेन और काट, टेन और काट यहाँ पर प्लस होते हैं, बाकी माइनस होते हैं। और फोर्थ क्वाड्रेंट में क्या होता है, यहाँ पर कास और सेक, कास और सेक पॉजिटिव होते हैं, बाकी सब के सब निगेटिव होते हैं। ये हो गया। दैट मीन्स यदि इसको मैं एक स्लोगन के फॉर्म में लिख दूं तो ये रूल को मैं ऐसा लिख सकता हूं। देखो यहाँ पर मैं रूल्स को स्लोगन के फॉर्म में लिख रहा हूं, जिसमें सबसे पहले फर्स्ट रूल को मैंने लिख दिया all sine tan cos plus, all sine tan cos plus, others are minus, others are minus. ये एक स्लोगन की तरह लिख दिया मैंने, all sine tan cos plus others are minus. और उसको याद कैसे रखेंगे, जो फर्स्ट नंबर में आया है ये फर्स्ट नंबर में आल, सेकेंड नंबर में साइन, थर्ड नंबर में टेन और फोर्थ नंबर में cos are plus, others are minus. माने इनको छोड़ के जो रहेगा वो सब माइनस रहेगा। This is the first rule, इसको आपको याद रखना है, all sine tan cos plus others are minus. And second, second quadrant में देखो, second quadrant, sorry second quadrant नहीं, rule number two, rule number two में, रूल नंबर टू बताता है कि in the case of, in the case, in the case of 90 and 270, in the case of 90 degree and 270 degree, 90 degree और 270 डिग्री के केस में क्या होता है, साइन जो होता है वह कास में और कास साइन में, उसी तरह से टेन काट में और काट टेन में और सेक कोसेक में एंड कोसेक सेक में कन्वर्ट। उल्टा एरो लगाया हूं मैं, मैंने समझ जाओ, मतलब in the case of 90 degree and 270 degree, जब हम 90 डिग्री और 270 डिग्री वाले फार्मूला पर बात करेंगे, केस का मतलब वही है कि जिस फार्मूला पर हम 90 और 270 डिग्री के बारे में बात करेंगे वो दोनों जगह इस तरह से चेंज होगा, साइन कास में बदलेगा और कास साइन में, टेन कॉट में, कॉट टेन में, सेक कोसेक में और कोसेक सेक में। ये आपको याद रखना है। मतलब अभी मैं प्रैक्टिस कराऊंगा तो आपको समझ में आ जाएगा ये मैं क्या बता रहा हूँ। इसके बाद देखो थर्ड रूल, थर्ड रूल कहता है in the case of, In the case of 180 degree, 180 degree and 360 degree there will be no change, no change. मतलब 180 डिग्री और 360 डिग्री का केस होगा, मतलब जहां पर हम 180 डिग्री की बात करेंगे, जहां पर हम 180 डिग्री की बात करेंगे और जहां पर हम 360 डिग्री की बात करेंगे, ये दोनों पोजीशन में नो चेंज, यहाँ पर हम कोई चेंज नहीं करेंगे। दैट मीन साइन साइन रहेगा, कास कास रहेगा, टेन टेन रहेगा, जो जैसा है वैसी रहेगा, नो चेंज, ये रूल होगा। And fourth rule is all negative angle are in fourth quadrant, all negative angles are in fourth quadrant. मतलब जितने भी निगेटिव एंगल होंगे, निगेटिव एंगल का मतलब उसके वैल्यू से मतलब नहीं है। जैसे कहीं पर लिखा हुआ है साइन माइनस फोर हंड्रेड डिग्री, तो वैल्यू को नहीं देखना है, यदि वो माइनस है तो वो रिजर्व है कहाँ, फोर्थ क्वाड्रेंट में। मतलब all negative angles are in fourth quadrant. यदि कोई भी एंगल निगेटिव है, यदि किसी भी एंगल का जो वैल्यू है वो निगेटिव में है, तो आपको उसको खोजना नहीं है, वो फोर्थ क्वाड्रेंट में है। तो ये रूल्स आपको याद रखना है। एक बार रूल को मैं रिपीट करता हूँ और उसके बाद हम प्रैक्टिस करेंगे। अब हम लोगों को 54 फार्मूला याद हो चुका है। अब हम सबको इंक्लूडिंग मी, मुझे भी 54 एनी टाइम याद नहीं रहता, पॉसिबल ही नहीं है। इन्हीं के बेस पर मैं उसको क्रिएट कर लेता हूं और वही क्रिएट करना मैं भी आपको सिखाऊंगा कि कैसे हम 54 को इमीडिएट क्रिएट कर लेंगे। तो ये रूल्स पहले आपको ध्यान में रखना है, इसका लर्न करना है, फिर हम उसको करेंगे। चलिए अब हम यहाँ पर देखना शुरू करें। मान लो कुछ छोटे-छोटे एग्जाम्पल मैं आपको बताते जा रहा हूँ। सपोज मेरे को कोई पूछा कि सर आप साइन 90 प्लस थीटा बता दो। सपोज 90 प्लस थीटा का वैल्यू आप बता दो, छोटे-छोटे एग्जाम्पल मैं आपको पहले दे रहा हूँ। इसके बाद आप पूरे 50 फार्मूला को प्रैक्टिस के लिए लिख लेना। तो मैं सोचना कैसे शुरू करूंगा, देखो सबसे पहले मैं देखूंगा कि 90 प्लस थीटा किस क्वाड्रेंट में है, ये किस क्वाड्रेंट में है, ये हमको सबसे पहले सर्च करना है, सोचना है। तो क्वाड्रेंट हमारे ब्रेन में रहना चाहिए कि भाई 90 यहाँ तक है, ये 90 है और 90 प्लस थीटा मतलब आगे जाऊंगा मैं, तो 90 प्लस थीटा मतलब 90 से ज़्यादा, that means in second quadrant, ये सेकंड में आ जाऊंगा। और सेकंड में देखो साइन क्या है, प्लस है। तो यहाँ तो ये डिसाइड हो गया कि सेकंड क्वाड्रेंट में जो साइन आएगा वो प्लस आएगा, तो प्लस को लिखने का जरूरत नहीं है, माइनस आएगा तो लिखेंगे, प्लस को लिखना नहीं है। अब हम देखें कि ये कौन सा केस है, ये 90 वाला केस है, ये कौन सा केस है ये देखना है अपने को। तो भाई ये 90 वाला केस है, 90 प्लस थीटा है, और अभी मैंने आपको रूल में बताया है कि 90 के केस में साइन क्या बन जाता है, कॉस बन जाता है। तो सीधी सी बात है, ये क्या बन जाएगा, कॉस थीटा बन जाएगा, ये कॉस थीटा बन जाएगा। देखो कितना आसान काम है, बहुत आसान काम है, बहुत ही आसान काम है। कुछ एग्जाम्पल और लेते हैं अपन, ठीक है। जैसे मान लो मेरे को लेना है कॉस 180 प्लस थीटा लेना है, कॉस 180 प्लस थीटा, तो 180 प्लस थीटा कौन से क्वाड्रेंट में आएगा, 180 प्लस थीटा माने 180 से आगे। अभी मैं, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, बाकी ब्रेन में रहना चाहिए आपको। 180 प्लस थीटा माने आगे, मतलब थर्ड क्वाड्रेंट, ये थर्ड क्वाड्रेंट में है और थर्ड क्वाड्रेंट में 10 प्लस होता है, आल साइन 10, तो थर्ड में 10 प्लस होता है। लेकिन यहाँ पर कौन सा केस है, यहाँ पर कास है, कास है। लेफ्ट हैंड साइड को देखना है आपको, कई बार स्टूडेंट कंफ्यूज होकर राइट हैंड साइड को देखने लगते हैं साइन लगाते समय, लेफ्ट हैंड साइड को देख के काम करना है जिसका वैल्यू, तो कास है और थर्ड क्वाड्रेंट में 10 प्लस होता है, तो नेचुरली क्या हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस हो गया। और आपको मालूम है कि 180 में नो चेंज, अभी मैं बताया कि 180 में नो चेंज, तो नो चेंज मतलब कास का कास रहेगा, तो माइनस कास थीटा हो जाएगा। इस तरह से सपोज मैं निकालना चाहूँ टेन, सपोज मैं निकालना चाहूँ टेन 180 माइनस थीटा, तो टेन 180 माइनस थीटा देखो सेकंड क्वाड्रेंट में हो गया और सेकंड में साइन प्लस होता है तो माइनस हो जाएगा, 180 में नो चेंज तो माइनस टेन थीटा हो जाएगा। इस तरह से आप देखो, बस सोचो और आपके सामने आंसर हाजिर है। मैं मान लो यहाँ पर लिखता हूँ sine 270 plus theta, sine 270 plus theta, तो 270 प्लस थीटा मतलब फोर्थ क्वाड्रेंट में है, 270 से आगे मीन्स फोर्थ क्वाड्रेंट में है। फोर्थ क्वाड्रेंट में साइन माइनस होगा क्योंकि फोर्थ क्वाड्रेंट में ओनली कास प्लस है, रूल तो भाई याद रखना पड़ेगा। तो वहां पर फिर ये माइनस हो गया और हमको मालूम है कि 270 के केस में चेंज हो जाता है, 90 और 270 में चेंज होता है। आप रूल ऑफ टेली कर लेना तो हो जाएगा minus sine theta, sorry cos change होता है तो माइनस कास थीटा। इस प्रकार से कुछ भी सोचो विद इन ए सेकंड आपके पास उसका आंसर है। अब मैं कुछ माइनस एंगल के बता देता हूं। जैसे मान लो हमको जानना है साइन माइनस थीटा, मान लो हमको साइन माइनस थीटा का वैल्यू जानना है, तो साइन माइनस थीटा का वैल्यू कितना हो जाएगा। देखो मैं भी आपको बताया कि all negative angle are in fourth quadrant, all negative angles are in fourth quadrant, मतलब हर निगेटिव एंगल को फोर्थ क्वाड्रेंट में लेना है। तो नेचुरली यहाँ पर माइनस थीटा फोर्थ क्वाड्रेंट में होगा और फोर्थ में कास प्लस होता है, अदर्स आर माइनस, तो हो जाएगा माइनस साइन थीटा। लेकिन यहीं पर यदि मैं कास माइनस थीटा निकालूं तो कास वहां प्लस होता है, तो क्या हो जाएगा कास थीटा। और इसमें चेंज तो होना नहीं है, ये कोई केस नहीं है, ना 90 का केस है, ना 180 का केस है, ना 360 का केस है, ठीक है। ये होता है। मैं कुछ 360 वाले एग्जांपल बता दूं आपको। जैसे मान लो मेरे को निकालना है साइन 360 प्लस थीटा, तो 360 को ध्यान रखना, 360 हम यहाँ चले आते हैं यहाँ पर, और 360 से आगे हम जाएंगे तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में ही जाएंगे, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट है, और फर्स्ट क्वाड्रेंट में क्या होता है, साइन प्लस होता है। फर्स्ट क्वाड्रेंट में सब प्लस होते हैं, तो यहाँ प्लस होगा, और 360 में no change. In the case of 180 and 360 no change, तो नो चेंज मतलब साइन रहेगा। इस प्रकार से क्या होएगा, साइन थीटा। इतने एग्जाम्पल से मैं समझता हूँ आप समझ गए होंगे कि रूल कैसे अप्लाई करना है। लेकिन आपको मैं एक वर्क दे रहा हूँ, यदि आप पर इस इस पर आप अच्छा कमांड करना चाहते हैं तो एक काम करना, आप पूरे 54 फार्मूला को लेफ्ट साइड में लिख लेना, 90 वाले 12, 180 वाले 12, फिर वन टू सेवेंटी वाले 12, 360 वाले 12 और 6 माइनस वाले, सबको एक साइड लिख लो, और राइट साइड को आप सिर्फ सोच सोच के लिखो, जैसे मैं यहाँ पर प्रैक्टिस करा रहा हूँ। और यदि एक बार आपने 54 को सही लिख लिया फॉर एवर, पूरे लाइफ टाइम के लिए आपका तैयार हो गया, तो सिर्फ इतने रूल्स तैयार करके, आप सिर्फ इतने रूल्स तैयार करके ये 54 फार्मूला कभी भी बता सकते हैं। और physics में ठिकाना नहीं कब क्या इसका हमको ज़रूरत पड़ जाए, अचानक इसका ज़रूरत पड़ जाता है, अचानक इसका ज़रूरत पड़ जाता है न्यूमेरिकल्स बनाते समय, और इस तरह से हम उसके वैल्यूज फाइंड कर सकते हैं। ओके, अब मैं बता दूं इसके कुछ Application. Application मतलब इसका यूज, इसका यूज बता दूं कि इसका हम कैसे यूज करेंगे। यह तो केवल फार्मूला हो गया। अब हम देखते हैं इसके Application. Application में जैसे फॉर एग्जांपल मान लो मेरे पास कहीं पर साइन 120 डिग्री है। अभी मैं आपको बताया कि 90 डिग्री से ज़्यादा मैं लर्न करने के लिए सजेस्ट नहीं करता। अभी आपको बोला मैं कि 90 डिग्री से ज़्यादा लर्न मत करो, 90 के बाद का निकालना सीखो। तो इसको हम मान लो साइन 120 डिग्री मेरे को नहीं मालूम, मेरे को भी नहीं मालूम कि भाई साइन 120 डिग्री कितना होता है, तो फटाफट मैं 54 फार्मूला के हेल्प से निकाल सकता हूँ। कैसे? इसको आप लिख लो साइन 90 प्लस 30, ये लिख लो, क्योंकि 90 प्लस 30 ब्रेक होगा। अच्छा, इसमें वही एंगल निकाल सकते हो आप जहां पर ये जो थीटा क्रिएट करोगे, ये जो थीटा क्रिएट करोगे वह या तो 0 हो या 30 हो या 45 हो या 90, 60 या 90 हो। क्यों? क्योंकि हम उसी का वैल्यू जानते हैं। अब आप बोलोगे कि सर साइन 35 डिग्री का वैल्यू आप बता दो, तो वहां पर प्रॉब्लम होगा। क्यों? क्योंकि वहां पर जब हम उसको ब्रेक करेंगे तो उसका वैल्यू हमको नहीं पता। तो उसको कैसे देखते हैं? उसको साइन और कास टेबल से देखते हैं, जिसकी ज़्यादा जरूरत हमको नहीं पड़ता, उसके लिए फिर एग्जाम में टेबल देना पड़ता है।
वो छोड़ो, अलग मैटर है। तो sine 90 plus thirty, sine 90 plus thirty हम इसको लिखेंगे। अब इसको ब्रेक करेंगे क्या 54 फार्मूला से। ये 90 प्लस 30 मतलब कौन सा क्वाड्रेंट है, ये सेकंड क्वाड्रेंट है, 90 से आगे। तो सेकंड क्वाड्रेंट में साइन प्लस होता है तो ये तो प्लस हो जाएगा, और 90 के केस में कास हो जाता है तो कास 30 हो जाएगा ये इस तरह से। और कास 30 का वैल्यू अपने को पता है अंडर रूट थ्री बाई टू। इस तरह से साइन 120 डिग्री कितना हो जाएगा, रूट थ्री बाई टू हो जाएगा। देखो अभी हमको लग रहा था कि पता नहीं इसका वैल्यू कितना होगा, अभी बता दिया उसका वैल्यू। कुछ एग्जाम्पल और देखते हैं। सपोज मेरे को बताना है cos 150 degree, cos 150 degree का वैल्यू मेरे को बताना है। अब इसको मेरे को निकालना है कि 150 डिग्री कितना होगा। इसको ब्रेक करूंगा तो इसको लिख सकते हैं cos 180 degree minus thirty degree, minus thirty degree, 180 minus thirty. अब देखो 180 माइनस थर्टी, 180 माइनस थर्टी, 180 माइनस थर्टी मतलब 180 से ऊपर आएंगे, पीछे आएंगे, तो 180 से पीछे आएंगे तो सेकंड क्वाड्रेंट में आएंगे। तो सेकंड क्वाड्रेंट में कास क्या होता है, माइनस होता है। सेकंड क्वाड्रेंट में कास माइनस होता है और 180 के केस में नो चेंज, तो माइनस कास 30 डिग्री होगा और that equal to minus root three by two हो जाएगा, ये minus under root three by two इस तरह से हो जाएगा। अब यहाँ पर मैं कुछ एग्जाम्पल आपको देता हूँ जो 360 डिग्री से ज़्यादा एंगल का है। मान लो हमको 360 से ज़्यादा एंगल का फाइंड करना है। सपोज मेरे को साइन 405 डिग्री का वैल्यू फाइंड करना है, 405 डिग्री का, मान लो साइन 405 डिग्री का वैल्यू फाइंड करना है, ये 360 से ज़्यादा है। कैसे करूँगा, इसको 360 में ब्रेक करूँगा तो इसको मैं लिख सकता हूँ क्या, sine 360 plus 45, sine 360 plus 45 लिख सकता हूँ मैं इसको। 360 में 48 करूँगा तो 400 होगा और 4 ये हो जाएगा, ठीक है। अब इसको मैं 54 फार्मूला यूज़ करूंगा। देखो 54 फार्मूला कितना ज़्यादा एप्लीकेबल है। तो यहाँ पर साइन 360 डिग्री का वैल्यू मुझे यदि यूज़ करना है तो क्या करूँगा, अब 54 फार्मूला, तो 360 प्लस थीटा मतलब फर्स्ट क्वाड्रेंट, फर्स्ट क्वाड्रेंट में साइन प्लस होता है, 360 में नो चेंज, तो कितना हो जाएगा ये, ये हो जाएगा साइन 45 डिग्री और sine 45 degree equal to one upon under root of two हो जाएगा, ये इसका आंसर हो जाएगा। इस तरह से हम इसका प्रैक्टिस कर सकते हैं, ये वैल्यूज आप फाइंड कर सकते हो, ठीक है। तो physics में इतना जानना सफिशियंट है, मोर देन सफिशियंट है। आप यदि इतना आपको निकालना आता है तो कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ओके। तो ये है आपको किस तरह से हम एंगल को फाइंड करेंगे। अब मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बता दूं, वो है एंगल को चेंज करना, ठीक है। Degree to radian and radian to degree, ये physics में बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ता है। तो डिग्री टू रेडियन यहाँ पर सबसे पहले मैं बता देता हूँ, degree to radian, देखिए मेरे बेसिक मैथमेटिकल टूल्स के यदि पूरे mathematics के सभी पार्ट को आप यदि पढ़ लेते हो, जितना मैं फाइव mathematics की बात कर रहा हूँ, यदि पूरे फाइव mathematics को आप एक बार बहुत अच्छे से तैयार कर लेते हो, मेरा चैलेंज है कि आपको इलेवन ट्वेल्थ NEET IIT कहीं पर भी physics के मैथमेटिकल पोर्शन में प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन आपको ईमानदारी से उसको तैयार करना पड़ेगा, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। ईमानदारी से आपको उसको प्रिपेयर करना पड़ेगा। तो ये देखो degree to radian, degree to radian मतलब यदि हम एंगल को डिग्री से रेडियन में चेंज करें, डिग्री से रेडियन में चेंज करें तो कैसे चेंज करते हैं। देखो सपोज इसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर रूल मैं लिखा देता हूँ। सपोज 30 डिग्री को मेरे को चेंज करना है रेडियन में, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, 30 degree into pi by one eighty, हम इसमें पाई बाई वन एट्टी को मल्टीप्लाई करते हैं। पाई बाई वन एट्टी को मल्टीप्लाई करने से क्या होता है, डिग्री रेडियन में चेंज हो जाता है पाई बाई वन एट्टी मल्टीप्लाई करने से, ये ध्यान रखना, ठीक है। To convert degree into radian multiply by pi by one eighty. अब इसको हम सिंप्लीफाई कर लें, सिंप्लीफाई करेंगे तो देखो ये सिक्स टाइम में कैंसिल आउट हो जाएगा, तो दैट इक्वल टू हो जाएगा पाई बाई सिक्स। अब ये रेडियन हो गया, ये रेडियन हो गया, या तो ऊपर में ऐसा सी पावर जैसे लिख देते हैं जो जरूरी नहीं होता, ऐसा चेंज करते हैं, ठीक है। सपोज अपने को कहीं पर और मान लो अपने को 120 डिग्री को 120 डिग्री को रेडियन में चेंज करना है तो कैसे करेंगे अपन, बस वही काम करेंगे, 120 ट्वेंटी into pi by one eighty, ये हो जाएगा। दैट इक्वल इसको सॉल्व करें तो ये जीरो जीरो कैंसिल हो जाएगा और सिक्स टू जा और सिक्स थ्री जा टू पाई बाई थ्री, ये two pi by three radian हो जाएगा। क्लियर, इस तरह से ये चेंज होता है। तो ये हो गया डिग्री टू रेडियन। अब मैं आपको बता दूं इसका उल्टा वो है radian to degree, radian to degree. अब रेडियन को डिग्री में चेंज करना है तो इसका जस्ट अपोजिट वर्क है। जब अपने को रेडियन को डिग्री में चेंज करना हो इसका जस्ट अपोजिट वर्क है। जैसे कहीं पर लिखा है पाई बाई थ्री रेडियन, अब पाई बाई थ्री रेडियन को मेरे को डिग्री में चेंज करना है तो पाई बाई थ्री रेडियन को जब डिग्री में चेंज करना होगा तो हो जाएगा पाई बाई थ्री और इंटू, इसमें उल्टा काम करते हैं, इसमें क्या करते हैं वन एट्टी बाई पाई हम मल्टीप्लाई करते हैं। One eighty by pi pi multiply करने से, one eighty by pi multiply करने से क्या होता है, वह किस में हो जाता है, रेडियन से डिग्री में चेंज हो जाता है। यहाँ पाई पाई कैंसिल आउट होगा और पाई पाई कैंसिल आपके थ्री सिक्स जा, मतलब कितना हो जाएगा ये सिक्सटी डिग्री, ये इसका आंसर हो जाएगा इस तरह से। तो बस ये चीज़ ध्यान में रखना कि डिग्री से रेडियन में चेंज करने के लिए पाई बाई 180 और रेडियन से डिग्री में 180 बाई पाई। यहाँ पर ये बात को आपको ध्यान करना है नोट करके कि कहीं पर भी आपको यदि डायरेक्ट लिखना है तो एक्चुअल में क्या होता है, pi radian equal to, pi radian का जो वैल्यू होता है, पाई रेडियन का वैल्यू 180 डिग्री होता है। कहीं पर भी पाई रेडियन लिखा हो तो 180 डिग्री होता है। That means pi by two radian. एक एक चीज मैं आपको सोच सोच के बता रहा हूं कि कहाँ कहाँ पर physics में क्या यूज होगा, सब मुझे पता है कि ये सब कहाँ यूज होंगे। तो पाई रेडियन को 180 डिग्री लिखेंगे और पाई बाई टू रेडियन को 90 डिग्री लिखेंगे, ठीक है। Pi radian is 180 degree और pi by two radian is 90 degree. तो ये कन्वर्सन है degree to radian and radian to degree, हम किस तरह से इसको कन्वर्ट करेंगे। ओके, अब यहाँ पर Trigonometry में सबसे इंपॉर्टेंट बात होता है फार्मूला। तो कुछ फार्मूला ऐसा है जिसको आपको लर्न करना होगा, आप धीरे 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 उसको लर्न करते रहेंगे। जो mathematics के स्टूडेंट हैं, जो maths स्ट्रीम के हैं, वो तो लर्न कर लें, उनको Trigonometry maths में भी काम आएगा या वहाँ लर्न किया होगा तो यहाँ पर काम आएगा। लेकिन जितने स्टूडेंट्स NEET का प्रिपरेशन कर रहे हैं या बायोलॉजी के स्टूडेंट्स हैं, वो स्टूडेंट तो इसको धीरे धीरे one by one one by one, उसको बर्डन मत बनाइए, प्रेशर मत बनाइए और लर्न करते जाइए। ये मैं पूरे फार्मूला का कलेक्शन यहाँ पर आपको दे रहा हूँ। देखो, सबसे पहले एडिशन फार्मूला, सबसे पहले एडिशन फार्मूला, एडिशन फार्मूला ये जो मैं आपको लिस्ट दे रहा हूँ, इसका प्रॉपर नोट्स बना लो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो और इसको आप अपने नोट्स में प्रॉपर लिख लो। एक बार मैं हर बार आपको याद दिला रहा हूँ कि बेसिक मैथमेटिकल टूल्स के आप एक सेपरेट नोट्स बना लीजिए। बेसिक मैथमेटिकल टूल्स का एक प्रॉपर आप नोट्स बना लो और उसको तो आप अपना ब्रह्मास्त्र बना लो। physics का ब्रह्मास्त्र है वो, कि जब भी आपको ज़रूरत पड़े एक बार मैथमेटिकल टूल्स को आप रिवाइज कर ही लो। आप देखो उसका क्या इफेक्ट आता है, कैसे आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता है physics में। आपको सिर्फ ये काम आपको करके देखो, मुझे बहुत लॉन्ग टीचिंग एक्सपीरियंस है, इतने साल से बच्चों को पढ़ा रहा हूँ। physics स्ट्रांग करने का सबसे पहला स्टेप है बेसिक मैथमेटिकल टूल्स पर कमांड करना, वहीं से स्टार्ट होता है वो। ये फार्मूला आप लर्न कर लो। देखो कुछ फार्मूले मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ, वैसे फार्मूला में एक्सप्लेनेशन की जरूरत नहीं है। Sine A plus B equal to होता है sine A cos B plus cos A sine B, इसका यूज होगा आपको कहीं पर भी। इस तरह से कास ए प्लस बी, ये tan A plus B, sine two A का फार्मूला बहुत ज़्यादा यूज होता है, two sine A cos A, इसका बहुत ज़्यादा यूज होता है। इसी को यदि मैं साइन ए लिख दूं, यदि इस फार्मूला को मैं साइन ए लिख दूं तो इसमें होता क्या है, मैंने इस एंगल को हाफ कर दिया, टू ए को हाफ कर दिया, तो इधर के एंगल भी हाफ हो जाएंगे और ये हो जाएगा two sine A by two और into cos A by two. इस तरह से two sine A by two cos A by two हो जाएगा। ऐसे ही देखो कास टू ए का formula, cos two A equal to cos square A minus sine square A होता है, जिसको one minus two sine square A भी लिख सकते हैं या two cos square A minus one लिख सकते हैं, और टेन टू ए का। तो ये एडिशन फार्मूला आपको लर्न कर लेना है, ये ऐड करने वाले फार्मूला है। सिमिलरली ये सब्ट्रैक्शन वाले फार्मूला है, देखो ये डिफरेंस फार्मूला भी अपन कहते हैं, साइन ए माइनस बी का formula, cos A minus B का formula, tan A minus B का फार्मूला। ये सब्ट्रैक्शन फार्मूला या डिफरेंस फार्मूला भी आप लर्न कर लोगे। इनके स्क्रीनशॉट लेके आप नोट्स बना लो, या आप यहाँ पर से नहीं कर पाते नोट्स तो हमारे application पर बीएमटी नोट्स है, बेसिक मैथमेटिकल टूल्स का नोट्स फ्री में अवेलेबल है, आपको उसके लिए कोई चार्ज पेड नहीं करना है। हमारा application है origin the learners hub, origin the learners hub. ये आप प्ले स्टोर में जाके आप हमारा application डाउनलोड कर लीजिए और उसके बाद आपको वहाँ पर स्टडी मटेरियल सेक्शन में पूरे बेसिक मैथमेटिकल टूल्स के साथ साथ आपको इलेवन ट्वेल्थ का पूरा इंग्लिश मीडियम का नोट्स, पूरे physics का नोट्स मिलेगा। तो वहाँ पर कंप्लीट नोट्स अवेलेबल है, उस नोट्स से आप पढ़ाई कर सकते हो पूरा। उस नोट्स को पढ़ के आप हंड्रेड मार्क्स ला सकते हो अपने बोर्ड एग्जाम में। प्लस कॉम्पिटिटिव के लिए भी कंटेंट्स है जो हमने आपको फ्री में प्रोवाइड कराया हुआ है, application पर अवेलेबल है। Next formula transformation formula. Transformation formula मतलब क्या है, साइन ए प्लस बी और साइन ए माइनस बी को ऐड कर देते हैं तो two sine A cos B आता है। वैसे cos A minus B, cos A minus B को माइनस कर देते हैं तो ये आता है साइन, और इसको दोनों को माइनस करें तो ये फार्मूला भी देखो, फार्मूला देख के थोड़ा बायो के स्टूडेंट्स को परेशानी होती है, अरे बाप रे इतना फार्मूला लर्न करना पड़ेगा, लेकिन ऐसा नहीं, आपको सिंगल डे में नहीं करना है, आप धीरे धीरे, इसीलिए बार बार बोल रहा हूँ कि आप इसका नोट्स बनाओ और बीच बीच में बीच बीच में उसको आप देखते रहो, तो एक दिन आपको अपने आप लर्न हो जाएगा। ओके, तो ये फार्मूला आप लर्न कर लोगे। इस फार्मूला को लर्न करने के बाद देखो ये है C D formula. C D formula means C और डी के बीच में जो रिलेशन होता है वो सी डी फार्मूला होता है। ये अब sine C plus sine D, यह एकमात्र ऐसा फार्मूला है जो प्लस को इनटू में चेंज करता है। तो sine C plus sine D equal to two sine C plus D by two cos C minus D by two, cos C plus cos D equal to two cos C plus D by two into cos C minus D by two, sine C minus sine D equal to two cos C plus D by two sine C minus D by two. ये पूरे फार्मूले भी आपको लर्न कर लेना है। बाकी आपको क्वेश्चन का प्रैक्टिस का इसमें ज़रूरत नहीं है, क्वेश्चन प्रैक्टिस का ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपके पास यदि फार्मूला लर्न है, फार्मूला आपको याद है, तो physics में जहाँ पर इसका ज़रूरत पड़ेगा वहाँ पर क्या है आप उसको डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हो। और उसके बाद फिर तो आगे मैं बताऊंगा कहाँ पर कौन सा फार्मूला, आप एक बार उसको लर्न करो फिर वो सब हो जाएगा। तो Trigonometry में इतना चीज़ आपको ध्यान में रखना है। Trigonometry कल कंप्लीट करने के बाद अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा वेक्टर एनालिसिस। वेक्टर एनालिसिस हमारा अगला टॉपिक है। देखिए मैं आप लोग को स्टार्टिंग से बोल रहा हूँ, कि वेक्टर और Calculus ये physics में यूज होने वाला सबसे इंपॉर्टेंट mathematics है। इंपॉर्टेंट के साथ साथ ये आपके लिए नया भी है। तो आपको मालूम है कि वेक्टर और Calculus आप नाइन टेंथ में नहीं पढ़े होते, इसलिए मैं बिल्कुल जीरो लेवल से, बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करता हूँ वेक्टर को और आपको एक एक चीज़ को बताता हूँ कि physics में आप वेक्टर किस तरह से यूज़ करोगे। ओके, वेक्टर बिना कुछ काम ही नहीं चलता, इसलिए टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये बात बता दूं कि बहुत ध्यान से आपको वेक्टर को समझना है और प्रॉपर नोट्स बनाना है। ओके, चलिए, तो वेक्टर एनालिसिस है क्या? सबसे पहले हम देखें फिजिकल क्वांटिटीज। हम बेसिक से स्टार्ट करें तो पहले हम देखें फिजिकल क्वांटिटीज। ठीक है, what is physical quantity? Physical quantity क्या है? तो नेचुरली फिजिकल क्वांटिटी का मतलब होता है physics को समझने के लिए जो हम क्वांटिटी यूज करते हैं, जो वेरिएबल्स यूज करते हैं, like distance, displacement, velocity, force, acceleration, impulse, momentum are physical quantities. तो physics की अपनी एक टर्मिनोलॉजी होती है। physics को समझने के लिए जो टेक्निकल वर्ड्स होते हैं वो सब क्या कहलाते हैं? फिजिकल क्वांटिटीज कहलाते हैं। तो ये जितने भी फिजिकल क्वांटिटीज हैं, ये फिजिकल क्वांटिटीज थ्री टाइप्स के हो सकते हैं। First type of physical quantities are scalar quantities. Scalar quantities, कुछ फिजिकल क्वांटिटीज स्केलर होते हैं, some are vector quantities and tensor quantities. तो थ्री टाइप के फिजिकल क्वांटिटीज होते हैं, स्केलर, वेक्टर एंड टेंसर। तो फिर ये होते क्या हैं? स्केलर क्वांटिटीज क्या होते हैं? तो स्केलर क्वांटिटीज देखो, किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को मेजरमेंट करने के लिए मैग्नीट्यूड मस्ट कंपलसरी होता है। Magnitude means quantity, magnitude means quantity. देखो physics ऐसे किसी चीज का स्टडी नहीं करता जिसकी हम क्वांटिटी कैलकुलेट ना कर सकें, हाउ मच का आंसर हमको मिलना चाहिए। तो फिजिकल क्वांटिटीज को मेजरमेंट करने के लिए मैग्नीट्यूड तो कंपलसरी है। तो ऐसा फिजिकल क्वांटिटीज जिसमें ओनली मैग्नीट्यूड, ओनली मैग्नीट्यूड यूज होता है, वो क्या कहलाता है? स्केलर क्वांटिटीज कहलाता है। Only magnitude. For example mass, suppose हम बोले मास, मास हमको बताने के लिए सिर्फ क्या चाहिए? मैग्नीट्यूड चाहिए। डिस्टेंस, डिस्टेंस, ये बहुत से एग्जाम्पल हैं, आगे तो अपने पूरा physics में पढ़ना है। ये फिजिकल क्वांटिटीज हैं जिसमें ओनली मैग्नीट्यूड चाहिए, ठीक है। सपोज हम मार्केट में गए हैं और मार्केट में हमको कोई ऑब्जेक्ट परचेस करना है, सपोज मुझे शुगर परचेस करना है, मुझे शक्कर खरीदना है, और मैंने यदि शॉप में जाके बोला कि फाइव के जी शुगर दे दो, तो here five is its magnitude, five उसका मैग्नीट्यूड है, वो मेरे को फाइव के जी शुगर देगा। लेकिन ऐसे फिजिकल क्वांटिटीज जिसको हमको रिप्रेजेंट करने के लिए मैग्नीट्यूड के साथ साथ मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्शन आल्सो, यदि किसी फिजिकल क्वांटिटीज को रिप्रेजेंट करने के लिए हमको मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन का भी जरूरत पड़े, that type are physical quantities are called vector quantities. यदि हमको मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन भी मस्ट कंपलसरी हो कि भाई बिना डायरेक्शन के हम उसको नहीं बता सकते, that type of physical quantities are called vector quantities. For example, for example force, displacement and so on, बहुत से क्वांटिटीज हैं। अब सपोज मेरे को फोर्स को रिप्रेजेंट करना है, if ten newton force applied on a object, suppose हमने किसी ऑब्जेक्ट पर टेन न्यूटन का फोर्स अप्लाई किया, तो here ten is its magnitude but in which direction. फिर हमारे पास एक और क्वेश्चन आता है, भाई मैं फोर्स तो लगाऊंगा लेकिन किधर लगाऊं, ठीक है। सपोज मुझे किसी ऑब्जेक्ट को पुश करना है, पुल करना है, तो उसका डायरेक्शन तो होगा कि किस डायरेक्शन पर मेरे को उसको मूव करना है, उसी डायरेक्शन पर मैं फोर्स लगाऊंगा, कहीं भी तो लगा नहीं दूंगा। तो फोर्स को रिप्रेजेंट करने के लिए मैग्नीट्यूड के साथ साथ क्या चाहिए, डायरेक्शन भी चाहिए। तो मैग्नीट्यूड के साथ साथ जब डायरेक्शन भी चाहिए तब हम उसको क्या कहते हैं, वेक्टर क्वांटिटीज कहते हैं, like displacement, acceleration, clear, momentum, बहुत से फिजिकल क्वांटिटीज हैं जो और डायरेक्शन जरूरी होता है। तो ये हो गया वेक्टर क्वांटिटीज। टेंसर, मेरे ख्याल से आप एक नई बात सुन रहे होंगे, टेंसर क्वांटिटी। कई बार मैंने स्टूडेंट्स को देखा है तो मुझे पूछते हैं कि सर टेंसर, ये तो हम पहली बार सुन रहे हैं, टेंसर क्वांटिटी क्या है? तो टेंसर क्वांटिटी एक ऐसा फिजिकल क्वांटिटीज है जो ना तो कंप्लीटली वेक्टर है ना कंप्लीटली स्केलर है। क्लियर, ना तो नाइदर वेक्टर नार स्केलर। तो फिर कैसा कंडीशन हुआ ये? मतलब कुछ सिचुएशन पर ये वेक्टर की तरह भी बिहेव करता है और कुछ सिचुएशन पर यह स्केलर की तरह भी बिहेव करता है। ऐसे कुछ लिमिटेड फिजिकल क्वांटिटीज ही हैं जहां पर इनका बिहेवियर सर्टेन नहीं होता, निश्चित नहीं होता, वो क्या कहलाता है, टेंसर कहलाता है। लाइक एरिया, अब एरिया मेजरमेंट करने के लिए कभी हम उसको वेक्टर की तरह भी रिप्रेजेंट करते हैं और फिर कभी स्केलर की तरह भी रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे एरिया का हम वैल्यू फाइंड करते हैं और निगेटिव में आ गया माइनस थ्री मीटर स्क्वायर, तो minus area never can be negative, area कभी निगेटिव नहीं हो सकता, area never can be negative. कहीं पर बोला कि minus three metre square area है तो वो गलत है, थ्री मीटर स्क्वायर होगा। दैट मीन्स वो वेक्टर नेचर को कहाँ फॉलो कर सकता है, कर रहा है, क्योंकि वेक्टर तो निगेटिव भी हो सकते हैं। लेकिन एरिया फाइंड करने के लिए हमको डायरेक्शन का जरूरत पड़ता है, ये अजीब बात है। इधर मेजरमेंट करने के लिए डायरेक्शन भी चाहिए, लेकिन मैग्नीट्यूड बोलता है कि निगेटिव नहीं हो सकता। तो ये एरिया इस तरह का बिहेवियर शो करता है। तो एरिया क्या होता है, टेंसर क्वांटिटी के कैटेगरी में आता है। हालांकि टेंसर क्वांटिटी को हम यहाँ पर फिर वेक्टर की तरह ले लेते हैं, ठीक है। Current, electric current, electric current जो होता है वो एक्चुअल में स्केलर क्वांटिटी है, हम इसको स्केलर के फॉर्म में यूज करते हैं, ये भी ध्यान रखना। तो हम उसको स्केलर की फॉर्म में यूज करते हैं, क्यों करते हैं? क्योंकि उसमें डायरेक्शन का वेक्टर प्रॉपर्टी को शो नहीं करता, बट करंट शो करने के लिए हम डायरेक्शन शो करते हैं। The direction of current is always positive terminal to negative terminal, ठीक है। The direction of current is always positive to negative, तो in that case direction is defined but current is scalar quantity. Direction होने के बाद भी स्केलर है वो, तो टेंसर क्वांटिटी के कैटेगरी में आता है, यह ध्यान रखना। तो ये हमारे फिजिकल क्वांटिटीज हो गए। अब यहाँ पर सवाल ये है कि मैं इसकी चर्चा क्यों किया है आपसे, वेक्टर एनालिसिस पढ़ाते समय आपको ये क्यों बताया? तो इसको बताने का मेरा मकसद ये है कि हमको इस चैप्टर में, मतलब इस टॉपिक में वेक्टर क्वांटिटीज के बारे में पढ़ना है, इसलिए हमको जानना जरूरी है। अब देखो, वेक्टर क्वांटिटीज को रिप्रेजेंट करने के लिए जब हम वेक्टर क्वांटिटी को रिप्रेजेंट करते हैं तो वेक्टर क्वांटिटी के अपने सिस्टम हैं, अपने रूल्स हैं कि वो कैसे ऐड होंगे, कैसे मल्टीप्लाई होंगे, कैसे उसको हम रिप्रेजेंट करेंगे। अब हमारे पास प्रॉब्लम ये आया कि we have two types of physical quantities, basically scalar and vector. Then अब हम, अब क्या हो गया कि कैसे आपको पता चलेगा कि कौन स्केलर है, ठीक है। तो determine the scalar और vector quantity, its symbol are different. इसके सिंबल को हमने डिफरेंट बनाया कि भाई पहचानेंगे ये वेक्टर है ये स्केलर है। तो हम यहाँ स्टार्ट करते हैं इसके बिल्कुल बेसिक से और देखते हैं रिप्रेजेंटेशन ऑफ वेक्टर। यहाँ पर पॉइंट टू पॉइंट जो मैं आपको कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ, आप बहुत ध्यान से एक एक पॉइंट को समझना, क्योंकि यही सब कुछ है वेक्टर का। टर्मिनोलॉजी पर कमांड नहीं रहेगा तो आप कुछ भी नहीं समझेंगे। Representation of vector, position vector and displacement vector मैं आपको पहले एक्सप्लेन करता हूं। देखो क्या होता है, रिप्रेजेंटेशन ऑफ वेक्टर मतलब क्या हुआ भाई, वेक्टर को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं तब तो पहचानेंगे कि वेक्टर क्वांटिटी है। तो वेक्टर को रिप्रेजेंट करने के लिए हम कुछ स्पेशल सिंबल यूज करते हैं इस तरह से। ये है, एरो लगाएंगे ऊपर में ये, और इसको हम रीड करेंगे वेक्टर ए। तो जब किसी वैल्यू के ऊपर में हम एरो लगाएंगे तो वो वेक्टर ए हो जाएगा, या एरो नहीं लगाएंगे तो ओनली ऊपर में इस तरह से एक लाइन ड्रा कर देंगे, ये भी है इस तरीके से। और हम इसको तीसरे तरीके से भी रिप्रेजेंट करते हैं, जिसको जनरली ज़्यादा यूज़ नहीं करते लेकिन नॉलेज में तो रहना चाहिए, और वो है इसी का बोल्ड लेटर ऐसा। तो थ्री टाइप से हम वेक्टर क्वांटिटीज को रिप्रेजेंट करते हैं। वेक्टर ए इस तीनों में से किसी एक तरीका से रिप्रेजेंट किया जाता है, लेकिन थर्ड टाइप को आप कभी यूज मत करना। मैं बता इसलिए रहा हूं क्योंकि स्टूडेंट के नॉलेज में होना चाहिए भाई, नॉलेज तो हर तरह का होना चाहिए, उसके बाद हम अपनी फैसिलिटी के हिसाब से यूज़ करेंगे। तो थर्ड टाइप को यूज़ नहीं करना है, क्यों? क्योंकि उसमें हमको टाइम टेकन वर्क है, हमको उसको पेंटिंग करते रहना पड़ेगा, बोल्ड बनाना पड़ेगा। दूसरी बात, वो कभी अपने को ऑब्जर्व नहीं हो पाता, टीचर्स देख नहीं पाते कि ऐसा लिखा है। बुक में जरूर मिलता है, बहुत राइटर लोग वेक्टर को ऐसा रिप्रेजेंट करते हैं, कई mathematics और physics के बुक में ऐसा लिखा है, क्योंकि उनके पास टाइपिंग में बोल्ड लेटर का ऑप्शन है, उसको बोल्ड कर देते हैं, हो जाता है। हम लोग इस तरह से ये दोनों में से किसी एक को यूज़ करेंगे, या तो इसको या तो इसको, आपको जो अच्छा लगे, इसको करने का ज़रूरत नहीं है, सिर्फ नॉलेज में रखो। तो वेक्टर को इस तरह से अपन रिप्रेजेंट करते हैं और इसको रीड करेंगे, ओनली ए रीड नहीं करेंगे, इसको हम रीड करेंगे क्या, अब जब भी इसको बोलेंगे तो हम साफ साफ बोलेंगे वेक्टर ए, ऐसा हम रीड करेंगे, इसको हम बोलेंगे वेक्टर ए। अब देखो पोजीशन वेक्टर, पोजीशन वेक्टर नाम से क्लियर है, नाइन टर्मिनोलॉजी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा और ये नाइन टर्मिनोलॉजी में आपको क्लियर हो जाएगा कि इसकी टर्म किस तरह से यूज होती है। यही सब चीज़ है। देखो एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना, किसी भी सब्जेक्ट में कमांड का जो फर्स्ट स्टेप है, command over its terminology, that means technical words. मैंने देखा है अपने लॉन्ग टीचिंग एक्सपीरियंस में कि बहुत से स्टूडेंट पूरे चैप्टर को पढ़ लेते हैं, लेकिन उस चैप्टर में जो टेक्निकल वर्ड्स यूज होते हैं, जो टर्मिनोलॉजी यूज होती है, उस पर कमांड नहीं होता, वो जानते नहीं ये क्या है। और इसी कारण कोई सब्जेक्ट आपको डिफिकल्ट लगता है, क्योंकि आपने ओनली वर्ड्स आपने स्टोर किया है ब्रेन में, सेंस स्टोर नहीं किया है। ये सबसे बड़ा रीजन होता है एनी वन, कोई भी सब्जेक्ट में, अपने सब्जेक्ट की बात नहीं कर रहा हूँ, एनी वन, यदि आप आर्ट्स के ह्यूमैनिटीज़ के भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, सपोज आप इकोनॉमिक्स पढ़ रहे हैं और इकोनॉमिक्स में जो टर्म यूज होता है, रेपो रेट क्या है, डेबिट क्या है, क्रेडिट क्या है, यदि आपको इसके सेंस क्लियर नहीं है आप कैसे समझोगे? तो किसी भी सब्जेक्ट के टर्मिनोलॉजी पर सबसे पहले कमांड करना चाहिए। ओके, तो ये वेक्टर के टर्म हैं जो मैं आज आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ स्टार्टिंग में। तो पोजीशन वेक्टर का मतलब क्या होता है, देखो सपोज अपने पास कोई इस तरह से ये है, एक वेक्टर ये है, एक वेक्टर ये है, सपोज एक वेक्टर ये है, ऐसे बहुत से वेक्टर हैं और ये वेक्टर्स देखो एक पर्टिकुलर पॉइंट से निकल रहे हैं, यहाँ ओ से निकल रहे हैं, एक पर्टिकुलर पॉइंट, इसको हम ओ रिप्रेजेंट करेंगे और ओ फॉर होता है वहां पर ओरिजिन।
O for origin. तो जितने भी पॉइंट्स ओरिजिन से निकलते हैं, ठीक है, माने वेक्टर में जितने भी वेक्टर्स ओरिजिन से निकलेंगे तो वो सब क्या कहलाएंगे, position vector, like O A, O B, O C and so on. मतलब पोजीशन वेक्टर का जो सीधा मतलब होता है पॉइंट ओरिजिन, ओरिजिन पॉइंट से जो निकलेगा, ठीक है। The vectors who are originate from origin is called position vector. जो ओरिजिन से पैदा होते हैं, ओरिजिन से निकलते हैं, वो पोजीशन वेक्टर कहलाते हैं। और यहाँ पर देखो हम इसको रिप्रेजेंट कैसे करेंगे, O A, O B, O C and so on. मतलब पोजीशन वेक्टर को ओ से ही रिप्रेजेंट करना पड़ेगा, ए बी पोजीशन वेक्टर नहीं हो सकता, ओ से रिप्रेजेंट करना पड़ेगा। ओके, इसके बाद हम देखते हैं डिस्प्लेसमेंट वेक्टर। तो डिस्प्लेसमेंट वेक्टर क्या होता है, इसी के आगे का कॉन्सेप्ट है क्या, इसको हम क्या कहेंगे, सपोज ये टू पोजीशन वेक्टर है अपने पास, ये ये टू पोजीशन वेक्टर है, ये पोजीशन वेक्टर को हमने इस तरह से, ये ओ पॉइंट है, सपोज ये ओ ए है, एक पोजीशन वेक्टर ये है, और सपोज ये ओ बी है, दूसरा पोजीशन वेक्टर है। अब हमने दोनों पोजीशन वेक्टर को शॉर्टेस्ट डिस्टेंस मीन्स डिस्प्लेसमेंट से हमने सपोज इस दोनों को मैं मिला दिया ये, तो यहाँ पर ये दोनों को डॉटेड लाइन से जब हम मिला देंगे तो ये वाला जो लाइन है इसको हम क्या कहेंगे, ए बी। ये क्या कहेंगे, ए बी। तो ए और बी के बीच का मतलब दो पोजीशन वेक्टर के बीच का जो डिस्प्लेसमेंट होगा, दो पोजीशन वेक्टर के बीच का जो डिस्प्लेसमेंट होगा वो क्या कहलाएगा, डिस्प्लेसमेंट वेक्टर कहलाएगा। और डिस्प्लेसमेंट वेक्टर निकालने का फार्मूला होता है, ये फार्मूला आप याद रखना, ये आपको न्यूमेरिकल्स बनाने में बहुत काम आएगा, ठीक है। जैसे हम कहीं पर डिस्प्लेसमेंट निकालना होता है, किसी न्यूमेरिकल्स में वर्क निकालते हैं, टॉर्क निकालते हैं, तो उस टाइम में हमको ज़रूरत होता है। तो ये होगा ए बी। तो ए बी का जो फार्मूला है वो होता है O B minus O A, O B minus O A. O B minus O A का मतलब क्या हुआ, पोजीशन वेक्टर ऑफ बी, मतलब इसको इनवर्ड लिखूं तो मैं लिख सकता हूं पी वी। पी वी मतलब होता है पोजीशन वेक्टर, पी वी मतलब शॉर्ट फॉर्म में मैंने लिखा पोजीशन वेक्टर। तो P V of B minus P V of A, position vector of B minus position vector of A. मतलब कभी भी हमको कोई भी पोजीशन वेक्टर निकालना है तो बाद में जो होगा, that means A B के बाद में क्या है, बी, तो position vector of B minus position vector of A होगा। इस प्रकार से बी के पोजीशन वेक्टर से जब हम ए के पोजीशन वेक्टर को माइनस करेंगे तब उसका पोजीशन वेक्टर फाइंड होता है। तो ये फार्मूला आप जरूर याद रखना।
ये हो गया वेक्टर का representation, position vector and displacement vector. Now next topic is modulus of a vector and a unit vector. Modulus of a vector, modulus of a vector का मतलब क्या होता है? देखो कोई भी वेक्टर है सपोज अपने पास, उसका मॉडुलस, इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं इस तरह से, मॉड ऑफ वेक्टर ए, इसको हम पढ़ेंगे मॉड ऑफ वेक्टर ए, ये हम इसको रीड करेंगे। तो mod of vector A modulus vector का सीधा मतलब होता है। वैसे मॉडुलस वैल्यू फाइंड करना मैं आगे आपको और सिखाऊंगा, यहाँ पर तो मैं सिर्फ टर्मिनोलॉजी एक्सप्लेन कर रहा हूँ, बाकी आगे के टॉपिक में मॉडुलस फाइंड करना आपको मैं सिखाऊंगा। तो mod of vector A, mod of vector A equal to क्या होता है, स्केलर ए। अब इसका वेक्टर हट जाएगा, ध्यान रखना, ये हो जाएगा स्केलर। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, modulus of vector A is scalar. जैसा आपने एल्जेब्रा में पढ़ा है, मैं आपको एल्जेब्रा का एग्जांपल दे दूं कि आपने जैसे एल्जेब्रा में पढ़ा है कि mod of minus x equal to plus x. आपको मालूम है कि कोई भी निगेटिव वैल्यू, जब कोई भी निगेटिव वैल्यू मॉडुलस से बाहर आता है, जब कोई भी निगेटिव वैल्यू मॉडुलस से बाहर आता है तो बाहर आके क्या हो जाता है, वो पॉजिटिव हो जाता है, उसका निगेटिव नेचर खत्म हो जाता है। इस प्रकार से हम, उसी प्रकार से हम यहाँ पर क्या कह सकते हैं कि किसी भी वेक्टर क्वांटिटी का जब मॉडुलस लिया जाता है तो उसका वेक्टर नेचर खत्म हो जाता है, वो क्या बन जाता है, स्केलर बन जाता है। ये कहलाता है मॉडुलस ऑफ ए वेक्टर। अब हम देखते हैं यूनिट वेक्टर। नाम से क्लियर है, क्लियर है, यूनिट मतलब one. If magnitude of any vector is one, मतलब किसी भी वेक्टर का यदि मैग्नीट्यूड क्या हो, वन हो, किसी भी वेक्टर का मैग्नीट्यूड यदि वन हो तो वो क्या कहलाता है, यूनिट वेक्टर कहलाता है। ठीक है, तो जब किसी भी वेक्टर का मैग्नीट्यूड वन हो तो यूनिट वेक्टर कहेंगे। और इसको फाइंड करने का फार्मूला होता है, इसको ए और इस तरह से ऊपर में निशान लगाते हैं जिसको हम पढ़ते हैं कैप, इसको हम पढ़ेंगे ए कैप, तो इसको हम ए कैप पढ़ते हैं। और ए कैप इक्वल टू होता है vector upon mod of vector A. किसी भी वेक्टर में जब उसके मॉडुलस वेक्टर को हम किसी भी वेक्टर में जब उसके मॉडुलस वैल्यू को डिवाइड करते हैं तो जो मिलता है वो क्या कहलाता है, unit vector. That means unit vector of any vector is equal to vector upon mod of the vector. ये फार्मूला है, ये फार्मूला हम आगे यूज करेंगे, अभी आपको इसको लर्न करना है। ठीक है, और इसको रीड करेंगे ए कैप। बाद में मैं आपको बताऊंगा कि मॉडुलस वेक्टर कैसे फाइंड करने हैं। देखा, एक बात ध्यान रखना कि आप ऐसा मत समझ लेना कि यहाँ पर टॉपिक कंप्लीट हो गया। अभी तो मैं ओनली टर्मिनोलॉजी आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, बाद में सभी टर्मिनोलॉजी पर हम क्वेश्चन करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि किस तरह से उसका यूज हो रहा है। Okay, now next point, parallel vector and equal vector. ये पूरे टर्म physics में यूज होते रहेंगे बार बार। पैरेलल वेक्टर, और इक्वल वेक्टर। नाम से क्लियर है, पैरेलल मतलब ऐसे वेक्टर जो पैरेलल हो, तो किस कंडीशन में उसको पैरेलल कहा जाएगा। देखो यहाँ पर सपोज ये एक वेक्टर है और सपोज ये दूसरा वेक्टर है, ये दो वेक्टर मैंने यहाँ पर फिगर में बनाया है। देखो ये सपोज वेक्टर ए है और ये सपोज वेक्टर बी है। तो दोनों वेक्टर में एक खास बात देख रहे होगे कि दोनों वेक्टर का डायरेक्शन सेम है, डायरेक्शन सेम है but its magnitude are different. देखो ये छोटी लाइन है, बड़ी लाइन है, तो दोनों का डायरेक्शन तो सेम है बट मैग्नीट्यूड क्या है, डिफरेंट डिफरेंट है। तो if two vectors are same in direction but different in magnitude, ऐसे दो वेक्टर जो डायरेक्शन में सेम हो लेकिन मैग्नीट्यूड में क्या हो, डिफरेंट हो, उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम पैरेलल वेक्टर कहते हैं। और इसको रिप्रेजेंट करते हैं इस तरह से, इसको रिप्रेजेंट करते हैं अपन A equal to any constant into B. Any constant मतलब बी का लेमडा टाइम्स है, बी का लेमडा टाइम्स मतलब ए बी का डायरेक्शन तो सेम है but A is lambda times of the B, मतलब ए का जो वैल्यू है बी से लेमडा टाइम्स है। तो इस तरह से कोई कांस्टेंट हो, जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर लिख दूं, मान लो यहाँ पर, यहाँ पर मैं लिखूं कि इसका वैल्यू कहीं पर मैंने लिख दिया a equal to three B, suppose a equal to three B मैंने लिख दिया, तो a equal to three B लिखूंगा, इसका मतलब क्या है, ए बी के क्या है, पैरेलल है। और इस तरह से जब ये पैरेलल हो जाते हैं तो पैरेलल वेक्टर्स को हम रिप्रेजेंट करते हैं ऐसा, vector A parallel vector B. ये सब सिंबल मैं आगे आपको पढ़ाते समय यूज करूंगा तो आपको तुरंत समझ जाना है कि मैं क्या बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये हो जाता है पैरेलल वेक्टर। अब हम देखते हैं इक्वल वेक्टर। तो पैरेलल वेक्टर और इक्वल वेक्टर में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। कैसे देखो यहाँ पर, ये सपोज हमने एक वेक्टर ये लिया और दूसरा वेक्टर ये लिया। अब यहाँ पर फिगर से आपको दिख रहा होगा कि ये वेक्टर ए है सपोज, ये वेक्टर बी है। तो देखो if two vectors are same in magnitude and direction also, same in magnitude and direction also are called, एक मिनट ये नीचे का लाइन थोड़ा, इक्वल एंड पैरेलल, ये वेक्टर ए है और ये वेक्टर बी है। If two vectors are equal in magnitude and direction also, दोनों में क्या डिफरेंस है, इसमें डायरेक्शन सेम है, इसमें भी डायरेक्शन सेम है, इसमें मैग्नीट्यूड डिफरेंट है बट इसमें मैग्नीट्यूड क्या हो, भी सेम हो। If the magnitude and direction both are same then the vectors are called equal vector. और इसको हम रिप्रेजेंट करेंगे क्या, इस तरह से, इसको हम रिप्रेजेंट करेंगे ए इक्वल बी, ये इक्वल वेक्टर है। तो यहाँ पर हम एक रिजल्ट निकाल सकते हैं दोनों के रिलेशन कि every equal vector is parallel, every equal vector is parallel but every parallel vector is not a equal vector.
क्या बोला मैंने? हर पैरेलल वेक्टर, हर इक्वल वेक्टर पैरेलल हो सकता है, हर इक्वल वेक्टर पैरेलल हो सकता है। क्यों? क्योंकि उसका डायरेक्शन सेम है। बट हर पैरेलल वेक्टर इक्वल नहीं हो सकता, क्योंकि ठिकाना नहीं, उसका मैग्नीट्यूड अलग भी हो सकता है, और इक्वल होने के लिए उसको इक्वल होना जरूरी है। ठीक है, तो ये कहलाता है पैरेलल वेक्टर और इक्वल। देखो कंपेरेटिवली मैं आपको बता रहा हूँ, आप मेरे नोट्स को थोड़ा गौर कर रहे होगे तो आपको समझ में आ रहा होगा। जैसे मॉडुलस वेक्टर का यूनिट वेक्टर के साथ रिलेशन है तो मैं आपको एक साथ बताया। नोट्स भी आप ऐसे ही बनाना, ऐसा नहीं कि कहीं कुछ भी बता रहा हूँ। पैरेलल वेक्टर का इक्वल वेक्टर के साथ रिलेशन है इसलिए मैं इसको एक साथ बताया। मतलब जो मैंने स्लाइड प्रिपेयर किया है आपके लिए वह प्रॉपरली और कंपेरेटिवली है, ताकि स्टूडेंट उसको कंपेयर करके आसानी से समझे। और नोट्स भी आपको इसी वे में बनाना है, जिस वे में मैं आपको पढ़ा रहा हूँ उसी वे में आप नोट्स बनाओगे तो प्रॉपर हो पाएगा। Okay, now next is negative vector and zero vector. अब यहाँ पर हम देखेंगे ये टू लास्ट टर्मिनोलॉजी है इसका, negative vector and zero vector. Negative vector मतलब नाम से स्पष्ट है कि जो वेक्टर क्या हो, निगेटिव हो। वैसे इसको अपोजिट वेक्टर भी कहा जाता है। Negative vector is also called opposite vector. कहीं पर आपको अपोजिट वेक्टर्स वर्ड भी सुनने को मिले तो समझ जाना कि वह निगेटिव वेक्टर है। अब इसका क्या, इसका क्या कंसेप्ट है, देखो इसका कंसेप्ट है कि सपोज ये एक वेक्टर है इस तरह से, और मैंने एक दूसरा वेक्टर इसके साइड में ऐसा ले लिया, तो देखो ये दोनों वेक्टर क्या है, अपोजिट वेक्टर है। कैसे जाने हम कि सपोज ये वेक्टर का डायरेक्शन ये है और ये वेक्टर ए है, और इस वेक्टर का डायरेक्शन ये है और ये वेक्टर सपोज बी है, इस तरह से। तो आप यहाँ पर देखें ए और बी का डायरेक्शन क्या है, जस्ट अपोजिट है, निगेटिव है। ठीक है, तो यहाँ पर ध्यान रखना कि if two vectors are just opposite in direction, magnitude equal भी हो सकता है, अनइक्वल भी हो सकता है, उसके लिए कोई कंडीशन नहीं है। ठीक है, मैग्नीट्यूड इक्वल भी हो सकता है, अनइक्वल, बस यहाँ डायरेक्शन से मतलब है कि दो वेक्टर के डायरेक्शन यदि क्या हो, अपोजिट हो, तो क्या कहलाएँगे वो, निगेटिव वेक्टर्स कहलाएँगे, and they are represented as A equal to minus vector B. ठीक है, और एक चीज ध्यान में रखना, इनके बीच का जो एंगल होता है, इनके बीच का जो एंगल होता है अपोजिट वेक्टर का, वो 180 डिग्री होता है। जैसे कहीं पर मैं आपको बताऊँ कि टू वेक्टर्स अपोजिट हैं और वहां थीटा 180 लिख दूं किसी न्यूमेरिकल में, तो आपको समझ जाना है। मैथमेटिकल टूल्स हम करते क्यों हैं, बार बार मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं। मैथमेटिकल टूल्स हम physics को ईजी करने के लिए। सपोज हमको किसी न्यूमेरिकल्स में बोला कि direction of two force are just opposite, और हमको वहाँ एंगल का जरूरत है तो नो डाउट हम थीटा 180 डिग्री लिखेंगे। वैसे यहाँ पर जब पैरेलल होगा, यहाँ पर भी मैं लिख देता हूँ, पैरेलल वेक्टर के कंडीशन में ध्यान रखना, पैरेलल वेक्टर के कंडीशन में जब थीटा होगा वह क्या होगा, जीरो डिग्री होगा। यदि टू वेक्टर्स पैरेलल हैं तो उनके बीच के एंगल क्या होगा, जीरो डिग्री होगा। और यदि two vectors perpendicular sorry opposite हैं तो उनका जो थीटा होगा वह कितना होगा, 180 डिग्री होगा। क्लियर। अब हम देखते हैं जीरो वेक्टर। जीरो वेक्टर एक बहुत यूनिक चीज है, वो इसलिए कि पूरे physics में या पूरे साइंस में कहना चाहिए यही एक ऐसा क्वांटिटी है जिसका मैग्नीट्यूड जीरो होता है। मैं अभी आपको स्टार्टिंग में बोला था कि physics में हम किसी भी फिजिकल क्वांटिटी का मैग्नीट्यूड जीरो इमेजिन नहीं कर सकते, बट एक यूनिक एग्जांपल है दैट इज जीरो वेक्टर. तो जीरो वेक्टर एक ऐसा वेक्टर होता है जिसका मैग्नीट्यूड जीरो होता है। If magnitude of any vector is zero is called zero vector. अजीब बात है भाई, जिसका मैग्नीट्यूड ही ना हो उसको कैसे पढ़ा जाता होगा, जिसका कोई क्वांटिटी ही ना हो उसको कैसे पढ़ा जाता होगा। तो एक्चुअल में इसमें डायरेक्शन होता है, इसमें मैग्नीट्यूड नहीं होता बट डायरेक्शन होता है। ठीक है, कैसे, इसके एग्जाम्पल से आप समझोगे। तो पहले तो मैं यहाँ पर लिख दूं कि जीरो वेक्टर का मैग्नीट्यूड क्या होता है, जीरो होता है, बट हैविंग डायरेक्शन, लेकिन डायरेक्शन होता है। कैसे, इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है क्या, point. Point is a zero vector. कैसे, जब हम किसी पॉइंट पर पॉइंट करते हैं या जैसे हम पेंसिल से कोई ग्राफ ड्रा कर रहे हैं वहां पॉइंट करते हैं, तो उस पॉइंट का कोई मेजरमेंट नहीं होता। पॉइंट को मेजर नहीं किया जा सकता, ना पॉइंट का लेंथ बता सकते हैं, ना विड्थ बता सकते हैं, ना हाइट बता सकते हैं, ना कुछ नहीं बता सकते, उसका मास नहीं बता सकते। तो पॉइंट का हम कुछ भी नहीं बता सकते क्योंकि उसका कोई मैग्नीट्यूड नहीं होता, बट हैविंग डायरेक्शन। कैसे, क्यों डायरेक्शन होता है, हम एक पर्टिकुलर डायरेक्शन पर पॉइंट करते हैं। जब हम पॉइंट करते हैं तो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन पर पॉइंट करते हैं, इसलिए क्या है उसमें डायरेक्शन होता है। तो ये इसका एग्जाम्पल है और इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं इस तरह से, ओ के ऊपर हम एरो लगाते हैं ऐसा, ये ऐसा हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं। मैग्नीट्यूड जीरो होता है बट डायरेक्शन होता है। तो ये मैंने नाइन टर्मिनोलॉजी आपको एक्सप्लेन किया। इतने टर्म पर आपको एनी टाइम कमांड होना चाहिए, इतने टर्म पर आपको एनी टाइम कमांड होना चाहिए कि कभी भी ये टर्म देखो, इतना सिस्टमेटिक आपको मैं पढ़ा के नोट्स दे रहा हूँ कि यदि आप इन चीज़ों को प्रॉपर प्रिपेयर कर लिए तो फिर प्रॉब्लम कहीं नहीं होगा। बस आपको थोड़ा उसी तरीके से समझना है जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, इसलिए मैंने सबसे पहले आपको टर्मिनोलॉजी एक्सप्लेन किया। नाउ अब हम आते हैं इसके कुछ रूल्स पर। Addition of vectors. Addition of vectors क्या कहता है? देखो, हमको मालूम है कि जैसे सिंपल एल्जेब्रा में जो वैल्यूज ऐड या सब्सट्रैक्ट किए जाते हैं, उसी तरह से वेक्टर एल्जेब्रा में भी जो वैल्यूज हैं उसको हम ऐड और सब्सट्रैक्ट करते हैं। सब्सट्रैक्ट तो खैर नहीं करते हैं, लेकिन वो डायरेक्शन के अकॉर्डिंग करते हैं, ऐड ही कहो। तो यहाँ पर देखो कि वेक्टर को ऐड करने का अपना एक रूल होता है, ऐसा नहीं जैसे four plus three equal to seven, वो ऐड हो गया एल्जेब्रा में। यहाँ पर टू वेक्टर्स को ऐड करना है तो उसके लिए कुछ रूल्स हैं, और वो रूल्स अपने को समझना है कि कहीं पर भी यदि हमको न्यूमेरिकल्स बनाते समय या फार्मूला डिराइव करते समय यदि टू वेक्टर्स को ऐड करना है तो उनको कैसे ऐड करना है। ओके, तो इसके लिए हमको करना क्या है, देखो कुछ रूल्स को समझने हैं, जिसमें पहला रूल है ट्राइंगल लॉ। ट्राइंगल लॉ, इसका कोई स्टेटमेंट वगैरह आपको लर्न करने की जरूरत नहीं है, सीधा मैं आपको समझा रहा हूँ, ऐसी समझना है। सपोज ये एक वेक्टर है, ये है, और इस वेक्टर के साथ मैं किसी दूसरे वेक्टर को ऐड करना चाहता हूँ। पर्पस थोड़ा ध्यान से समझना। यहाँ पर सपोज हमारे पास वेक्टर ए है और इसमें हम प्लस करना चाहते हैं ये वाले वेक्टर बी को। ये वेक्टर का जो फ्रंट वाला पार्ट होता है उसको हेड बोलते हैं, पीछे को टेल बोलते हैं। ये इसका हेड है, ये इसका टेल है। और that equal जब इसको ऐड किया जाएगा, दो देखो दो अलग अपने पास दो अलग अलग वेक्टर हैं। जैसे अलजेब्रा में मैंने बोला कि four plus three equal to seven, ये सपोज फोर है, ये थ्री है, तो दोनों ऐड होके सेवन हो जाते हैं। लेकिन यहाँ पर ये सीधे सीधे ऐड नहीं हो पाते। तो कैसे इसको ऐड किया जाता है, vector A plus vector B. तो इसको ऐड करने के लिए कुछ रूल्स हैं और इस रूल्स को हम कैसे करेंगे देखो। सबसे पहले एक वेक्टर के हेड में दूसरे वेक्टर के टेल को ऐसा ज्वाइंट कर देते हैं। इसके हेड को इसके टेल के साथ में ज्वाइंट कर दिया और इसको ज्वाइंट करने के बाद इसके हेड और उसके टेल को हम मिला देते हैं। ये ये जो मैंने डॉटेड लाइन से मिलाया है, ये डॉटेड लाइन से हमने मिला दिया। अब यहाँ पर आप देखो कि ये क्या था, ये वेक्टर ए था और ये क्या था, वेक्टर बी था। लेकिन अब इनका जो सम है वो इससे रिप्रेजेंट होगा और ये होगा ए प्लस बी। तो यहाँ पर देखो ये क्या है, ट्राइंगल का थर्ड साइड है, ट्राइंगल का थर्ड साइड। इसको ट्राइंगल आई इसलिए बोलते हैं क्योंकि यहाँ पर ट्राइंगल बना के इसको हम सॉल्व कर रहे हैं या समझ रहे हैं, इसीलिए हम इसको ट्राइंगल आ बोलते हैं। तो अब इसका जो सम होगा, ए और बी का जो सम, ये ब्लू कलर से खींचा हुआ जो डॉटेड लाइन है वो होगा जो इस ट्राइंगल का थर्ड साइड है। अब इसको हम इन वर्ड क्या कर सकते हैं, इस रूल को हम इन वर्ड क्या कर सकते हैं, थोड़ा ध्यान से सुनना। If two vectors are, if two vectors are represented by two adjacent sides of any triangle, if two vectors are represented by two adjacent sides of any triangle, then its sum, then its sum will be represented by its third side.
and its direction is opposite. आपको देखो, आपको स्टेटमेंट को आप physics में पढ़ रहे हो, आपको स्टेटमेंट को याद करने की जरूरत नहीं है, उसको समझने का जरूरत है। वर्ड टू वर्ड यदि आपको याद नहीं भी होता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आपको उसको अप्लाई करना आना चाहिए। एक बार ध्यान से सुनो मैं क्या बोलता हूँ। If two vectors are represented by two adjacent sides of any triangle, then its sum will be represented by its third side and direction is opposite. ये इसका रूल है, मतलब ये जो थर्ड साइड है वो उसका सम हो गया प्लस बी। यहाँ पर इसको कुछ स्पेशल केस में मैं आपको समझा रहा हूँ और इस तरह से physics में ऐसा ज़्यादा यूज होगा, इसलिए आप इसको भी तैयार रखना। यहाँ पर मैं दूसरे फॉर्म में इसको बता रहा हूँ आपको। देखो यहाँ पर मैंने एक ट्राइंगल बनाया, इस ट्राइंगल का मैंने नाम लिया सपोज ए बी सी, ये ए बी सी ट्राइंगल है। अब इस ट्राइंगल में एक खास बात होती है, सुनना ध्यान से। क्या सपोज मैं ए से स्टार्ट किया और बी में आया, मतलब मैंने किया ए बी, ए बी, और फिर बी से सी में चला गया तो प्लस क्या हो जाएगा बी सी, तो दैट इक्वल टू क्या होगा, ये ए सी होगा, that equal to A C होगा। इस फॉर्म में ट्राइंगल लॉ सबसे ज़्यादा यूज होता है, इसलिए मैं इसको आपको प्रैक्टिकल अप्रोच के साथ में पढ़ा रहा हूँ। क्लियर? प्रैक्टिकल अप्रोच के साथ यहाँ पर मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। तो A B plus B C equal to A C. यहाँ पर जब मैं आपको अपोजिट एंगल पढ़ा रहा था तो यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट बात, निगेटिव में एक और बात ध्यान से नोट कर लेना, ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है। जैसे मान लो इसका नाम मैं ए बी दिया, ए बी दिया, तो इस प्रकार से ये क्या कहलाएगा, इसका भी नाम मैं ए बी दिया तो वो क्या कहलाएगा, बी ए कहलाएगा। तो यहाँ पर एक नोट करके आप सेकंड नोट में लिख लेना कि ए बी जो होता है, ए बी वो equal to minus B A होता है। ये अपोजिट वेक्टर का खासियत है। जैसे ए बी को मेरे को बी ए लिखना है तो सामने माइनस करना पड़ेगा, दैट मीन्स अपना डायरेक्शन चेंज कर दिया। तो A B is always equal to minus B A, that is opposite vector और निगेटिव वेक्टर। तो उसका नाम जो होता है, उसका नेम का ऑर्डर चेंज हो जाता है। ए बी को बी ए लिखेंगे जब वो निगेटिव वेक्टर होगा, ये नोट कर लेना। अब यहाँ पर देखो, ये जो मैं आपको बता रहा हूँ तो क्या बताया कि कंटिन्यूअस टू वेक्टर्स का जो सम होता है, टू वेक्टर्स का जो कंटिन्यूअस सम होता है, जैसे ए से बी ये हो गया ए बी, फिर बी से सी ये हो गया बी सी, तो ए बी और बी सी का जो सम होगा वो इसके थर्ड साइड मतलब ए सी के इक्वल होगा। ऐसा हम कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हैं। मान लो मैं यहाँ से बोलूँ B C plus C A, मैं बोलूँ B C plus C A, तो उसका वैल्यू क्या होगा, बी ए होगा, मतलब उसके थर्ड साइड के इक्वल होगा, जो इसी कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है। अब सपोज मैं इसको इधर ट्रांसफर कर दूं, सपोज मैं इसको इधर ट्रांसफर कर दूं, तो दैट इंप्लाइज यहाँ से क्या मिल जाएगा मेरे को, A B plus B C, और ये माइनस होके क्या हो जाएगा, A C equal to zero हो जाएगा। दैट इंप्लाइज अभी मैंने आपको बताया है कि A B plus B C, और मान लो मैं ए सी को सी ए लिखूं तो ए सी को सी ए लिखूंगा तो माइनस सी ए लिखूंगा तो माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा। इस प्रकार से हम इसको क्या लिख सकते हैं, प्लस ए सी को लिख दूं सी ए इक्वल टू जीरो। तो ये कंसेप्ट क्या कहता है कि पूरे साइक्लिक आर्डर में ट्राइंगल का सम जीरो होता है। साइक्लिक आर्डर में कैसे, A B plus B C plus C A, that means मैं जहां से स्टार्ट किया था वहीं पहुंच जाऊं तो टोटल डिस्प्लेसमेंट जीरो होता है। आगे भी physics में ही पढ़ोगे आप, तो टोटल उसका सम क्या होता है, जीरो। इस प्रकार से हम क्या कर सकते हैं, इस तरह से हमको ये पता चलता है कि किसी भी ट्राइंगल का, किसी भी ट्राइंगल का एक पॉइंट से लेकर A B plus B C plus C A किया जाए तो सबका सम जीरो होता है। तो इस तरह से इसको आपको डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म में भी समझ के रखना है। तो इस फॉर्म में भी याद रखो आप ट्राइंगल लॉ को, आप ट्राइंगल लॉ को इस फॉर्म में भी याद रखो, और ऊपर तो फिर बताया ही मैं, और इस फॉर्म में भी याद रखो आप। ये है एडिशन ऑफ वेक्टर्स का triangle law, addition of vector का ट्राइंगल लॉ। ये सब के आप प्रॉपर नोट्स बना लो, और प्रॉपर नोट्स बनाने के बाद फिर आप उसको रिवाइज करते रहना। ओके, चलिए अब हम चलें नेक्स्ट एडिशन रूल पर, that is called parallelogram law. ये तो वेक्टर की जान है। ये जो रूल है, इस रूल का मैं समझता हूं जितना यूज होता है, पैरेललोग्राम लॉ का जितना यूज होता है, उतना वेक्टर का कोई कंसेप्ट यूज नहीं होता। जितना इसका यूज होता है उतना वेक्टर का कोई कंसेप्ट यूज नहीं होता। तो बहुत ध्यान से इसको समझना है। ओके, देखिए क्या होता है पैरेललोग्राम लॉ, क्या होता है। सबसे पहले मैं आपको फिगर बना दूं, तो फिगर बनाने के बाद ही आप समझ पाओगे। सपोज ये एक वेक्टर है और सपोज ये दूसरा वेक्टर है, ये दो वेक्टर हैं। अब ये दोनों वेक्टर का मेरे को सम फाइंड करना है, जिसके एडजेसेंट पॉइंट कॉमन है। यहाँ पर देखो ये दोनों एक ही पॉइंट से निकल रहे हैं। ये सपोज वेक्टर ए है और ये सपोज वेक्टर बी है, इनको हमको ऐड करना है। इसके पहले वाले क्लास में केस में वो एक के बाद एक था, लेकिन यहाँ पर इसका जो ओरिजिन है वो सेम पॉइंट है। तो यहाँ पर हमको क्या करना है, जब इसको हमको सॉल्व करना है तो इसके लिए हम इसको एक पैरेललोग्राम कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पर मैं एक पैरेललोग्राम कंप्लीट कर रहा हूँ कंस्ट्रक्शन करके। देखो ये हमने एक पैरेललोग्राम कंप्लीट किया। ये हमारा कंस्ट्रक्शन है कि हमने ये लाइन ये लाइन ड्रा करके पैरेललोग्राम कंप्लीट किया और यहाँ पर हम इसका डायगोनल ले लेते हैं, ये ये इसका डायगोनल है। क्लियर? इस तरह से इसका डायगोनल ले लिया जाए तो पैरेललोग्राम लॉ क्या कहता है कि सपोज है वेक्टर ए है, वेक्टर बी है, तो ये जो इसका डायगोनल है वो इसका रिजल्टेंट है, आर फॉर रिजल्टेंट, ये इसका रिजल्टेंट है। और सपोज इन दोनों के बीच का एंगल, यदि इन दोनों वेक्टर के बीच का जो टोटल एंगल है वो थीटा है और ये जो रिजल्टेंट है उसका ए के साथ में बनाया हुआ एंगल, सपोज ये वाला जो एंगल है वो बीटा है, ये बीटा है, इस तरह का सिचुएशन है। तो पैरेललोग्राम लॉ का कहना है कि if two, if two vectors are represented by, if two vectors are represented by two adjacent sides, two adjacent sides of any parallelogram, triangle का एडजेसेंट साइड्स एक के बाद एक होता है, लेकिन पैरेललोग्राम का जो एडजेसेंट साइड्स है एक ही पॉइंट से निकलता है। तो if two vectors are represented by two adjacent sides of any parallelogram then its resultant will be represented by its diagonal. तब उसका जो रिजल्टेंट होगा वो उसके डायगोनल से रिप्रेजेंट होगा और उसका जो वैल्यू होगा, इसका जो रिजल्टेंट का वैल्यू होगा, रिजल्टेंट आर इक्वल टू इसका वैल्यू होता है under root of A square plus B square plus two A B cos theta, two A B cos theta. तो आर इक्वल टू इसका resultant R equal to under root A square plus B square plus two A B cos theta होता है और उस रिजल्टेंट का जो डायरेक्शन होता है, उसका जो डायरेक्शन होता है इसको हम रिप्रेजेंट करेंगे टेन बीटा से, और टेन बीटा इक्वल टू इसका फार्मूला होता है B sine theta, B sine theta upon A plus B cos theta, B sine theta upon A plus B cos theta, ये इसका डायरेक्शन निकालने का फार्मूला है। तो ये इसका रूल है और ये हमको यहाँ पर समझना इस तरह से कि यहाँ पर देखो पैरेललोग्राम लॉ का जो रिजल्टेंट है वो under root A square plus B square, ठीक है, under root A square plus B square plus two A B cos theta के इक्वल होता है और डायरेक्शन जो होता है tan beta equal to B sine theta upon A plus B cos theta के इक्वल होता है। ये दोनों फार्मूला हमको लर्न करना है, अभी इसके कंडीशन पर भी डिस्कस करेंगे।
अब यहाँ पर सवाल ये उठता है, ये दोनों फार्मूला आए कहाँ से? तो ये दोनों फार्मूला को हम डिराइव करके देखेंगे। डेरिवेशन इसलिए जानना जरूरी है कि कई बार कई क्वेश्चन में क्या होता है, हमको डेरिवेशन के लेवल पर जाके वर्क करना होता है। तो हम फार्मूला जब डायरेक्ट याद कर लिए रहते हैं तो वहाँ पर हमको प्रॉब्लम होता है, क्योंकि हमको स्टेप्स नहीं पता होता कि कैसे सॉल्व करना है। तो हम इसको प्रूफ भी करते हैं, ठीक है। चलिए तो इसको हम प्रूफ करते हैं। बहुत आसान सा प्रूफ है और बहुत थोड़ा सा ध्यान देंगे तो बहुत तेज़ी से आपको समझ में आ जाएगा। अब हम ये दोनों का प्रूफ देखते हैं। अब हम ये दोनों का प्रूफ देखते हैं। तो सबसे पहले हम रिजल्टेंट निकालें, उसके बाद डायरेक्शन निकालेंगे। तो इसको प्रूफ करने के लिए यहाँ पर हम एक कंस्ट्रक्शन करते हैं। कंस्ट्रक्शन क्या करते हैं, कंस्ट्रक्शन थोड़ा ध्यान समझना। मैं ये साइड को इस तरह से आगे बढ़ा दिया और इस साइड से इस साइड पर मैंने एक परपेंडिकुलर ड्रा कर दिया। ये ये ग्रीन कलर से जो देख रहे हो वो हमारा कंस्ट्रक्शन है। अब इस कंस्ट्रक्शन में इसका मैं पूरा नाम दे दूं तो काम चलेगा। इस पॉइंट को मैंने ओ कह दिया, ये ये सपोज ए पॉइंट है ओ ए, ये सपोज बी पॉइंट है, ये सपोज सी पॉइंट है और डी पॉइंट मैंने क्या किया, इस पर परपेंडिकुलर ड्रा किया सी डी। अब यहाँ पर देखो ये थीटा एंगल है पूरा, तो यह भी क्या होगा, थीटा एंगल होगा, क्योंकि ये दोनों पैरेलल साइड हैं, तो ये थीटा हो जाएगा। इस तरह से अपने पास एक राइट एंगल ट्राइंगल मिल जाएगा ए सी डी। यहाँ पर ए सी डी एक राइट एंगल ट्राइंगल मिल जाएगा और पूरा कैलकुलेशन इसी पर बेस्ड होगा। तो in in right angle triangle A C D, in right angle triangle A C D, अब A C D right angle triangle में हम अप्लाई करें, यहाँ पर हम निकाल लेते हैं साइन थीटा। तो सपोज हम यहाँ पर साइन थीटा निकालेंगे तो साइन थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। तो देखो इसके सामने का परपेंडिकुलर मतलब क्या है, सी डी, ये परपेंडिकुलर है सी डी और अपॉन हाइपोटेनियस क्या है, ए सी। तो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस ए सी हो जाएगा। दैट इंप्लाइज यहाँ से यदि हम सी डी का वैल्यू फाइंड करें, सी डी इक्वल, तो ये ए सी जो वैल्यू है ये बी के पैरेलल है, तो इसको भी हम बी कह सकते हैं। इधर ट्रांसफर करके ये हो जाएगा बी साइन थीटा। तो C D equal to B sine theta हो जाएगा। सिमिलरली उसी ट्राइंगल पर in right angle triangle A C D, अब उसी ट्राइंगल ए सी डी में हम निकाल लेते हैं कास थीटा। इसमें यदि हम कास थीटा निकाल लें तो कास थीटा निकालेंगे यहाँ से कास थीटा, तो क्या हो जाएगा, बेस अपान हाइपोटेनियस होगा। तो बेस क्या है यहाँ पर ए डी, बेस यहाँ पर ए डी है और हाइपोटेनियस क्या है ए सी। हाइपोटेनियस तो वही है ए सी होगा और ए सी का वैल्यू बी है, इसको इधर ट्रांसफर करेंगे तो दैट इंप्लाइज यहाँ से ए डी इक्वल टू मिलेगा बी कास थीटा। तो इस तरह से देखो बी साइन थीटा, ये जो सी डी का वैल्यू है वो बी साइन थीटा है और ए डी का जो वैल्यू है वह बी कास थीटा है। ये दोनों वैल्यू मिलेगा। इस दोनों वैल्यू के बाद इस दोनों वैल्यू के बाद हम क्या करेंगे, देखो यहाँ पर दोनों में एक रिलेशन बनाएंगे। साइड में ही लिखता हूँ तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अब रिलेशन हम किस तरह का बनाएंगे, यहाँ से आप रिलेशन को ध्यान से समझना। रिलेशन बनाने के लिए हम क्या करेंगे, हमारे पास एक बड़ा वाला राइट एंगल ट्राइंगल है ओ सी डी, उसमें हम पाइथागोरस थ्योरम लगाते हैं। तो in in right angle triangle figure में देखो O C D, O C D by Pythagoras theorem, यहाँ पर लिखने की जरूरत नहीं पाइथागोरस थ्योरम। तो वहाँ पर हम पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे तो इसका जो हाइपोटेनियस है वो ओ सी है, तो ये हो जाएगा O C square equal to perpendicular क्या है, ये बेस है ओ डी, बेस क्या है ओ डी, ये इसका बेस है, तो ओ डी स्क्वायर और प्लस इसका परपेंडिकुलर है सी डी, तो सी डी का स्क्वायर ऐसा हो जाएगा। दैट इक्वल, इसको आगे हम सिंप्लीफाई करें तो ये क्या हो जाएगा O C square equal to O D. देखो ये जो ओ डी वैल्यू है वह O A plus A D है, ओ ए प्लस ए डी का होल स्क्वायर और प्लस ये हो जाएगा सी डी स्क्वायर। अब इसके वैल्यूज को हम यहाँ पर पुटअप करते हैं, सभी वैल्यूज को हम यहाँ पर पुटअप करते हैं। देखो दैट इंप्लाइज ओ सी, तो फिगर में देखो ओ सी क्या है आर, ये रिजल्टेंट है, तो ओ सी हो जाएगा वेक्टर आर का होल स्क्वायर इक्वल टू, अब देखो ओ ए, यहाँ से देखो ओ से ए तक वेक्टर ए है, तो ये हो जाएगा वेक्टर ए और प्लस ए डी हमने निकाला है। देखो ए डी हम यहाँ पर निकाल के रखे हैं बी कॉस थीटा, तो यहाँ पर हम बी कॉस थीटा पुटअप कर देंगे, बी कॉस थीटा इसका होल स्क्वायर हो जाएगा और प्लस सी डी क्या है, देखो सी डी भी हम निकाल के रखे हैं बी साइन थीटा, तो बी साइन थीटा का होल स्क्वायर हो जाएगा, बी साइन थीटा का ये होल स्क्वायर हो जाएगा। अब नेक्स्ट स्लाइड में इसका मैं होल स्क्वायरिंग करता हूँ, यहाँ पर स्पेस छोटा है मेरा, तो यहाँ पर मैं इसका होल स्क्वायरिंग करूंगा। तो लेफ्ट साइड में अभी आपको बताया वेक्टर का स्क्वायर स्केलर होता है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा R square that implies R square equal to, ये देखो फर्स्ट स्टेप क्या है A plus B cos theta का होल स्क्वायर, तो ए प्लस बी के होल स्क्वायर से एक्सपांड करते हैं A plus B cos theta का होल स्क्वायर, तो क्या हो जाएगा A square plus B square cos square theta plus two A B cos theta, ये होगा। और प्लस नेक्स्ट स्टेप देखो, नेक्स्ट स्टेप क्या है हमारा, ये बी साइन थीटा का होल स्क्वायर, तो B square sine square theta होगा, ये हो जाएगा B square sine square theta. Clear? That implies, अब यहां से आप देखो ये जो B square cos square theta है, ये B square sine square theta है, यहां से बी स्क्वायर कॉमन करेंगे तो ब्रैकेट के अंदर में sine square theta plus cos square theta होगा, जो कि वन हो जाएगा।
तो नेक्स्ट स्टेप में हम डायरेक्ट लिख सकते हैं दैट इंप्लाइज ये हो जाएगा R square equal to A square plus B square, बाकी वो हो गया, और ये हो जाएगा plus two A B cos theta, ये होगा। दैट इंप्लाइज अब यहाँ से दोनों साइड का रूट ले लें तो R equal to A square plus B square plus two A B cos theta ये होगा। और अभी आपने देखा है कि यही हमने फाइनल इक्वेशन में लिखा था। ये देखो, ये इसमें रूट लगेगा ना, सॉरी रूट भी लगा दें अपन, root of A square plus B square plus two A B cos theta, और ये फार्मूला हमने यहाँ पर लिखा था। देखो ये root of A square plus B square plus two A B cos theta. तो डेरिवेशन भी कुछ ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, ये हमारा हमने निकाल लिया क्या, रिजल्टेंट निकाल लिया। तो ये प्रूफ है रिजल्टेंट का। अब प्रूफ हम निकाल लेते हैं किसका, डायरेक्शन का। ठीक है, अब हम निकालते हैं डायरेक्शन। फिगर में चले आओ डायरेक्शन निकालने के लिए, बीटा यहाँ पर डायरेक्शन है तो O C D, triangle O C D में टेन बीटा निकाल लें। In triangle O C D, in right angle triangle O C D, इसमें हम निकाल लेते हैं क्या, टेन बीटा। तो जब हम इसमें टेन बीटा निकालेंगे तो फिगर में देखो टेन बीटा इक्वल टू क्या होगा, परपेंडिकुलर अपान बेस, तो C D upon O D, C D upon O D, C D upon O D, that implies tan beta equal C D upon O D. क्या है फिगर में देखो, ये ओ से लेके डी तक क्या है, O A plus A D, O A plus A D, तो क्या हो जाएगा ये ओ ए प्लस ए डी। अब इसके वैल्यूज हम पुटअप कर देते हैं तो दैट इम्प्लाइज ये हो जाएगा tan beta equal C D का वैल्यू क्या है फिगर में देखो, ये बी साइन थीटा, इसका वैल्यू है B sine theta, O A का वैल्यू ए है और ए डी का वैल्यू है बी कॉस थीटा, ये हमने निकाला हुआ है। तो ये फार्मूला डिराइव हो गया किसका, ये फार्मूला डिराइव हो गया टेन बीटा के लिए, डायरेक्शन के लिए। तो दोनों फार्मूला हमने डिराइव कर दिया, एक resultant R equal to A square plus B square plus two A B cos theta, और दूसरा हमने डिराइव कर दिया tan beta equal to B sine theta upon A plus B cos theta. ठीक है, A plus B cos theta, clear.
तो दोनों फार्मूला हमको अच्छे से तैयार करके रखना है। इसके बाद हम यहाँ पर देखते हैं इसके कंडीशन, स्पेशल केसेस। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि physics में हम इसको किस तरह से यूज करते हैं। स्पेशल केसेस का मतलब कि हमको ये देखना है कि जब physics में इसको हम यूज़ करते हैं तो कैसा कैसा सिचुएशन आता है और कैसे कैसे सिचुएशन पर हम उसको किस तरह से डायरेक्ट यूज़ करेंगे। तो स्पेशल केस बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसको आपको ध्यान से समझना है, ठीक है। तो स्पेशल केस में देखो, सबसे पहले पहला केस जो है, if theta equal to zero degree, if theta equal to zero degree मतलब फिगर में आप देखो ये थीटा यदि जीरो डिग्री हो जाए तो थीटा के जीरो डिग्री होने से ये जो वेक्टर बी है वो वेक्टर ए के पैरेलल हो जाएगा। जब थीटा जीरो डिग्री होगा तो वेक्टर बी वेक्टर ए के पैरेलल हो जाएगा। तो उस कंडीशन में हमारा फार्मूला कैसे काम करेगा, देखो यहाँ पर हम साइड में लिख भी देते हैं कि उस समय ए पैरेलल बी, आपको बताया हूँ कि पैरेलल वेक्टर के बीच के एंगल जीरो डिग्री होता है। तब रिजल्टेंट क्या होगा, तब रिजल्टेंट का जो फार्मूला होता है आर इक्वल टू वो हो जाएगा under root of A square plus B square plus two A B cos zero, ये होगा। दैट इंप्लाइज, इसको आगे सॉल्व करें तो R equal to under root of ये हो जाएगा A square plus B square और plus two A B cos zero, तो कास जीरो का वैल्यू वन होता है तो हो जाएगा टू ए बी, ये हो जाएगा क्लियर। दैट इक्वल, ये जो आप देख रहे हो ए प्लस बी का होल स्क्वायर है तो R equal to A plus B का होल स्क्वायर रूट से बाहर निकलेगा तो हो जाएगा ए प्लस बी। एक बार और लिख देता हूँ, ये हो जाएगा under root of A plus B का whole square, that implies R equal to A plus B. इस प्रकार से आप देखो कि ये R equal to A plus B होगा, ये रिजल्टेंट होगा। कहने का मतलब इससे हमको क्या पता चला, अब इसके कंक्लूजन पर हम थोड़ा डिस्कस करें तो इससे क्या पता चला, इससे ये पता चला कि यदि दो वेक्टर पैरेलल हों, if two vectors are parallel then its resultant is A plus B. यदि दो वेक्टर पैरेलल हो तो उनका जो रिजल्टेंट है वो डायरेक्ट सम हो जाता है, उसका जो रिजल्टेंट है वो डायरेक्ट सम हो जाता है। तो if two vectors are parallel then its resultant is A plus B. तो पैरेलल वेक्टर पता चलेगा तो पूरा पैरेललोग्राम लगाने का जरूरत नहीं है। मैं आपको बार बार एक बात बोल रहा हूं कि जिसका मैथमेटिकल टूल्स में जितना अच्छा कमांड होता है, जिसका मैथमेटिकल टूल्स में जितना अच्छा कमांड होता है वह उतने ही अच्छे से, उतना ही फास्ट physics को कर पाता है, ठीक है। तो R equal to A plus B होगा। नेक्स्ट कंडीशन, Second is if theta equal 90 degree, suppose उनके बीच के एंगल 90 डिग्री हो, कहने का मतलब वेक्टर ए ये परपेंडिकुलर है वेक्टर बी के, मतलब दोनों वेक्टर एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं। तो जब दोनों वेक्टर एक दूसरे के परपेंडिकुलर होंगे उस कंडीशन में आर का वैल्यू क्या होगा देखो, then r equal to under root of A square plus B square plus two A B cos ninety, A B cos ninety होगा और हमको पता है कि कास 90 का वैल्यू जीरो होता है, तो ये पूरा टर्म, ये पूरा टर्म जीरो हो जाएगा और तब हमको आर इक्वल टू क्या मिल जाएगा, that implies r equal to मिल जाएगा under root of A square plus B square. ये इसका रिजल्टेंट होगा, ये इसका रिजल्टेंट होगा r equal to under root of A square plus B square. मतलब यहाँ पर ध्यान रखना कि यदि दोनों के बीच का एंगल 90 डिग्री हो तो उसका resultant under root A square plus B square होता है। And the third condition is if theta equal to 180 degree, that means दोनों अपोजिट वेक्टर होंगे, a equal to minus B, दोनों क्या होंगे, अपोजिट वेक्टर होंगे, निगेटिव वेक्टर होंगे। अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले ये बात समझाया था। अब इसका वैल्यू हम पुटअप करें तो r इक्वल टू हो जाएगा under root of A square plus B square plus two A B cos one eighty degree, two A B cos one eighty degree, cos one eighty degree minus one होता है, तो यहाँ पर r इक्वल टू हो जाएगा root over A square plus B square minus two A B, ये क्योंकि कास वन एट्टी क्या होता है, माइनस वन होता है। अब a प्लस बी का whole square minus two A B को हम दो तरीके से लिख सकते हैं। क्या दो तरीके से लिख सकते हैं, देखो नेक्स्ट स्लाइड में, that implies r equal to, इसको हम लिख सकते हैं root of A minus B का whole square r, r equal to under root of B minus A का होल स्क्वायर। दोनों लिखा जा सकता है। क्यों लिखा जा सकता है? क्योंकि एल्जेब्रा में हम जानते हैं ए माइनस बी का जो होल स्क्वायर होता है वह बी माइनस ए के होल स्क्वायर के इक्वल होता है। आप एक्सपांड करके देख सकते हैं। तो ए माइनस बी का जो होल स्क्वायर आएगा वह बी माइनस ए के होल स्क्वायर के बराबर आएगा। कई लोग एक बात सुन के चौंक जाते हैं, लेकिन भाई चौंकना मत, आप एक्सपांड करके देख लेना उसको। ए माइनस बी का होल स्क्वायर आएगा A square plus B square minus two A B, और बी माइनस ए का होल स्क्वायर भी वही आएगा, तो दोनों इक्वल होते हैं। तो अब सवाल ये होता है कि अब दोनों में से कौन सही है, तो दोनों सही होता है और इसमें दो कंडीशन आता है, therefore r equal to A minus B ये निकालोगे रिजल्टेंट में या आर इक्वल टू निकालोगे बी माइनस ए, दोनों निकाल सकते हो। लेकिन अब कब किसको यूज़ करना है तो ध्यान रखना, ये वाला कब यूज़ करोगे, ये वाला फार्मूला यूज़ तब करोगे जब ए ग्रेटर देन बी हो, और ये वाला फार्मूला तब यूज़ करोगे जब बी ग्रेटर देन ए हो। तो इस तरह से रिजल्टेंट का यहाँ पर दो फार्मूला होता है और दोनों फार्मूला को आपको ध्यान में रखना है, R equal to A minus B भी और R equal to B minus A भी। क्लियर। इसके बाद इसका जो फोर्थ नंबर का जो कंडीशन है, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और आपको अभी से बता दूं कि ट्वेल्थ क्लास में वो कई जगह काम आएगा आपको। इसका फोर्थ नंबर का जो स्पेशल केस है, अभी तक हम जो ने दे, देखा वो सब एंगल पर बेस्ड था, तो अब हम देखेंगे उसके मैग्नीट्यूड पर। तो चौथा कंडीशन क्या कहता है कि if A equal to B, if A equal to B only in magnitude not direction. देखो यहाँ पर दोनों में मैंने एरो नहीं लगाया, यहाँ पर आप कंफ्यूज मत होना। ए और बी जब डायरेक्शन के साथ में इक्वल हो जाएंगे तब तो उनके बीच का थीटा जीरो डिग्री होगा, लेकिन यहाँ पर ए और बी डायरेक्शन के साथ में इक्वल नहीं है, ओनली मैग्नीट्यूड में है। जैसे फाइव न्यूटन का फोर्स एक तरफ लग रहा है और किसी और डायरेक्शन में फाइव न्यूटन का फोर्स लग रहा है, तो दोनों मैग्नीट्यूड में इक्वल हो गए, बट दोनों का डायरेक्शन अलग अलग है। तो इस कंडीशन में यदि हम पैरेललोग्राम लॉ को लगाएं तब उस कंडीशन में आर का वैल्यू क्या हो जाएगा, R equal to under root ये हो जाएगा ए स्क्वायर प्लस बी को भी ये लिख सकते हैं हम, क्योंकि बी ए के इक्वल है तो ये लिख सकते हैं, और फिर प्लस हो जाएगा टू ए इंटू ए और यहाँ पर हो जाएगा cos theta, two A A cos theta, क्योंकि यहाँ पर थीटा का तो पता नहीं, थीटा थीटा ही है यहाँ पर, लेकिन दोनों क्या हो जाएंगे, ए हो जाएंगे। दैट इक्वल, इसको हम आगे सॉल्व करें तो ये हो जाएगा under root of A square plus A square, two A square होगा, प्लस ये हो जाएगा two A square cos theta. आगे इसको सॉल्व करो, दैट इक्वल, अब यहाँ से टू ए स्क्वायर को मैं कॉमन कर लेता हूँ, तो टू ए स्क्वायर और अंदर बच जाएगा वन प्लस कास थीटा, ये that equal to under root of ये हो जाएगा टू ए स्क्वायर और cos one plus cos two theta का फार्मूला होता है Trigonometry में two cos square theta by two, तो ये हमने लिख दिया two cos square theta by two, two cos square theta by two. यहाँ से आप देखो, यहाँ से ये टू और ये टू मल्टीप्लाई होके फोर होगा, रूट के बाहर आ जाएगा, ए स्क्वायर बाहर आके ए हो जाएगा और कास स्क्वायर थीटा भी बाहर आके कास थीटा हो जाएगा, थीटा बाई टू हो जाएगा। तो देयरफॉर यहाँ पर आर का जो फार्मूला होगा वो कितना हो जाएगा, two A cos theta, two A cos theta, इस तरह थीटा बाई टू।
Two A cos theta by two. इस तरह से ये फार्मूला आप देखो, ये रिजल्टेंट निकालने का फार्मूला है जब ए बी के इक्वल हो, और ये बहुत ज़्यादा यूज होगा। अभी से मैं आपको बता दूं कि इसका ट्वेल्थ क्लास में, इसका क्लास, क्लास ट्वेल्थ में मैग्नेट के चैप्टर में, इलेक्ट्रिसिटी के चैप्टर में ये सब यूज़ होगा। अभी से मैं आपको बता देता हूँ। वैसे जितना भी मैथमेटिकल टूल्स मैं आपको समझा रहा हूँ वो सब प्रॉपर कहीं ना कहीं पर यूज़ होना ही है। ओके, तो ये हो गया हमारा वेक्टर एडिशन। वेक्टर एडिशन ये हमारा कंप्लीट हो गया। इस तरह से आप वेक्टर एडिशन से दो रूल से, एक पॉलीगॉन्स रूल भी होता है लेकिन पॉलीगॉन्स रूल का मतलब नहीं है, वो मैं आपको जरा ऐसी डिस्कशन कर देता हूँ। जब बहुत से ट्राइंगल्स को, जब बहुत से ट्राइंगल्स को सम कर करके कर करके निकालते हैं तो वो क्या कहलाता है, पॉलीगॉन्स रूल कहलाता है। ठीक है, तो वो ट्राइंगल लॉ से ही उसमें काम चल जाता है, उसको अलग से प्रिपेयर करने का जरूरत नहीं है। अब हम देखते हैं unit vectors of X Y and Z axis. Unit vectors of X Y and Z axis, अभी तो हमने आपको बताया था यूनिट वेक्टर क्या होता है, लेकिन यहाँ पर स्पेशली हम एक्स वाई और जेड के यूनिट वेक्टर्स के बारे में पढ़ेंगे। तो एक्स वाई जेड के यूनिट वेक्टर्स होते क्या हैं ये हमको समझना है। देखो सबसे पहले मैं आपको एक्स वाई जेड यहाँ पर ड्रा कर दूं। ये सपोज एक्स एक्सिस है, ये सपोज वाई एक्सिस है और ये सपोज जेड एक्सिस है। ये थ्री एक्सिस हमने यहाँ पर ड्रा किया है, एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस। ये सपोज एक्स एक्सिस है, ये सपोज वाई एक्सिस है और ये सपोज जेड एक्सिस है। तो एक्स एक्सिस का जो यूनिट वेक्टर होता है, एक्स एक्सिस का जो यूनिट वेक्टर होता है उसको हम, एक्स एक्सिस का जो यूनिट वेक्टर है उसको हम आई कैप से रिप्रेजेंट करते हैं, ये आई कैप होगा। एक्स एक्सिस का यूनिट वेक्टर को हम आई कैप से रिप्रेजेंट करेंगे और वाई एक्सिस का जो यूनिट वेक्टर होता है उसको जे कैप से रिप्रेजेंट करेंगे और जेड एक्सिस का जो यूनिट वेक्टर होता है उसको हम के कैप से रिप्रेजेंट करेंगे। तो ये बात आप ध्यान में रखना कि तीनों एक्सिस का जो यूनिट वेक्टर होता है, तीनों एक्सिस का जो यूनिट वेक्टर होता है उसको आई कैप, जे कैप और के कैप से हम रिप्रेजेंट करते हैं, ये आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, अब यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण बात आपको बताना है। जैसे मान लो यहाँ पर कोई पॉइंट P है, सपोज यहाँ पर मैंने एक पॉइंट P लिया और इस P पॉइंट का coordinates suppose X Y Z है, इसका कोऑर्डिनेट्स एक्स वाई जेड है और इस पॉइंट को यदि मैं ओरिजिन से मिला दूं, यदि इस पॉइंट को इस प्रकार से ओरिजिन से मिला दूं, ये ओरिजिन सपोज ओ पॉइंट है तो ओ पी यहाँ पर हमको मिलेगा, इसको हमने सपोज वेक्टर आर सपोज कर लिया ओ पी को। तो सपोज मेरे को यहाँ पर ओ पी लिखना है, ठीक है, तो ओ पी को मैं क्या लिखूंगा, किस तरीके से वेक्टर ओ पी को लिखा जाएगा, इसको अब ध्यान रखना। तो वेक्टर ओ पी लिखने के लिए हम उसको लिखेंगे vector O P that is also equal to R equal to कैसे लिखा जाता है देखो, इसका एक्स कोऑर्डिनेट्स के साथ में आई कैप का मल्टीप्लाई होगा, मतलब ये हो जाएगा x I cap plus y axis के साथ में इसके जे कैप का मल्टीप्लाई होगा, जे एक्सिस के यूनिट वेक्टर का मल्टीप्लाई होगा, तो क्या हो जाएगा y into j cap plus z axis के साथ में के का मल्टीप्लाई होगा, तो जेड क्या हो जाएगा के कैप। इस तरह से देखो O P equal to R equal to x i cap plus y j cap plus z k cap, इस फॉर्म में इसको लिखा जाता है। और सपोज हमको इसका मॉडुलस वैल्यू निकालना है, मॉड ऑफ वेक्टर आर निकालना है, तो मॉड ऑफ वेक्टर आर निकालने का जो फार्मूला है वो होता है under root of x square plus y square plus z square. ये फार्मूला आप बिल्कुल नहीं भूलना, इस फार्मूला का बहुत ज़्यादा यूज होगा। मतलब जब वेक्टर आर का मैग्नीट्यूड फाइंड करते हैं, ओनली मैग्नीट्यूड, जब हम वेक्टर आर का ओनली मैग्नीट्यूड फाइंड करते हैं तो under root of x square plus y square plus z square के इक्वल होता है। और ये फार्मूला को आपको अच्छे से तैयार करना है, ये, ये फार्मूला बहुत ज़्यादा यूज होगा। तो ये है unit vectors of x y and z. अब इस बेस पर, इस बेस पर क्या है, हम इसके वेक्टर के मल्टीप्लिकेशन को समझेंगे। तो वेक्टर का जो मल्टीप्लिकेशन होता है, वेक्टर का मल्टीप्लिकेशन मतलब वेक्टर का प्रोडक्ट, ठीक है, तो वो फिर अपने को समझना है। ये फार्मूला आप अच्छे से लर्न कर लेना, इसके प्रॉपर नोट्स बना लेना। और बार बार आपको याद दिला रहा हूँ कि जब तक आप नोट्स नहीं बनाओगे तब तक क्या है, इसका प्रॉपर रिवीजन नहीं कर पाओगे आप। जब तक आप इसका नोट्स नहीं बनाओगे तब तक आप इसका प्रॉपर रिवीजन नहीं कर पाओगे। ओके, तो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा क्या, product of vectors. Product of vectors. तो प्रोडक्ट ऑफ वेक्टर्स हमारा नेक्स्ट टॉपिक है। प्रोडक्ट ऑफ वेक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं कहता हूं कि physics में मैक्सिमम जगहों में वेक्टर का प्रोडक्ट का यूज होता है, तो आपको प्रोडक्ट को बहुत अच्छे से समझना है। जैसे सिंपल अलजेब्रा में हम जानते हैं कि प्रोडक्ट क्या है, किसी भी तरह का प्रोडक्ट हो सिर्फ मल्टीप्लाई होता है, लेकिन वेक्टर में ऐसा नहीं है। वेक्टर में प्रोडक्ट्स के टाइप हैं, प्रोडक्ट के टू टाइप्स हैं। जो पहला टाइप हम पढ़ेंगे वो स्केलर प्रोडक्ट कहलाता है, या हम इसको दूसरा नाम इसका क्या है, डॉट प्रोडक्ट, स्केलर प्रोडक्ट या डॉट प्रोडक्ट, ठीक है। तो वेक्टर्स के जो प्रोडक्ट हैं वो टू टाइप से होते हैं, एक स्केलर प्रोडक्ट होता है, एक वेक्टर प्रोडक्ट होता है। तो यहाँ हमको समझना है कि किस तरह से हम वेक्टर का प्रोडक्ट करते हैं।
तो ध्यान से समझिए, देखिए यहाँ पर सपोज अपने पास टू वेक्टर्स हैं, एक वेक्टर सपोज ये है और दूसरा वेक्टर सपोज ये है। ये दो वेक्टर हैं और ये दोनों वेक्टर किस तरह से हैं, सपोज इनके बीच का एंगल थीटा है, ये वेक्टर ए है और सपोज ये वेक्टर बी है। अब हमको इन दोनों का प्रोडक्ट करना है। तो ए और बी का जो प्रोडक्ट होता है, इसके लिए जो फार्मूला होता है उसको हम लिखते हैं वेक्टर ए और बीच में डॉट का सिंबल लगाते हैं वेक्टर बी, इसीलिए इसका नाम डॉट प्रोडक्ट है। मतलब डॉट से इसको आइडेंटिफाई करते हैं, जब ए और बी के बीच में डॉट हो तो डॉट प्रोडक्ट कहलाता है। और इसका जो फार्मूला है वो होगा mod of vector A into mod of vector B into cos theta. मैंने आपको बताया था कि मॉड ऑफ वेक्टर ए मतलब स्केलर होता है, किसी भी वेक्टर का जो मॉडुलस वैल्यू है वो स्केलर होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो दैट इक्वल, इसको हम क्या लिख सकते हैं, दैट इंप्लाइज, आगे हम लिख सकते हैं इसको A dot B equal to हो जाएगा ए बी कॉस थीटा। तो A dot B equal to A B cos theta होता है। ये जो A B cos theta formula आया, इसी से हमको क्या करते हैं, डॉट प्रोडक्ट हमको करना होता है। और यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात आपको ध्यान देना है कि इसका जो रिजल्ट आएगा वह स्केलर आएगा, इसका जो रिजल्ट स्केलर आएगा इसीलिए इसका नाम क्या है, स्केलर प्रोडक्ट है। मतलब इसमें जो फाइनल रिजल्ट आता है वो स्केलर फॉर्म में आता है, इसलिए इसका नाम स्केलर प्रोडक्ट है। अब यहाँ पर हमको देखना है कि हमने जो अभी यूनिट वेक्टर्स पढ़ा, अभी हमने एक्स वाई और जेड एक्सिस का जो यूनिट वेक्टर पढ़ा, वो एक्स वाई जेड का जो यूनिट वेक्टर है वह डॉट प्रोडक्ट में किस तरह से बिहेव करता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम निकालते हैं dot product of dot product of unit vectors. Unit vector के डॉट प्रोडक्ट्स किस तरह से होते हैं, तो सब पहले हम खुद का खुद के साथ डॉट प्रोडक्ट करते हैं। For example I cap dot I cap, I cap dot I cap के साथ यदि हम इसको मल्टीप्लाई करें तो यहाँ पर फार्मूला क्या कहता है, mod of A into mod of B, मतलब आई कैप का मॉड। तो आई कैप का मॉड कितना होगा, वन होगा, क्योंकि यूनिट वेक्टर है। दूसरे वाले आई कैप का भी मॉड वन होगा और कास का यहाँ पर वैल्यू कितना होगा, जीरो डिग्री। क्यों होगा, क्योंकि आई कैप आई कैप के साथ में जीरो डिग्री का एंगल बनाएगा, दोनों एक्स एक्सिस पर हैं, तो जब दोनों वेक्टर एक्स एक्सिस पर होंगे तो नेचुरली यहाँ पर उनका जो डॉट प्रोडक्ट है, सॉरी उनके बीच का जो एंगल है वो जीरो डिग्री होगा। तो यहाँ पर जीरो डिग्री इसका एंगल हो जाएगा और कास जीरो वन होता है, that means one into one into one that equal to one. तो यहाँ से क्या रिजल्ट फाइंड होता है अपने को, I dot I equal to one होता है। सिमिलरली यदि हम जे डॉट जे करें तो वह भी वन होगा और के के साथ में के का भी डॉट प्रोडक्ट करें तो वह भी वन होगा। तो यहाँ से हमको क्या रिजल्ट फाइंड होता है, कि आई कैप का आई कैप के साथ में डॉट प्रोडक्ट, जे कैप का जे कैप के साथ में डॉट प्रोडक्ट और के कैप का के के साथ में डॉट प्रोडक्ट क्या होता है, वह यूनिट होता है, वन के इक्वल होता है। अब हम यहाँ पर देखें एक का दूसरे के साथ में डॉट प्रोडक्ट, जैसे हम आई कैप का हम सपोज जे कैप के साथ में डॉट प्रोडक्ट करते हैं तो आई कैप का जब जे कैप के साथ में मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, देखा इसका यूनिट वेक्टर वन, तो ये वन हो जाएगा, ये इंटू वन हो जाएगा। अब यहाँ पर हो जाएगा cos 90 degree. Cos 90 degree क्यों होगा, क्योंकि आई कैप एक्स एक्सिस का है और जे कैप वाई एक्सिस का है, और एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के बीच में 90 डिग्री का एंगल होता है, इसलिए कास 90 होगा और कास 90 जीरो होता है तो पूरा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। कास 90 जीरो होने का जीरो हो जाएगा। सिमिलरली यदि हम जे का यदि हम जे का के के साथ में डॉट प्रोडक्ट करें तो वह भी जीरो होगा, और यदि हम के का आई के साथ में डॉट प्रोडक्ट करेंगे तो वह भी जीरो होगा। इस प्रकार से यहाँ से क्या पता चलता है कि खुद का खुद के साथ में जब डॉट प्रोडक्ट होगा तो वन होगा, और एक का दूसरे के साथ में जब डॉट प्रोडक्ट होगा तो जीरो होगा, क्योंकि वहाँ पर थीटा 90 डिग्री हो जाता है। ओके, अब हमको कुछ एग्जाम्पल देखना है कि हम डॉट प्रोडक्ट किस तरह से करते हैं। ये तो फार्मूला हुआ, ये मैंने आई जे का आपको डॉट प्रोडक्ट बताया। अब हम कुछ एग्जाम्पल देखते हैं इसके कि किस तरह से हम डॉट प्रोडक्ट करते हैं। तो सपोज हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं यहाँ पर कि मैंने सपोज एक वेक्टर लिया ए, सपोज वेक्टर ए का value suppose two i cap plus j cap plus three k cap, ऐसा हमने एक वेक्टर ले लिया और एक दूसरा वेक्टर ले लिया b equal to suppose i cap plus four j cap minus k cap, ऐसा हमने टू वेक्टर्स ले लिया। अब ये दोनों वेक्टर का हमको करना है डॉट प्रोडक्ट। जब दोनों का हमको डॉट प्रोडक्ट करना है तो डॉट प्रोडक्ट हम किस तरह से करेंगे, देखो यहाँ से देखो, that implies therefore A dot B, तो A dot B, A dot B हमको करना है तो ए का वैल्यू कितना होगा, two i cap plus j cap plus three k cap, ये होगा। और डॉट का यहाँ पर आप सिंबल लगाओगे और डॉट हो जाएगा i cap plus four j cap minus k cap, ऐसा इस तरह से। अब यहाँ पर सिंपल जैसे मल्टीप्लाई होता है अलजेब्रा में वैसे मल्टीप्लाई होगा। दैट मीन्स यहाँ पर जो टू आई कैप है ये टू आई कैप का इसके साथ भी मल्टीप्लाई होगा, इसके साथ भी होगा, इसके साथ भी होगा, लेकिन हमको उसको सबके साथ में मल्टीप्लाई करने का जरूरत नहीं है। सबके साथ मल्टीप्लाई करने की जरूरत क्यों नहीं है, क्योंकि जब आई का आई के साथ मल्टीप्लाई होगा तब तो वन होगा, लेकिन आई का जब जे के साथ मल्टीप्लाई होगा तो जीरो हो जाएगा। अभी हमने पढ़ा है कि I dot जे जीरो होता है, तो उसके साथ वो मल्टीप्लाई नहीं होगा। और जब आई का हम के के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो वह भी मल्टीप्लाई नहीं होगा, क्योंकि वह भी जीरो हो जाएगा। इसका मतलब सीधा हम एक रूल बना लें कि हम आई का सिर्फ आई के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, जे का जे के साथ करेंगे और के का के के साथ करेंगे। हालांकि सबका मल्टीप्लाई हो रहा है, लेकिन जीरो रिजल्ट होने के कारण हम उसको शो नहीं करते। ओके, तो दैट इक्वल, अब इसका मल्टीप्लिकेशन कैसे होता है, इसका जो टू आई का कोफिशिएंट है टू और यहाँ पर आई का कोफिशिएंट कुछ नहीं मतलब वन है, तो इनके कोफिशिएंट का मल्टीप्लाई होगा टू इंटू वन मतलब टू होगा और I dot I multiply होके वन होगा। सिमिलरली जे का कोफिशिएंट यहाँ पर वन है और जे का कोफिशिएंट यहाँ पर फोर है, तो वन इंटू फोर कितना हो जाएगा फोर, ये हो गया प्लस फोर। यहाँ पर के का कोफिशिएंट थ्री है, यहाँ पर इसका कोफिशिएंट माइनस वन है, तो थ्री माइनस वन कितना हो जाएगा माइनस थ्री हो जाएगा। इस प्रकार से ये सिक्स माइनस थ्री मतलब थ्री, ये इसका आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पर आप देखो ये जो फाइनल आंसर आया है यह एक स्केलर क्वांटिटी है, थ्री एक स्केलर क्वांटिटी है और इसीलिए क्या बोलते हैं डॉट प्रोडक्ट का जो वैल्यू है, डॉट प्रोडक्ट का जो वैल्यू है वो स्केलर आता है और इसी कारण इसको क्या कहा जाता है, स्केलर कहा जाता है। अब physics में इसका एप्लीकेशन कैसे होता है, physics में बहुत से एप्लीकेशन है, जब हम इसमें physics में अपन पढ़ेंगे तो ध्यान देंगे, आपको बताएंगे पूरा कि जैसे हमको कहीं पर वर्क निकालना है तो वर्क इक्वल टू हमको पता है कि एफ डॉट डी होता है। वर्क इक्वल टू, यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ इसका यूज, तो ठीक है, W equal to F dot D होता है, मतलब यहाँ पर फोर्स है, डी डिस्प्लेसमेंट है। तो मान लो हमको किसी न्यूमेरिकल में फोर्स दिया है, डिस्प्लेसमेंट वेक्टर फॉर्म में दिया हुआ है, तो हम ये दोनों का डॉट प्रोडक्ट करेंगे और डॉट प्रोडक्ट करने के बाद क्या है वर्क निकालेंगे। ऐसे बहुत से एग्जाम्पल हैं। मतलब physics में कहीं पर भी जब हम किसी फार्मूला में डॉट प्रोडक्ट आता है तो इस प्रकार से डॉट प्रोडक्ट का यूज करके वहां पर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ओके, तो ये है हमारा डॉट प्रोडक्ट और डॉट प्रोडक्ट के एग्जाम्पल कि किस तरह से हम डॉट प्रोडक्ट करते हैं। ओके, अब हम नेक्स्ट देखते हैं क्रॉस प्रोडक्ट। तो अगला हमारा जो कॉन्सेप्ट है वो क्या है, वेक्टर प्रोडक्ट, जिसको हम क्रॉस प्रोडक्ट भी कहते हैं। अब क्रॉस प्रोडक्ट में क्या होगा, इसका फार्मूला देखो आप, जैसे टू वेक्टर्स है तो ए, अब इसके बीच में क्रॉस का साइन होता है इसलिए हमको ए क्रॉस बी कहते हैं। ये क्या कहलाता है, क्रॉस प्रोडक्ट कहलाता है। तो ए क्रॉस बी का जो फार्मूला होता है वो होता है vector A into vector B और इंटू यहाँ पर क्या होता है साइन थीटा। यहाँ पर ध्यान रखना कि यहाँ पर हम एक एन कैप का मल्टीप्लाई शो करके दिखाते हैं, हालांकि इसको लिखना नेसेसरी नहीं होता। नेसेसरी क्यों नहीं होता, इसका रीजन समझो। एन कैप मतलब यूनिट वेक्टर है और unit vector that means one को हम कहीं भी मल्टीप्लाई कर सकते हैं। जैसे अलजेब्रा में कहीं पर लिखा हुआ है फोर, तो फोर इंटू वन हम उसको लिख सकते हैं, that is also equal to four. तो वैसी वेक्टर अलजेब्रा में हम ए मतलब उसके यूनिट वेक्टर का कहीं भी मल्टीप्लाई कर सकते हैं। अब आप सोचोगे कि सर फिर क्यों कर रहे हैं, तो करने का रीजन ये है कि इसका जो मल्टीप्लाई होता है वो स्केलर क्वांटिटी आता है और एन कैप मल्टीप्लाई करके उसको वेक्टर कर देता है, क्योंकि हमने पढ़ा है कि vector equal to scalar into unit vectors, ये मैंने आपको फंडामेंटल में बताया वेक्टर का, इसलिए। लेकिन इसको हमको शो करना जरूरी नहीं होता, वो इसलिए क्योंकि हमको वन है तो मैग्नीट्यूड में उसका कोई फर्क नहीं पड़ता, इसलिए हम उसको नहीं लिखते, ठीक है। तो आपके नॉलेज के लिए मैं बता दिया, बाकी उसको लिखने का जरूरत नहीं है। नेक्स्ट लाइन में इस फार्मूला को हम लिखें तो ये हो जाएगा A B sine theta, mod of A scalar A हो गया, mod of B scalar B हो गया, साइन थीटा साइन थीटा। और ध्यान रखना ये जो रिजल्ट आएगा, यहाँ पर ये जो रिजल्ट आएगा ए क्रॉस बी का, वह वेक्टर क्वांटिटी होता है, यह वेक्टर क्वांटिटी होता है, इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, वेक्टर प्रोडक्ट कहते हैं। A cross B equal to A B sine theta. और अभी मैं आपको करके दिखाऊंगा कि इसका जो फाइनल रिजल्ट है वह वेक्टर फॉर्म में आता है, इसलिए हम इसको वेक्टर प्रोडक्ट कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर वेक्टर प्रोडक्ट का मतलब यही है, यह जो वेक्टर प्रोडक्ट लिखा है इसका मतलब यही है, ये आपको ध्यान में रखना है। अब यहाँ पर हम देखें कि यूनिट वेक्टर्स के वेक्टर प्रोडक्ट क्या होते हैं या क्रॉस प्रोडक्ट क्या होता है। जैसे हमने पीछे देखा कि यूनिट वेक्टर्स के डॉट प्रोडक्ट कैसे होते हैं, वैसे ही हम यहाँ पर देखेंगे cross product are, cross product of unit vectors. Unit vector के हम क्रॉस प्रोडक्ट देखते हैं तो यूनिट वेक्टर्स के क्रॉस प्रोडक्ट किस तरह से होगा, देखो फर्स्ट अपन देखते हैं I cross I, I cross I, I cross I equal to one into one और इंटू क्या हो जाएगा, इसमें साइन होता है तो साइन जीरो, क्यों आई आई के साथ में जीरो डिग्री बनाएगा और क्रॉस प्रोडक्ट में साइन होता है, ठीक है, डॉट प्रोडक्ट में क्रॉस था, साइन जीरो का वैल्यू जीरो होता है तो मल्टीप्लाई करके क्या करेगा, सबको जीरो कर देगा, तो that equal इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो। सिमिलरली यदि हम जे क्रॉस जे करें, जे क्रॉस जीरो जे करें वह भी जीरो आएगा, और यदि हम के क्रॉस के करें, के क्रॉस के करें तो वह भी जीरो आएगा, ये होता है, ठीक है। तो इसका वैल्यू ये हो जाता है। सेकंड में यदि हम एक का दूसरे के साथ में करें, आई क्रॉस यदि हम क्या करें, जे करें, तो आई क्रॉस जे करेंगे तो वन इंटू वन इंटू, अब यहाँ पर होगा साइन नाइन्टी डिग्री, क्योंकि आई जो है जे के साथ में 90 डिग्री का एंगल बनाएगा, साइन 91 होता है तो सब का मल्टीप्लीकेशन होकर कितना हो जाएगा, ये वन होगा। उसी तरह से हम इसको क्या लिख सकते हैं, J cross K, J cross K equal to one हो जाएगा और K cross I, K cross I भी वन हो जाएगा। इस तरह से ये इसका क्रॉस प्रोडक्ट जीरो और इसका क्रॉस प्रोडक्ट वन होता है, ठीक है। एक महत्वपूर्ण बात याद ध्यान रखना, पीछे भी मैं नहीं बता पाया, बताता हूँ अभी। यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात आप नोट करके ध्यान रखना, वो ये है कि ए क्रॉस बी का जो वैल्यू होता है वह माइनस बी क्रॉस ए होता है। कहने का मतलब ये कि ए और बी के यदि ऑर्डर को चेंज कर दिया जाए तो वेक्टर निगेटिव हो जाता है। उसका रीजन क्या है, क्योंकि ये वेक्टर क्वांटिटी है और आपको पता है कि वेक्टर क्वांटिटी में ऑर्डर चेंज करें तो डायरेक्शन चेंज हो जाता है। इस तरह से A cross B equal to minus B cross A होता है, लेकिन हम पीछे बात करें तो पीछे यहाँ पर ऐसा नहीं होता। यहाँ पर भी मैं आपको नोट करके बता देता हूँ, वो ये कि A dot B is equal to B dot A. कहने का मतलब ए डॉट बी जो होता है वह बी डॉट ए के इक्वल होता है, माइनस नहीं होता, ठीक है, माइनस नहीं होता क्योंकि स्केलर क्वांटिटी है और स्केलर क्वांटिटी में डायरेक्शन का कोई रोल नहीं है। तो ये बात ध्यान में रखना, A dot B equal to B dot A, लेकिन यहाँ पर A cross B, A cross B equal to minus B cross A होता है, इस बात को ध्यान रखना। तो ये हो गया क्रॉस प्रोडक्ट। अब हम देखते हैं क्रॉस प्रोडक्ट के कुछ एग्जाम्पल कि किस तरह से क्रॉस प्रोडक्ट किया जाता है। क्रॉस प्रोडक्ट थोड़ा सा डिफिकल्ट है डॉट प्रोडक्ट से, इसलिए थोड़ा ध्यान से समझना। यहाँ पर हम एक एग्जाम्पल ले लें इसका। सपोज हमने एक एग्जाम्पल लिया कि एक वेक्टर अपने पास है, ये vector A equal to suppose I cap plus two J cap plus suppose three K cap है, और हमने एक वेक्टर ले लिया B equal to suppose two I cap plus J cap plus four K cap, ऐसा मान लो अपने पास टू वेक्टर है। अब ये दोनों वेक्टर का हमको क्रॉस प्रोडक्ट करना है, तो दोनों वेक्टर का क्रॉस प्रोडक्ट करने के लिए हम इस तरह लिखेंगे ए क्रॉस बी। तो क्रॉस प्रोडक्ट करने का एक रूल होता है इसमें, और उस रूल को हम बोलते हैं डिटर्मिनेंट्स। आप ट्वेल्थ क्लास में mathematics में आप डिटर्मिनेंट्स पढ़ोगे। डिटर्मिनेंट्स मतलब एक mathematics है, यहाँ पर हम टू पैरेलल लाइन के बीच में इसको रो और कॉलम में अरेंज करते हैं, ठीक है। तो ये mathematics जो हम पढ़ने जा रहे हैं इसको बोलते हैं डिटर्मिनेंट्स। maths वाले स्टूडेंट इसको maths में पढ़ेंगे, लेकिन बायो वाले नहीं पढ़ेंगे, यही पढ़ेंगे बस जो मैं पढ़ा रहा हूँ। तो इसको डिटर्मिनेंट्स कहा जाता है। और डिटर्मिनेंट्स में हम क्या करते हैं, एलिमेंट्स को रो और कॉलम में हम अरेंज करते हैं, ठीक है। रो और कॉलम में इसको हम अरेंज करते हैं। किस तरह से अरेंज करते हैं देखो, सबसे पहले जो हॉरिजॉन्टल लिखा जाता है, जो हॉरिजॉन्टल लिखा जाता है उसको रो कहते हैं। तो उसमें सबसे पहले रो में लिखेंगे आई कैप, जे कैप और के कैप। तो सबसे पहले हम आई जे के कैप को अपन यहाँ पर लिखेंगे ऐसा। सेकंड रो में इसके कोफिशिएंट को लिखेंगे, यहाँ पर इसका कोफिशिएंट कुछ नहीं मतलब वन है, तो वन टू थ्री, तो सेकंड रो में हम लिखेंगे वन टू थ्री ऐसा लिखेंगे। फिर थर्ड रो में इसके कोफिशिएंट को लिखेंगे टू, यहाँ पर कुछ नहीं मतलब वन है, तो हो गया वन और फोर। तो इस तरह से रो और कॉलम में एलिमेंट्स को अरेंज किया जाता है, ठीक है। तो पहला काम क्या बताया मैंने, सबसे पहला काम हमारा क्या है, एलिमेंट्स को रो और कॉलम में अरेंज करना, ठीक है। ये रो कहलाता है, यहाँ पर मैं लिख भी देता हूँ, जो हॉरिजॉन्टल लिखा जाता है उसको हम रो कहते हैं और जो वर्टिकल लिखा जाता है उसको हम कॉलम कहते हैं। तो रो और कॉलम में अरेंज करने का जो mathematics है उसी को हम डिटर्मिनेंट्स कहते हैं। अब मैं आपको यहाँ पर समझाता हूँ कि डिटर्मिनेंट्स को सॉल्व कैसे करते हैं। ये तो होगा डिटर्मिनेंट्स, अब इसको हम सिंप्लीफाई कैसे करते हैं। तो सिंप्लीफाई करने का तरीका बहुत ध्यान से समझना। सिंप्लीफाई करने के लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम इस एलिमेंट्स के लिए सॉल्व करेंगे। जब हम इस एलिमेंट्स के लिए सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर कैसे सॉल्व करेंगे, देखो इस एलिमेंट्स के लिए सॉल्व करने पर हम यहाँ पर इसके रो और कॉलम को छोड़ देंगे, इसके रो और कॉलम को छोड़ देंगे। कहने का मतलब यह है कि इसका रो ये है, इसका रो ये है और इसका कॉलम ये है, ऐसा। तो इसके रो और कॉलम के एलिमेंट्स को छोड़ देंगे। बहुत ध्यान से समझना, जब हम आई कैप के लिए सॉल्व करेंगे तो आई कैप के रो और कॉलम के एलिमेंट्स को छोड़ देंगे तो ये फोर एलिमेंट्स बचेंगे। और ये फोर एलिमेंट्स फिर कैसे सिंप्लीफाई होगा, देखो हम दैट इक्वल टू लिखेंगे आई कैप, ये आई कैप और अंडर ब्रैकेट इनका मल्टीप्लीकेशन कैसे होगा, इसका मल्टीप्लीकेशन इसके साथ होगा, टू का फोर के साथ क्रॉस मल्टीप्लीकेशन होता है, और थ्री का वन के साथ में होगा। तो पहले टू का फोर के साथ में होगा, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ टू क्रॉस फोर और माइनस फिर थ्री का वन के साथ में होगा तो थ्री इंटू वन हो जाएगा, ये ऐसा होगा। इसके बाद हम क्या करेंगे, अब माइनस लिखेंगे, प्लस के बाद माइनस लिखेंगे, और अब हम जे का लिखेंगे। अब हम लिखेंगे किसको, जे कैप को। तो अब हम सॉल्व करेंगे जे कैप के लिए। जे कैप के लिए भी मैं आपको डॉटेड लाइन से घेर देता हूं ताकि आपको समझ में आए। ये अब इसके रो को और कॉलम को और इसके रो को हम छोड़ देंगे, जो ब्लू कलर से मैंने घेरा हुआ है देखो, इसको हम छोड़ देंगे। तो कौन कौन सा एलिमेंट बचेगा, वन, थ्री और टू और फोर। ध्यान रखना प्लस के बाद हमको माइनस लिखना है। वैसे प्लस लिखने का भी मेथड होता है, लेकिन मैं आपको कई तरीके से बता के उलझाना नहीं चाहता, क्योंकि क्या है ये बेसिक मैथमेटिकल टूल्स है, यहाँ पर ज़्यादा मैं उलझा दूंगा तो आपको कन्फ्यूज़न आएगा। तो सीधा आप प्लस के बाद माइनस लिखना और फिर आगे कैसे सॉल्व करते हैं देखो। इसके बाद हम क्या करेंगे, ये मैं बोला ये रो और कॉलम को छोड़ेंगे तो वन का फोर के साथ मल्टीप्लाई होगा, वन इंटू फोर, ये वन का ये फोर के साथ मल्टीप्लाई होगा और ये थ्री का ये टू के साथ में मल्टीप्लाई होगा और माइनस होगा बीच में, तो थ्री इंटू कितना हो गया टू, और उसके बाद फिर के कैप होगा। ठीक है, पहले आई कैप फिर माइनस जे कैप फिर के कैप। अब के कैप के लिए जब हम सॉल्व करेंगे तो के कैप के लिए क्या करेंगे, अब उसके रो और कॉलम को छोड़ देंगे, तो इसका जो कॉलम है ये है, देखो ग्रीन कलर से मैं कर रहा हूँ, और रो इसका ये है। ऐसा आप लोग नहीं करना, मैं समझाने के लिए कर रहा हूँ ये इस तरह से। तो ग्रीन कलर से जो मैंने यहाँ पर राउंड किया हुआ है, इस रो और कॉलम को छोड़ दो तो ये एलिमेंट्स बचेंगे one two two one, one two two one, ये बचेंगे। तब हम इसको किस तरह से लिखेंगे, ध्यान देना। अब पहले किसका मल्टीप्लाई करेंगे हम, वन का वन के साथ में मल्टीप्लाई करेंगे, तो वन इंटू वन और माइनस होगा फिर टू इंटू टू, ये हो जाएगा टू इंटू टू। इस तरह से हम इसको मल्टीप्लाई करते हैं। जैसे कहीं पर कोई इसको जे लिखना चाहे और उसको प्लस लिखना चाहे तो उसमें हम इसको पहले उसको बाद में लिखते हैं, तब भी सही है वो। क्या है, कई बार हो सकता है आप दूसरे राइटर का बुक पढ़ोगे या कोई टीचर आपको और एक्सप्लेन करेगा और यहाँ पर वो प्लस लिख दिया, फिर बोलोगे अरे सर तो माइनस सिखाए थे, तो ऐसा नहीं है, यहाँ प्लस भी कर सकते हो, लेकिन उस टाइम में ये वाला एलिमेंट पहले और ये वाले वन बाद में बनेगा। लेकिन बहुत कंफ्यूजन है, मैं आपको सजेस्ट करता हूँ आप इसी तरह से उसको बनाओ। ओके, अब इसको हम आगे सिंप्लीफाई करें तो क्या होगा, अब मैं लिखता हूँ दैट इक्वल, अब मैं यहाँ डायरेक्ट लिखता हूँ फोर टू जा एट माइनस थ्री, एट में थ्री को माइनस करूँगा तो फाइव होगा, तो हो जाएगा फाइव आई कैप। इसके बाद देखो ये होगा फोर माइनस सिक्स, ये four minus six, four minus six minus two होगा, माइनस माइनस का मल्टीप्लाई होकर हो जाएगा प्लस, तो हो जाएगा टू जे कैप। और उसके बाद यहाँ पर देखो one minus four, one minus four मतलब माइनस थ्री, तो ये हो जाएगा माइनस थ्री के कैप। इस तरह से यहाँ पर जो आया है ये इसका फाइनल रिजल्ट है, यही इसका आंसर है। और देखो ये किस फॉर्म में है, यह वेक्टर फॉर्म में है। आप रिजल्ट को देखो, यह वेक्टर फॉर्म में है किस, क्योंकि इसमें आई जे के है, इसलिए वेक्टर प्रोडक्ट का जो रिजल्ट है वह वेक्टर फॉर्म में ही होता है। वेक्टर प्रोडक्ट का जो रिजल्ट है वह वेक्टर फॉर्म में होता है, ठीक है, इसलिए आप इसको ध्यान में रखो। एनी प्रॉब्लम क्लियर ना यहाँ तक? चलिए ठीक है, तो इस तरह से हम इसको डिटर्मिनेंट्स फॉर्म में लिखते हैं। ये हमारा हो गया प्रोडक्ट कंप्लीट। और हमारा वेक्टर का एक चीज़ और मेरे को आपको बताना है, वो है वेक्टर कंपोनेंट्स, ठीक है। किसी भी वेक्टर का जो कंपोनेंट्स होता है, या कहना चाहिए उसका resolution of the vector, vector को किस तरह से रिजॉल्व करके उसके पार्ट को लिखते हैं, ये physics में बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। तो ये मैं आपको बता देता हूँ, उसके बाद वेक्टर हमारा कंप्लीट हो जाएगा। मैं उसको कंपोनेंट से लिख देता हूँ या रिजॉल्यूशन, कंपोनेंट्स ऑफ वेक्टर। किसी भी वेक्टर का कंपोनेंट्स कैसे फाइंड करते हैं, ये क्या चीज़ है, इसका बहुत ज़्यादा यूज़ होगा। मैं यहीं पर लिख देता हूँ, इतना यूज़ होगा, इतना यूज़ होगा कि आप इसको काउंट नहीं कर पाओगे कि कितना यूज़ हो रहा है। बोलोगे कि सर ये तो ऐसा टॉपिक है कि हर दो चार टॉपिक के बाद यही यूज़ हो रहा है, इलेवंथ क्लास में भी, ट्वेल्थ क्लास में भी, न्यूमेरिकल्स में भी। तो आपको उसको ध्यान से समझना है कि वेक्टर कंपोनेंट्स कैसे होता है। यहाँ पर देखो, यहाँ पर मैं टू एक्सिस ड्रा कर रहा हूँ। सपोज ये एक एक्स एक्सिस है और सपोज ये वाई एक्सिस है। ये टू एक्सिस है, ये हॉरिजॉन्टल है, वर्टिकल है, और इसके बीच में कोई वेक्टर क्वांटिटी है। सपोज इस वेक्टर क्वांटिटी को मैंने ये ले लिया, एफ ले लिया। सपोज ये फोर्स है, इमेजिन करो कि मैंने इधर फोर्स ले लिया ऐसा, ये एग्जाम्पल के लिए आपको समझा रहा हूँ। ये एफ एक फोर्स है। अब ये है एक्स एक्सिस और ये है वाई एक्सिस। एक्स एक्सिस को मैं एच कह रहा हूँ, एच फॉर हॉरिजॉन्टल, और इसको मैं वी कह रहा हूँ, वी फॉर वर्टिकल। अब यहाँ पर देखो, सपोज ये एंगल थीटा है, सपोज ये एंगल थीटा है, तो इस थीटा एंगल के लिए यहाँ पर मैं यदि परपेंडिकुलर ड्रा कर दूं तो ये एक राइट एंगल ट्राइंगल बन जाएगा। अब यहाँ पर एक राइट एंगल ट्राइंगल बनेगा, तो इस राइट एंगल ट्राइंगल में suppose O A B, O A B, तो इन राइट एंगल ट्राइंगल In right angle triangle O A B, O A B इस ट्राइंगल में यदि मैं निकालना चाहूँ क्या, साइन थीटा, ठीक है, इस ट्राइंगल में यदि मैं साइन थीटा निकालना चाहूँ तो क्या निकालूंगा, साइन थीटा इक्वल टू क्या होगा, परपेंडिकुलर अपान हाइपोटेनियस। तो देखो परपेंडिकुलर ये है जो कि क्या है, ए बी है, तो परपेंडिकुलर क्या होगा, ए बी होगा, और अपान हाइपोटेनियस क्या होगा, ओ ए होगा, ये ओ ए होगा। दैट इंप्लाइज, अब आगे मैं लिखूं इसको साइन थीटा इक्वल टू, देखो ये जो ए बी है ये इसका वर्टिकल कंपोनेंट है, वी है, तो इसको मैंने लिख दिया वी, और ओ ए, अब देखो ओ ए क्या है, फोर्स है एफ, इस तरह से। तो दैट इंप्लाइज यदि मैं वी निकालना चाहूँ तो एफ इधर आके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो एफ साइन थीटा होगा। इस प्रकार से आप देखो इसका जो वर्टिकल कंपोनेंट है, ये वर्टिकल कंपोनेंट का वैल्यू कितना निकल गया, एफ साइन थीटा, ये एफ साइन थीटा निकल गया। अब इसी तरह से मान लो मेरे को हॉरिजॉन्टल निकालना है, तो हॉरिजॉन्टल निकालने के लिए इसी ट्राइंगल में हम कॉस थीटा निकालते हैं। यदि हम इसमें कॉस थीटा निकालें तो cos theta equal to base upon hypotenuse होगा। अब बेस क्या है, ओ बी है, देखो बेस ओ बी है और ओ ए, तो ओ बी अपान ओ ए होगा। इस प्रकार से इसको हम क्या लिख सकते हैं, O B upon O A. That implies, आगे इसको सॉल्व करो तो cos theta equal to O B, देखो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है एच और ओ ए तो एफ है, that implies H equal to क्या हो जाएगा, एफ कॉस थीटा। तो यहाँ से देखो ये एफ कॉस थीटा के इक्वल हो गया। तो यहाँ से हमको दो बात पता चला कि vertical component F sine theta हुआ और हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट वो एफ कॉस थीटा हुआ। मतलब एच को हम यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, एफ कॉस थीटा लिख सकते हैं, that equal to F cos theta. तो देखो इसका एफ कॉस थीटा इसका कंपोनेंट हो गया। तो यहाँ पर horizontal component F cos theta हुआ, vertical component F sine theta हुआ। अब इस तरह से हम इसके कंपोनेंट्स फाइंड करते हैं, मतलब उसको हमने रिजॉल्व किया, वेक्टर को रिजॉल्व पार्ट अलग अलग पार्ट में रिजॉल्व किया। अब यहाँ पर प्रॉब्लम ये आता है कि जब स्टूडेंट इसको कहीं यूज करता है, जब आप कहीं पर इसको यूज करोगे किसी न्यूमेरिकल्स में, किसी फिगर में, किसी बहुत कॉम्प्लिकेटेड फिगर के छोटे से पार्ट में, तो साइन कास के साथ में बहुत कंफ्यूजन होता है। साइन और कास के साथ में बहुत कंफ्यूजन होता है। ये मैंने अपने इतने लॉन्ग टीचिंग एक्सपीरियंस में देखा है कि साइन वाले को कास लिख डालते हैं, कास वाले को साइन लिख डालते हैं। तो यहाँ पर मैं हिंदी में, यहाँ पर मैं हिंदी में आप लोग को ट्रिक्स बता रहा हूँ, यह नोट करके लिखा रहा हूँ मैं, ये ट्रिक्स है हमारा, याद रखने का ट्रिक्स है। ये मैं हिंदी में बता रहा हूँ क्योंकि हिंदी में स्लोगन अच्छा बनता है और हिंदी इतना आप समझ सकते हो। तो यहाँ पर देखो ये थीटा है, ये थीटा है और ये थीटा का पास वाला साइड है और ये थीटा का दूर वाला साइड है। ये थीटा का पास वाला साइड है, देखो थीटा से लगा हुआ है और थीटा से दूर वाला है, तो पास वाले में कास है और दूर वाले में साइन है। तो आप क्या करोगे मालूम, आप ऐसे याद रखना कि थीटा के पास ऐसा लिख लेना, थीटा के पास, ये मैं हिंदी में लिख रहा हूं, थीटा के पास, तो थीटा के पास कास, थीटा के पास कास, बस इतना याद रखो, तो दूसरा वाला तो साइन अपने आप हो जाएगा। तो कभी भी कहीं पर आपको वेक्टर रिजॉल्व करना होगा तो आपको कोई टेंशन नहीं है, आप सीधा देखना थीटा को, तो थीटा से लगा हुआ साइड जो होगा उसको आप कास करना बिना सोचे बिना कंफ्यूजन के। यदि थीटा के साथ में लगा हुआ साइड है तो थीटा के साथ में लगे हुए साइड को आप तुरंत कास लिखना और दूसरे को फिर आप साइन लिखना, तो अपने आप हो जाएगा। तो थीटा के पास कास होगा, ये हम पास और कास का, ठीक है, पोएट लोग के जैसे हमने यहाँ पर, कवि लोग के जैसे हमने यहाँ तुकबंदी लगाया है, पास कास। ऐसा सब स्टूडेंट को याद रखता है, हम ऐसी ट्रिक सिखाते हैं, पास कास, तो कभी कंफ्यूजन नहीं होता। थीटा के पास आया तुरंत कास लिखो, वो क्या होगा, कौन परपेंडिकुलर कौन हाइपोटोनियस, को क्या, खासकर बायो के स्टूडेंट, वो बायो के स्टूडेंट बहुत कंफ्यूज हो जाता है, सर ये परपेंडिकुलर ये थीटा है क्या, कुछ नहीं, थीटा के पास कास, तो थीटा के पास आप कास लिख दोगे और आप फ्री, उसके बाद आपको कोई ज़्यादा टेंशन नहीं। तो ये हो गया हमारा वेक्टर का पार्ट कंप्लीट। ओके, वेक्टर के पार्ट के बाद हमारा एक बहुत इंपॉर्टेंट mathematics पढ़ना होता है जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं आपको बोला कि दो maths का बहुत ज़्यादा यूज़ होगा। तो नेक्स्ट पार्ट क्या है हमारा, Calculus. तो अब हम स्टार्ट करते हैं Calculus. ओके, चलिए, तो Calculus को हम देखें, और Calculus हमारा बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। और Calculus पढ़ाने के पहले मैं एक चीज़ आपको बता दूं कि एक तो इसका यूज़ बहुत ज़्यादा होगा। NEET में जब न्यूमेरिकल सेलेक्ट किया जाता है तो मेरा अभी तक का गेसिंग है कि NEET में ज़्यादातर न्यूमेरिकल्स या ज़्यादातर क्वेश्चन इंटीग्रेशन या डिफरेंशिएशन पर बेस्ड होते हैं, क्योंकि एग्जामिनर को या क्वेश्चन पेपर सेलेक्टर को पता है कि ये बायो के स्टूडेंट बनाएगा, और बायो के स्टूडेंट बनाएगा तो नेचुरली वो Calculus इलेवेंथ क्लास टेंथ क्लास तक नहीं पढ़ा होता, और जब इलेवन ट्वेल्थ में जाके Calculus को अच्छा करेगा तभी इसको बना पाएगा, तो थोड़ा उसका डिफिकल्टी लेवल अच्छा होता है। तो मैंने गेस किया है कि Calculus पर बेस्ड क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं और न्यूमेरिकल्स में इसका बहुत ज़्यादा जरूरत पड़ता है, इसलिए सभी स्टूडेंट को, वैसा तो ऐसा नहीं कि maths वालों को नहीं करना है, maths वालों के लिए ईजी इसलिए हो जाता है क्योंकि वो ट्वेल्थ में बहुत डेप्थ में Calculus पढ़ते हैं mathematics में, तो उनको ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ता। ऐसे भी mathematics वालों को physics का न्यूमेरिकल्स और कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा कोरिलेट करता है, इसलिए जब भी मैं बेसिक मैथमेटिकल टूल्स का क्लास लेता हूँ तो मेरा फोकस बायो के स्टूडेंट पर ज़्यादा होता है, क्योंकि मैं जानता हूँ कि इनको ना बताया जाए तो ये कहाँ से पढ़ेंगे। तो मैं अपने ब्रेन में एनी टाइम इस लेक्चर को जब भी मैं देता हूँ बेसिक मैथमेटिकल टूल्स पर, तो मेरे दिमाग में हमेशा मैं एक बायो के स्टूडेंट को आइडियल फॉर्म में रखता हूँ कि भाई इसको ध्यान में रख के मुझे पढ़ाना है। maths के स्टूडेंट को ध्यान में रखूंगा तो बहुत से टॉपिक स्किप कर दूंगा, अगर ये तो ये जानता है, इसको बताने का क्या ज़रूरत है। तो ऐसा नहीं है, तो खासकर इसको बहुत ध्यान से, वैसे तो दोनों को बहुत सूक्ष्मता से पढ़ना चाहिए। ओके, तो Calculus एक ऐसा mathematics है जो बहुत यूजफुल है, बहुत बड़ा ब्रॉड है ये। और सबसे पहले मैं आपको उस महान साइंटिस्ट का नाम बता दूं, मैथमेटिशियन का, जिन्होंने Calculus दिया, वो न्यूटन है। बहुत लोग को पता नहीं होता, क्योंकि न्यूटन के बारे में ऐसा है कि 90% लोग इसको ओनली फिजिसिस्ट समझते हैं। Newton is a physics, was a physicist, physicist बस नहीं थे वो, बेसिकली न्यूटन वाज मैथमेटिशियन, वो बेसिकली मैथमेटिशियन थे और maths के हेल्प से उन्होंने physics को इतना हाइट तक पहुंचाया। ठीक है, तो Calculus न्यूटन ने दिया, Calculus का बेसिक इंट्रोडक्शन न्यूटन ने दिया। मैं आपको बता दूं Calculus में क्या-क्या पार्ट होता है। दूसरा इंपॉर्टेंट बात यह है कि Calculus में कॉन्सेप्ट से ज़्यादा इंपॉर्टेंट फार्मूला है, खासकर आपके physics के लिए। आपको बहुत ज़्यादा यहाँ Calculus के क्वेश्चन सॉल्व नहीं करने हैं, इतना ब्रॉड mathematics है ये कि आप इतना हाई लेवल का डिफरेंशिएशन थोड़ी सीखोगे physics के लिए। ओनली फार्मूला और थोड़ा उसका प्रोसेसिंग। तो 90% वर्क आपका फार्मूला लर्न करना है। मैं आपको लेक्चर स्टार्ट करने से पहले ये इसका मैं आपको बैकग्राउंड बता दूं कि आपको फार्मूला लर्न करने में जरा सा भी लापरवाही नहीं करना है। यदि आपको फार्मूला याद है तो प्रोसेस तो आप 2 मिनट में कर लोगे, खासकर physics में कोई डिफिकल्ट क्वेश्चन तो रहेगा नहीं। तो भाई फार्मूला का मैं पूरा कलेक्शन आपको यहाँ पर दूंगा अपने लेक्चर में, वहां से आप स्क्रीनशॉट ले लेना या उसको देख के नोट्स बना लेना, वीडियो को अगेन अगेन देख के नोट्स बना लेना, लेकिन फार्मूला का कलेक्शन आप जरूर कर लेना। चलिए तो हम स्टार्ट करें Calculus। Calculus के दो पार्ट होते हैं। न्यूटन ने जब Calculus बनाया तो उन्होंने बोला कि भाई Calculus का दो पार्ट होगा, एक पार्ट उसका डिफरेंशिएशन होगा, दूसरा पार्ट उसका इंटीग्रेशन कहलाता है। तो Calculus को हम टू पार्ट में पढ़ते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैं दोनों का कंपेटिवली आपको बता रहा हूँ ताकि स्टार्टिंग में इंट्रोडक्शन में मैं आपको बता सकूँ दोनों का कंपैरिजन। तो यहाँ पर देखो इसका जो फर्स्ट पार्ट है Calculus का, जो पहला इसका ब्रांच है कहना चाहिए, वो क्या कहलाता है, डिफरेंशिएशन। ये पार्ट डिफरेंशिएशन कहलाता है। और सेकंड नंबर का जो पार्ट है वो सेकंड नंबर का पार्ट इसका इंटीग्रेशन कहलाता है। ये पार्ट इसका इंटीग्रेशन कहलाता है। Differentiation and integration, differentiation और इंटीग्रेशन इसके टू पार्ट हैं। अब डिफरेंशिएशन के पार्ट में हम क्या पढ़ते हैं, इंटीग्रेशन के पार्ट में क्या पढ़ते हैं, ये हमको यहाँ पर देखना है। देखो यदि मैं इसका एल्जेब्रा के साथ में कंपैरिजन करूं, इस mathematics का यदि मैं एल्जेब्रा के साथ में कंपैरिजन करूं, तो ध्यान रखना कि डिफरेंशिएशन का रिलेशन सब्ट्रैक्शन से है और इंटीग्रेशन का रिलेशन सम से है, एडिशन से है। आप समझ सकते हो, आपको समझने के लिए बता रहा हूं ना, इसको आप कहीं डिफाइन मत कर देना, मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूं। डिफरेंशिएशन का मतलब होता है डिफरेंस, डिफरेंस फाइंड करना। डिफरेंशिएशन का मतलब डिफरेंस से है और इंटीग्रेशन का जो मतलब है एक्चुअल में सम करने से है। जब हम नंबर को सम करते हैं तो वो Calculus में इंटीग्रेशन है, और जब नंबर में हम डिफरेंस फाइंड करते हैं तो वो क्या है, डिफरेंशिएशन है। इस तरह से एल्जेब्रा के दो पार्ट के अकॉर्डिंग ही ये चलता है। डिफरेंशिएशन में डिफरेंशिएट होता है, इसको आप ऐसा समझ सकते हो, डिफरेंशिएट का मतलब होता है चीज़ों को छोटा-छोटा बांटना, छोटे-छोटे टुकड़ों में काटना, और इंटीग्रेशन का मतलब होता है वो सबको जोड़ना। जैसे हमने एक बिल्डिंग बनाया हुआ है तो बिल्डिंग में हमने बहुत से ब्रिक्स को ऐड किया है, बहुत से ब्रिक्स को हमने वॉल बनाने के लिए यूज किया है। तो आप समझ सकते हो कि वो बिल्डिंग जो है वो बहुत से ब्रिक्स का इंटीग्रेशन है। तो हमने एक बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन किया, लेकिन सपोज हम बिल्डिंग को डिसमेंटल करना चाहते हैं, तोड़ना चाहते हैं, तो जब उसको तोड़ेंगे तो उसमें छोटे-छोटे ब्रिक्स के पार्ट निकलेंगे, दैट इज डिफरेंशिएशन। तो चीज़ों को तोड़ना, चीज़ों को छोटा-छोटा करना डिफरेंशिएशन कहलाता है, और चीज़ों को क्या करना है, ऐड करना, उनको सबको ज्वाइंट करना इंटीग्रेशन कहलाता है। क्योंकि देखो होता क्या है, मैंने बहुत बार फील किया है ये बात कि हम डिफरेंशिएशन करते रहते हैं, इंटीग्रेशन करते रहते हैं, लेकिन एक्चुअल में उसका मीनिंग पता नहीं रहता अपने को कि हम कर क्या रहे हैं। हम चार फार्मूला रट लिए, डिफरेंशिएशन करना शुरू कर दिए। हम कोई फार्मूला डिराइव कर रहे हैं physics में कि हम इनफाइनाइट से किसी ऑब्जेक्ट को ग्रेविटेशन फील्ड में ला रहे हैं तो इंटीग्रेशन कर रहे हैं, वेलोसिटी फाइंड कर रहे हैं तो डिस्प्लेसमेंट को डिफरेंशिएट कर रहे हैं। अब वहाँ स्टूडेंट समझ नहीं पाता कि मैं why differentiate and why integrate, मैं क्यों डिफरेंशिएट किया। तो भाई सेंस क्लियर होना चाहिए। physics डिफिकल्ट लगने का सबसे बड़ा मैटर यही है कि सेंस गायब रहता है और वर्ड्स ब्रेन में रहते हैं, जबकि ऐसा नहीं है। सेंस के साथ वो होना चाहिए तो फिर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो थोड़ा उसको समझना। तो ये डिफरेंशिएशन है और ये क्या है, इंटीग्रेशन है। अब देखो जब हम सब्सट्रैक्ट किए तो माइनस साइन बताए कि भाई हमने बताया कि किसी को भी हमने सिखाया तो बोला कि भाई सपोज ten minus two equal to eight, तो इसके लिए हमने सिखाया कि भाई ये माइनस करने का या डिफरेंस करने का साइन है। फिर जब हमने किसी को सिखाया कि भाई ऐड करना है तो हम किसी को बोला कि ten plus two equal to twelve, ऐसा सिखाया। तो उसको हमने ये भी सिखाया कि ये जो बीच में हमने सिंबल यूज किया है वो सम का सिंबल है। मतलब हमने माइनस और प्लस करने के लिए हमने सिंबल डिसाइड किया। ये कन्वेंशन है कि शुरुआत में किसी ने वो सिंबल दिया होगा कि भाई इस साइन से हम डिफरेंस करेंगे, इस साइन से हम सम करेंगे।
तो उसी तरह से डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन को रिप्रेजेंट करने के लिए कुछ सिंबल क्रिएट किए गए, ठीक है। तो सिंबल कैसे क्रिएट किए गए, देखो डिफरेंशिएशन के लिए जो सिंबल हम यूज करते हैं वो हम लिखते हैं d by d x. D by d x मतलब डिफरेंशिएशन हो रहा है। अब यहाँ पर सवाल ये उठता है कि मैं टेन में टू को माइनस कर रहा हूँ तो मेरे पास दो नंबर हैं, एक टेन है एक टू है, तब तो माइनस हो रहा है। अकेला नंबर तो किसी से माइनस हो नहीं सकता। मैं आपको पूछूंगा कि किस में माइनस हो रहा है, तो बोलोगे सर टेन में माइनस हो रहा है। फिर मैं बोलूंगा कि कौन सा नंबर माइनस हो रहा है, तो बोलोगे सर टू हो रहा है। तो उसी तरह से मैं बोलूंगा डिफ्रेंशिएट हो रहा है, तो मेरे पास एक और क्वेश्चन होता है, भाई किसका डिफ्रेंशिएशन हो रहा है, कोई तो होगा जिसका डिफ्रेंशिएशन हो रहा है। तो निश्चित रूप से यहाँ पर कौन है डिफ्रेंशिएट होने के लिए, यहाँ पर डिफ्रेंशिएट होने के लिए y है, ये y है और इसी का यहाँ पर डिफ्रेंशिएशन हो रहा है, ठीक है। Y का यहाँ पर डिफ्रेंशिएशन हो रहा है, ध्यान रखना ये y है और इसका यहाँ पर डिफ्रेंशिएट हो रहा है। और यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, here y is a function of x, ये बात आप कभी नहीं भूलना। मतलब ये क्या कह रहा है कि भले ही मैं यहाँ पर y लिख रहा हूँ, लेकिन y क्या है, वह x का एक फंक्शन है। कहने का मतलब ये कि y का वैल्यू जब भी यहाँ पर पुटअप होगा वह x के फॉर्म में होगा, क्योंकि x का ही x के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन होगा, y का x के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन नहीं हो सकता, क्योंकि y अलग वेरिएबल है, x अलग वेरिएबल है। जैसे मैं तुमको बोलूं कि भाई टेन लीटर में टू के जी को ऐड कर दो, तो हंसने लगोगे, बोले सर क्या क्वेश्चन है ये, टेन के जी में टू लीटर को कैसे ऐड करें, क्योंकि एक अलग वेरिएबल है, एक अलग वेरिएबल है। सिमिलरली यहाँ पर भी यदि मेरे को x के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना है तो x का ही डिफ्रेंशिएशन करना पड़ेगा, दूसरे वेरिएबल को नहीं होगा। तो फिर आप बोलोगे आप तो यहाँ पर y लिख दिए, तो फिर आगे मैं ये भी बताया here y is a function of x, मतलब यहाँ पर जब y का जब भी वैल्यू पुटअप करूंगा वो x के फॉर्म में पुटअप करूंगा। तो y का वैल्यू जब मैं x के फॉर्म में पुटअप करूंगा तो वहां पर नेचुरली मुझे पता चल जाएगा कि वो x के साथ में डिफ्रेंशिएट हो रहा है, ठीक है। तो यह है हमारा डिफ्रेंशिएशन का सिंबल। अब यदि हम इंटीग्रेशन का सिंबल देखें तो इंटीग्रेशन का सिंबल क्या होगा, देखो ये इंटीग्रेशन का सिंबल ऐसा होगा। एक्चुअल में ये जो सिंबल लिया गया है एक्चुअल में ये एस का डिजाइन है, देखो S for sum, S for sum, तो आप ऐसा मान सकते हो कि इंटीग्रेशन सम होता है तो उसी एस को लिया गया है। और यहाँ पर भी क्या होगा, एक फंक्शन होगा, अब उसको मैं लिख देता हूँ y, और इसी y का क्या होगा यहाँ पर इंटीग्रेशन होगा, तो इसको लिखते हैं dx। तो इस प्रकार का निशान लगाते हैं ये, और इसके साथ में ये dx लिखते हैं, तो ये इंटीग्रेशन का सिंबल है। तो ऐसा डिफरेंशिएशन होता है, ऐसा इंटीग्रेशन होता है। अभी तो मैं इसके फार्मूले के चार्ट आपको दूंगा, लेकिन एक फार्मूला से मैं इसकी आपको प्रैक्टिस कराता हूं। देखो कि कैसे ये डिफरेंस है, कैसे वो सम है। तो यहाँ पर मैं एक क्वेश्चन ले लेता हूँ। सपोज यहाँ पर मैंने एक एग्जाम्पल लिया डिफ्रेंशिएट करने के लिए। पहले तो आपको एक फार्मूला बता देता हूँ।
पहले एक फार्मूला बता दूं। पहला फार्मूला जो होता है इसका, जो सबसे ज़्यादा यूज होगा, d by d x of x to the power n, d by d x of x to the power n equal to होता है n into x to the power n minus one. ये इसका पहला फार्मूला है। तो d by d x of x to the power n equal to होता है n into x to the power n minus one, ये इसका फर्स्ट फार्मूला है। और इस पर मैं आपको एक एग्जाम्पल यहाँ पर बता दूं तो देखो यहाँ पर एक एग्जाम्पल मैं लिखता हूँ कि सपोज मेरे पास कोई नंबर है d by d x of x to the power six. अब इसको डिफ्रेंशिएट करना है तो मैं फार्मूला से इसको कोरिलेट करूंगा। तो यहाँ पर जो x का पावर सिक्स है, यहाँ पर n है, तो इस फार्मूला में जहाँ जहाँ पर n आया है वहाँ वहाँ पर हम क्या करेंगे, सिक्स पुटअप करेंगे। तो यहाँ पर n के जगह में सिक्स पुटअप करेंगे ये, और into x to the power क्या हो जाएगा, six minus one, that equal to हो जाएगा x into six into x to the power five. ये इसका डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा। अब देखो डिफ्रेंशिएशन को मैं डिफरेंस होना बताता हूँ। देखो यहाँ पर डिक्रीज हो रहा है, x का पावर सिक्स था, x का पावर सिक्स था और डिफ्रेंशिएट होकर उसका पावर क्या हो गया, फाइव हो गया, मतलब नंबर डिक्रीज हो रहा है, तो डिफ्रेंशिएशन में वो कम होते जाता है। इंटीग्रेशन में यही काम उल्टा हो जाएगा। तो यहाँ पर भी मैं एक फार्मूला बता दूं, पहला फार्मूला उसका वो होता है integration of integration of x to the power n d x, integration of x to the power n d x. जब इसका हम इंटीग्रेशन करेंगे, x to the power n d x का इंटीग्रेशन करेंगे, तो यहाँ पर अपने को जो फार्मूला होता है वो मिलेगा x to the power n plus one upon n plus one. X to the power n plus one upon n plus one क्या है इसका फार्मूला है। और इसके लिए यदि हम एक एग्जाम्पल देख लें तो देखो यहाँ पर भी मैं एक एग्जाम्पल लेता हूँ, चलो इसी का कर लेते हैं, जिसका हमने भी क्या किया, x to the power six का डिफ्रेंशिएट किया, तो चलो इसका इंटीग्रेशन कर लेते हैं। तो x to the power six d x, अब यहाँ पर देखो n का वैल्यू सिक्स ही है, तो x to the power six plus one upon हो जाएगा सिक्स प्लस वन, तो that means x to the power seven upon seven, ये इसका आंसर होगा। तो देखो यहाँ पर x का पावर सिक्स से सेवन हो गया, x का पावर यहाँ पर सिक्स था, इंटीग्रेशन के बाद सेवन हो गया, मतलब क्या हो रहा है, सम हो रहा है, पावर इंक्रीज हो रहा है। यहाँ पर देखो डिफ्रेंशिएशन में देखो x का पावर क्या था, सिक्स था, डिफ्रेंशिएट होके फाइव हो गया, तो क्या हो रहा है, डिफरेंस हो रहा है। तो ये है इंटीग्रेशन और डिफ्रेंशिएशन का बेसिक इंट्रोडक्शन। और मैं समझता हूँ इतने से आप ये समझ गए होंगे कि डिफ्रेंशिएशन क्या है और इंटीग्रेशन क्या है। इतना तो आपको समझ में आ गया होगा कि डिफ्रेंशिएशन किसे कहते हैं, इंटीग्रेशन किसे कहते हैं। आपका इतना मैं कॉन्सेप्ट क्लियर कर दूं Calculus का कि मेरा कोई भी स्टूडेंट, मेरा कोई भी स्टूडेंट ऑफलाइन में भी और ऑनलाइन में भी जो बेसिक मैथमेटिकल टूल्स को अच्छे से कर लेता है उसको physics में पूरे दो साल इलेवेंथ और ट्वेल्थ में इंक्लूडिंग कॉम्पिटिटिव एग्जाम आल्सो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा।
कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ये बिल्कुल मेरा चैलेंज है कि जितनी बात मैं आपको पढ़ाऊंगा उतने में आपका पूरा हंड्रेड परसेंट काम चलेगा। ओके, बस आपको थोड़ा ईमानदारी से वर्क करना है। तो ये मैंने आपको बता दिया इसका इंट्रोडक्शन। अब मैं आपको बताऊंगा इसके फार्मूला का कलेक्शन जो आपको लर्न करना है, उसमें आपका ज़्यादा रोल है, इसमें मेरे से ज़्यादा आपका रोल है। और ये आप स्क्रीनशॉट ले लो, जैसा भी है आप इसको तैयार करो, लेकिन ये आपको याद रहना चाहिए। यहाँ पर मैं एक कंपैरेटिव चार्ट में बढ़िया आपको दे देता हूँ। इतना अच्छा कलेक्शन आपको कुछ मेहनत करने का ज़रूरत नहीं है और सब चीज़ आपको यहाँ पर आसानी से अवेलेबल है। और कंपैरेटिव हमने लिखा है एक तरफ डिफरेंशिएशन का, एक तरफ इंटीग्रेशन का। और एक इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखना कि जितना फार्मूला मैं दूंगा अभी और स्लाइड में देता हूँ, इससे ज़्यादा आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगा, इससे ज़्यादा आप मत भटकना। आपको इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन पर रिसर्च नहीं करना है, आपको physics के लिए पढ़ाई करना है। ये साथ में plus C plus C plus C लिखा हुआ है, तो ये प्लस सी देख के आप यहाँ पर परेशान मत होना। इसको हम इंटीग्रेशन कांस्टेंट कहते हैं। इसको लिखना जरूरी नहीं होता, लेकिन ये क्या है मैं बाद में समझाऊंगा। इसको बोलते हैं इंटीग्रेशन, इसको बोलते हैं इंटीग्रेशन कांस्टेंट, इसका नाम है इंटीग्रेशन कांस्टेंट। तो सी यहाँ पर इंटीग्रेशन कांस्टेंट है, integration of x to the power n. यहाँ पर हम dx लिखना भूल गए हैं, यहाँ पर dx रहेगा ना, dx तो सब में रहेगा, कहीं कहीं पर लिखना भूल गए हैं, ध्यान रखना। ये dx, dx तो सब में रहेगा, सिंबल है उसका। तो d by d x of x to the power n अभी मैं बताया, उसका यूज किया। D by d x of x one होता है, मतलब जब x का ही x के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन हो, जब x का ही x के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन हो तो वो वन हो जाता है, ठीक है, ये ध्यान में रखना। फिर e to the power x का e to the power x, log e to the power x का log x का है, एक्चुअल में e to the power x नहीं है, ये log x है। थोड़ा इसको टाइपिंग में क्या है वो थोड़ा प्रॉब्लम हो जाता है, इसको थोड़ा सा सुधारना भाई, ये ऐसा नहीं है, मैं आपको लाग पढ़ा चुका हूँ, लाग में मैंने आपको बताया था, ये ऐसा लिखाएगा, ये क्या लाग तो आपको पढ़ाया हूँ, ये log x to the base e लिखाएगा ऐसा, तो log x to the base e है, ठीक है। यहाँ पर भी वैसी है, यहाँ पर भी वैसी है, ये टाइपिंग के कारण है। अच्छा, इंटीग्रेशन देखो, डिफरेंशिएशन का ठीक उल्टा होते गया है, तो आपको कंपेटिवली उसको याद कर लेना है। ये हो जाएगा log x to the base e, e नीचे में छोटा सा रहेगा ऐसा, टू दी बेस ई और प्लस सी तो इंटीग्रेशन कांस्टेंट है, ऐसा लिखेंगे log x to the base e, base को छोटा सा लिखा जाता है नीचे में, ठीक है। बाकी आप इसका स्क्रीनशॉट लेके आप इसके नोट्स बना सकते हैं। अच्छा, नोट्स के बारे में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं आपको और बताया, बार बार बता रहा हूँ कि हमारा एप्लीकेशन है origin the learners hub, origin the learners hub हमारा एप्लीकेशन है, और उस एप्लीकेशन में आपको पूरा नोट्स ये बीएमटी करके मिलेगा, बेसिक मैथमेटिकल टूल्स, और पूरा physics के फर्स्ट चैप्टर से यूनिट एंड मेजरमेंट से आपको पूरा वेव ऑसिलेशन तक पूरा इंग्लिश मीडियम का नोट्स आपको प्रॉपर मिलेगा, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, बिना किसी सिंगल रुपीस चार्ज के। तो आप वहाँ से ले सकते हैं। बस आप हमारा application डाउनलोड कर लेंगे, ओरिजिन द लर्नर्स हब। वैसे हमारे वीडियो के नीचे आपको उसका एड्रेस मिलता है और लिंक डिस्क्रिप्शन पर तो लिंक आपको मिलेगा ही। ओके, चलिए और फार्मूला हम देखें आगे। तो नेक्स्ट फार्मूला हमारा ये, पहले तो आप फार्मूला ही कलेक्ट करो, फिर उसके बाद फिर इसका प्रोसेसिंग मैं समझाता हूँ आपको कैसे करेंगे। फार्मूला याद हुआ मतलब सब हो गया। ये हो गया d by d x of cos x minus sine x होता है, तो integration of sine x minus cos x होता है, ठीक है। इसको कुछ कुछ कहीं कहीं पर छोटा बहुत तो मिस्टेक होगा, मतलब मिसप्रिंट होगा, उसको सुधार लेना। जैसे मैं यहाँ पर देख रहा हूँ खाली कास लिखा है, ये कास एक्स रहेगा, उतना तो आप समझ सकते हैं, ठीक है। तो d by d x of cos x minus sine x होगा, तो साइन एक्स का कास एक्स होगा। जब कास का साइन होता है तो साइन का कास होगा, यहाँ पर साइन का कास होता है तो कास का साइन होगा। इस प्रकार से इसको याद रखोगे, ठीक है। टेन एक्स का सेक एक्स होता है, ठीक है। टेन एक्स का जो डिफ्रेंशिएशन है सेक स्क्वायर एक्स होगा। यहाँ पर भी थोड़ा सा आप इसको सुधारोगे, टेन एक्स का सेक स्क्वायर एक्स होगा, ये sec square x, tan x का सेक स्क्वायर एक्स होगा, सेक स्क्वायर एक्स का टेन एक्स होगा, ठीक है। यहाँ पर देखो काट एक्स का माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स होगा और कोसेक स्क्वायर एक्स का माइनस काट एक्स होगा। यहाँ पर देखो सेक एक्स का सेक एक्स टेन होगा, सेक एक्स टेन एक्स का सेक एक्स होगा, कोसेक एक्स का minus cosec x cot x, cosec x cot x का minus cosec x plus c होगा, ठीक है। तो ये है, इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लेना, ओके। चलिए इसके बाद नेक्स्ट है और फार्मूले हैं। पूरा फार्मूला का कलेक्शन मैं आपको दे दिया, कहीं भी आपको परेशान होने का जरूरत नहीं है। डी बाई डी एक्स आप log sine x cot x होता है और काट एक्स का लाग साइन एक्स होगा। तो ये आप ये फिफ्टीन, फिफ्टीन नंबर फिफ्टीन फार्मूला का कलेक्शन है। फिफ्टीन से ज़्यादा आपको ज़रूरत पड़ेगा ही नहीं, फिफ्टीन से ज़्यादा आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगा। इसको आप स्क्रीनशॉट ले लो और स्क्रीनशॉट लेने के बाद इसका आप प्रॉपर नोट्स ज़रूर बना लेना या हमारे application से नोट्स फॉलो कर लेना, application से नोट्स फॉलो कर लेना।
ओके, नेक्स्ट देखो, Geometry से पहले तो मैं आपको इसके क्वेश्चन की प्रैक्टिस कराऊंगा। देखो, पहला काम फार्मूला लर्न करना, आपका काम हो गया। फार्मूला आपने लर्न कर लिया तो आपका काम हो गया, ठीक है। उसके बाद मुझे कुछ कुछ चीज़ों का आपको प्रैक्टिस कराना है क्वेश्चन का, वो मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, तो वो जरूरी है। सबसे पहले आपको फार्मूला लर्न करना है, तो फार्मूला लर्न करने का काम आपको करना है। अभी तो मैं आपको बता दूंगा, लेकिन जब प्रोसेस आप सीख जाओगे लेकिन आपको फार्मूला याद नहीं रहेगा तो बड़ा बड़ी परेशानी होगी, ठीक है। तो अब मैं आपको सबसे पहले डिफ्रेंशिएशन करना सिखाता हूँ, ठीक है। चलिए तो हम पढ़ें सबसे पहले डिफ्रेंशिएशन। अभी तो हमने दोनों को कंबाइन पढ़ लिया, अब मैं आपको यहाँ पर ओनली डिफ्रेंशिएशन समझा रहा हूँ कि डिफ्रेंशिएशन हम कैसे करेंगे, फिर मैं आपको समझाऊंगा इंटीग्रेशन, ठीक है। तो चलिए डिफ्रेंशिएशन स्टार्ट करें, और इसमें कुछ फार्मूले और मैं आपको बताऊंगा, जिसमें पहला है सम एंड डिफरेंस का। सम एंड डिफरेंस का फार्मूला, सम एंड डिफरेंस का फार्मूला क्या होता है, देखो जैसे हमने कहीं पर लिखा इस तरह से d by d x, d by d x of u plus minus v, d by d x of u plus minus v, तो इसका क्या होगा, इसको जब एक्सपांड करेंगे तो ये हो जाएगा d u by d x plus minus d v by d x, इस तरह से होगा। इस तरह से इसका एक्सपांशन होगा। तो d by d x of u plus minus v equal to d u by d x, मतलब दोनों के अलग अलग डिफ्रेंशिएशन हो जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मैं एक एक एग्जाम्पल आपको देते जा रहा हूँ ताकि हर कॉन्सेप्ट आपको एग्जाम्पल से क्लियर हो जाए। जैसे कहीं पर लिखा हुआ है d by d x of e to the power x plus sine x, suppose इसका मेरे को डिफ्रेंशिएट करने का जरूरत पड़ा तो क्या करूंगा, इस फार्मूला से u और v का अलग अलग हो जाता है, वैसे यहाँ पर इन दोनों का अलग अलग हो जाएगा। तो क्या होगा, ये d by d x of e to the power x और प्लस ये हो जाएगा d by d x of sine x, इस तरह से होगा। दैट इक्वल आपको मालूम है e to the power x का differentiation e to the power x हो जाता है, तो e to the power x होगा, और साइन एक्स का डिफरेंशिएशन कॉस एक्स होता है, तो ये कॉस एक्स हो जाएगा। इस तरह से d by d x of e to the power x e to the power x और साइन एक्स का डिफरेंशिएशन कॉस एक्स होगा। तो हम सम एंड डिफरेंस का डिफरेंशिएशन ऐसा करेंगे, बहुत आसान है। कुल मिला के आप देखो, यदि आपको फार्मूला याद ना हो तो कुछ नहीं कर पाओगे। E to the power x का ई टू दी पावर याद रहना चाहिए, साइन एक्स का कॉस ये याद होना चाहिए। ओके, तो ये है सम एंड डिफरेंस का। अब हम देखते हैं प्रोडक्ट का।
सेकंड हमारा कॉन्सेप्ट है इसमें, वो है प्रोडक्ट का। मतलब जब हम दो फंक्शन का मल्टीप्लाई करते हैं तो कैसे डिफ्रेंशिएशन होता है, तो इसके लिए जो फार्मूला है वो ये है d by d x of u into v. यहाँ पर u और v का प्रोडक्ट हो रहा है, u यहाँ पर फर्स्ट फंक्शन है, v क्या है यहाँ पर सेकंड फंक्शन है। तो इन दोनों का प्रोडक्ट होने पर जो फार्मूला बनता है वो ये है, first function into differentiation of second function plus second function into differentiation of first function. ये फार्मूला को याद रखना पड़ेगा, ये फार्मूला आप याद रखना पड़ेगा तभी आप इसका डिफ्रेंशिएशन कर पाओगे, ठीक है। तो इस तरह से ये इसका फार्मूला है। अब इस फार्मूला को हम यूज़ करके देखें एक एग्जाम्पल से। तो यहाँ पर मैं एक एग्जाम्पल देता हूँ, देखो उससे आपको समझ में आएगा। एग्जाम्पल है, सपोज ये है d बाई डी एक्स, आप कहीं पर लिख लिया मैंने x इंटू लिख लिया log x, x into log x, ये मैंने क्वेश्चन लिख लिया। अब यहाँ पर आप देखो ये जो x है, ये जो x है वो u है और log x क्या है, v है। तो यहाँ पर दोनों को जब हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो u के जगह में x का वैल्यू लिखेंगे, ये हो जाएगा x और into d by d x of v, तो v क्या है log x है, तो d by d x of log x हो जाएगा और प्लस ये हो जाएगा log x और into differentiation of d by d x of u, तो u का वैल्यू क्या है यहाँ पर x है, तो ये हो जाएगा d x by d x. इस तरह से हमने कुछ नहीं किया, बस ये जो फार्मूला हमने लिखा है उस फार्मूला में वैल्यू को पुटअप कर दिया है। इसके बाद अब इसको हम सिंप्लीफाई करें तो x तो x होगा, log x का डिफ्रेंशिएशन वन अपॉन एक्स, ये तो आपको फार्मूला इसीलिए बोला आपको कि फार्मूला याद करना पड़ेगा, ठीक है। हमारा ऑफलाइन का क्लास होता है तो हम ऐसा नहीं पढ़ाते, एक दिन सिर्फ फार्मूला पढ़ा के वर्क दे देते हैं कि भाई नेक्स्ट क्लास में आप फार्मूला लर्न करके आओगे, और फिर इसको वो अगले दिन प्रैक्टिस कराते हैं। लेकिन चूंकि ऑनलाइन क्लास है तो उसको आपको कंटिन्यूअस में हमको पढ़ाना होता है। लेकिन आप लोग यदि मेरी बातों को मानोगे तो ऑफलाइन की तरह यूज़ कर सकते हो। कैसे? जैसे मैं यहाँ बोला कि फार्मूला लर्न करना है, आप वीडियो ब्रेक करो और फार्मूला को लर्न करो। भाई सर ने बोला है फार्मूला लर्न करने के बाद क्वेश्चन समझ में आएगा, तो लर्न कर लो, कॉपी में लिख लो, नोटबुक में लिख लो, उसके बाद फिर काम शुरू करो। तो यूज़ करना आपके ऊपर है, आप किसी भी क्लास को किसी लेवल पर अपने बेनिफिट के लिए यूजफुल बना सकते हो और टाइम पास भी कर सकते हो <laughs> है ना। तो ये हो जाएगा log x का वन अपॉन एक्स होगा और plus log x plus log x into d x by d x क्या होगा, वन होगा। D x by d x one हो गया। अभी फार्मूला के चार्ट में मैंने आपको बताया दैट इक्वल यहाँ पर x x के साथ में कैंसिल आउट होकर वन हो जाएगा और प्लस ये हो जाएगा log ऑफ x, तो one plus log of x ये इसका आंसर होगा।
ये हो गया वन प्लस लॉग एक्स, ये हो गया प्रोडक्ट का मतलब मल्टीप्लिकेशन का। आसान है, सिर्फ फार्मूला, ये भी फार्मूला तो आपको लर्न करना पड़ेगा ना, तब तो आप कर पाओगे। इसके बाद हम देखते हैं डिवीजन का। डिवीजन का इसके बाद देखते हैं थर्ड। जब हम डिवीजन का हम फार्मूला देखते हैं, थोड़ा डिवीजन का फार्मूला डिफिकल्ट है, थोड़ा ध्यान देना। डिवीजन का फार्मूला इस तरह से होता है, d by d x of u upon v। जब u upon v, d by d x of u upon v का जब हम फार्मूला देखते हैं तो कैसा होता है, ये है v into d u by d x, मतलब denominator into differentiation of numerator, denominator into differentiation of numerator और minus u into d v by d x, u into d v by d x और अपान डिनोमिनेटर का स्क्वायर, तो डिनोमिनेटर का स्क्वायर मतलब we square, ये इसका फार्मूला होता है। इस फार्मूला को आपको सबसे पहले लर्न करना है। क्लियर? ये फार्मूला आपको सबसे पहले लर्न करना है डिवीजन का। अब इस पर भी मैं आपको एक क्वेश्चन बता दूं। एग्जाम्पल, जैसे हमने कहीं पर क्वेश्चन ले लिया d by d x of x upon log x upon x कर लिया, मतलब कुछ भी ले सकते हैं, log x अपान एक्स ले लिया, ये एग्जाम्पल जल्दी समझ में आता है। अब log x यहाँ पर u है, ठीक है, मैं इसका कंपेयर करूं तो log x क्या है, u है, और x क्या है, v है। अब इस फार्मूला को हम यहाँ पर अप्लाई करें तो फार्मूला के अकॉर्डिंग क्या होगा, v मतलब क्या x, ये हो गया, और d by d x of u मतलब log x, ये हो गया, माइनस इसके बाद u, तो u क्या है, log x, ये हो गया log x, और d by d x of x और नीचे में डिनोमिनेटर का स्क्वायर मतलब x square, ये हो जाएगा। अब इसको सिंप्लीफाई करो, ये हो गया x into log x का डिफरेंशिएशन वन अपान एक्स और माइनस यहाँ पर ये हो गया log x और ये कितना हो जाएगा इंटू वन और अपान क्या होगा x square, that equal आगे सॉल्व करें x x के साथ में कैंसिल आउट, तो वन माइनस ये one minus log x upon x square, ये इसका आंसर होगा। One minus log x upon x square, one minus log x upon x square इसका फाइनल आंसर होगा।
ओके, तो ये तीनों प्रोसेस हो गए, addition, subtraction, division and multiplication, multiplication division. ये हमने आपको पूरा डिफरेंशिएशन का सब फॉर्म को बता दिया। इसके बाद डिफरेंशिएशन का जो लास्ट फॉर्म होता है डिफरेंशिएट करने का, वो होता है differentiation of function of function. इसके बाद फिर मैं आपको इंटीग्रेशन बताऊंगा, ठीक है। चलिए तो अब हम देखते हैं differentiation of function of function. ये लास्ट कॉन्सेप्ट है डिफरेंशिएशन का, differentiation of function of function, differentiation of function of function. Differentiation of function of function में हम फंक्शन ऑफ फंक्शन का मतलब क्या होता है ये सबसे पहले समझ लेते हैं कि वास्तव में फंक्शन ऑफ फंक्शन है क्या चीज, तब फिर हम समझ पाएंगे कि इसका मतलब क्या है। फंक्शन ऑफ फंक्शन का मतलब होता है एक फंक्शन के अंदर और बहुत से फंक्शन। जब किसी एक फंक्शन के अंदर में बहुत से फंक्शन होते हैं तब उसको हम फंक्शन ऑफ फंक्शन कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, यहाँ पर आप इसको एग्जाम्पल से ही समझ पाओगे। इसके लिए हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। सपोज ये हमने एक एग्जाम्पल लिया, y इक्वल, मान लो हमने ले लिया log ऑफ साइन x। ये सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है क्योंकि एक log फंक्शन है, एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है। तो यहाँ पर फंक्शन ऑफ फंक्शन है, देखो कैसे फंक्शन ऑफ फंक्शन है, एक फंक्शन log है और log के अंदर दूसरा फंक्शन sin x है। तो जब फंक्शन के अंदर में और फंक्शन हो, ऐसा जरूरी नहीं कि एक ही फंक्शन हो, उसके अंदर और बहुत से फंक्शन हो सकते हैं, लेकिन physics में उतना ज़्यादा जरूरत नहीं होता, ठीक है। तो फंक्शन के अंदर में जब एक और फंक्शन हो तब उसको हम क्या कहते हैं, फंक्शन ऑफ फंक्शन कहते हैं। तो फंक्शन ऑफ फंक्शन के कंडीशन में कभी भी जब फंक्शन ऑफ फंक्शन का कंडीशन हो तो उसको बनाने का दो तरीका होता है। एक तरीका क्या होता है, देखो फर्स्ट मेथड इसका क्या है, फर्स्ट मेथड को हम बोलते हैं बाय सब्स्टिट्यूशन।
बाय सब्सटीट्यूशन, मतलब सब्सटीट्यूशन के द्वारा। हालांकि ये मेथड लेंदी है, इसको हमको यूज़ नहीं करना है, लेकिन मैं केवल समझाने के लिए बता रहा हूँ, हमको चैन रूल यूज़ करना है। तो सब्सटीट्यूशन से एक बार मैं इसको समझा दूं आपको। ये हमारा क्वेश्चन है, बेसिक चीज़ क्लियर होना चाहिए, बाद में मैं आपको ट्रिक्स बताऊंगा। तो y equal to log of sine x, y equal to log of sine x ये होता है। अब इसका यदि हम डिफ्रेंशिएट करें, सपोज हम इसको x के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करते हैं तो ये हो जाएगा d y by d x equal to d by d x of log of sine x, ऐसा हो जाएगा। लेकिन अब यहाँ पर एक प्रॉब्लम होगा कि हम लोग को क्या है, लॉग का फार्मूला पता है, लॉग साइन एक्स का तो फार्मूला नहीं पता है। तो यहाँ पर हम साइन एक्स को कोई नया वेरिएबल सपोज कर लेंगे, हम सपोज कर लेंगे साइन एक्स को कोई न्यू वेरिएबल अपन सपोज कर लेंगे। तो let us consider sine x is t. Let हमने सपोज कर लिया कि साइन एक्स को हमने टी सपोज कर लिया। जब हम इसको टी सपोज कर लेंगे तो हमारा क्वेश्चन क्या हो जाएगा, therefore d y by d x equal to ये हो जाएगा d by d x of log of, अब साइन एक्स को हम टी लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, लॉग टी हो जाएगा। तो d by d x of log t हो गया। लेकिन यहाँ पर एक नया प्रॉब्लम आ गया। यहाँ पर एक नया प्रॉब्लम क्या आ गया कि यहाँ पर वेरिएबल टी है और यहाँ पर वेरिएबल क्या है, एक्स है। अब अभी मैं आपको बताया हूँ कि किलोग्राम लीटर के साथ ऐड नहीं हो सकता, मतलब यहाँ पर टी एक्स के साथ डिफ्रेंशिएट नहीं हो सकता। तो एक नया समस्या आ गया। उस नया समस्या का सॉल्यूशन क्या है कि अब हम यहाँ पर क्या करें, अब यहाँ पर दैट इक्वल डी टी को मैं डिवाइड कर देता हूँ, डी बाई डी टी, और उसके बाद लिख लेता हूँ इसको log t, d by d t of log t. तो मैं डी टी को जब डिवाइड कर दिया तो मेरे को उसके एडजस्टमेंट के लिए डी टी को मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा। तो मैंने डी टी को वहाँ पर मल्टीप्लाई कर दिया और ये जो डिनोमिनेटर में डी एक्स है उसको मैंने यहाँ पर डिवाइड कर दिया। तो d by d t of log t into d t by d x इसको लिखा जा सकता है। अब यहाँ पर हमारा काम आसान हो गया, क्यों? क्योंकि अब हम इसका डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, क्योंकि दोनों वेरिएबल सेम है, ये भी टी है ये भी टी है, तो इसको हम डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। तो लॉग टी का डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा वन अपॉइंट टी हो जाएगा और यहाँ पर हो जाएगा d t by d x. अब हम क्या करें, दोनों जगह टी का वैल्यू को हम सब्सटीट्यूट कर देते हैं, क्योंकि हम सब्सटीट्यूशन में आंसर नहीं दे सकते। तो जो हमने सब्सटीट्यूट किया है, क्या ये हमने साइन एक्स को टी सपोज किया है, तो जहां जहां पर टी है वहां पर हमको साइन एक्स लिखना पड़ेगा। तो देयरफॉर अब ये हो जाएगा d y by d x of one upon t के जगह में साइन एक्स, तो one upon sine x into d by d x of t, तो ये हो जाएगा डी बाई डी एक्स और टी का जो वैल्यू है वो कितना होगा साइन एक्स, तो टी का वैल्यू हो जाएगा साइन एक्स इस तरह से। दैट इम्प्लाइज, अब आगे और सॉल्व किया जाए तो d y by d x equal to one upon sine x, वन अपान साइन एक्स और इंटू साइन एक्स का डिफ्रेंसिएशन क्या होगा, कॉस एक्स होगा, that equal cos x upon sine x क्या हो जाएगा, काट एक्स हो जाएगा। ये इसका आंसर होगा। तो d y by d x equal to cos x upon sine x और वो काट एक्स होगा, ये इसका फाइनल आंसर है। ओके, तो इस तरह से हम इसको डिफाइन कर सकते हैं, डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। लेकिन ये मेथड बहुत लेंदी है, ये मेथड बहुत लेंदी है। ये आप यहाँ पर देख रहे हो कि इतना लॉन्ग प्रोसेस से जाना होता है, इसलिए कभी भी मैं स्टूडेंट्स को समझाता जरूर हूँ, लेकिन इस मेथड से करने के लिए मना करता हूँ। तो इसका सेकंड मेथड मैं आपको समझाता हूँ, जिसको बोलते हैं चेन रूल। सेकंड मेथड को हम कहते हैं चेन रूल। तो सेकंड मेथड हम इसको देखते हैं, मेथड नंबर टू। आप, आप ऐसे ही करना, मेथड नंबर टू, और इसका नाम है चेन रूल। चेन रूल हमारा क्वेश्चन है y equal to log sine x, y equal to log sine x, y equal to log sine x. अब हम इसको चेन रूल से डिफ्रेंशिएट करते हैं। तो चलो डिफ्रेंशिएट करें, क्या हो जाएगा, d y by d x equal to d by d x of log of sine x, log of sine x ये होगा। अब आगे देखो यहाँ पर, अब क्या करो, थोड़ी देर के लिए ध्यान से सुनना, लॉग के बाद जो भी आपको दिख रहा है उसको साइन एक्स के रूप में आप मत देखो, उसको देखो कि एक्स है। मान लो साइन एक्स नहीं है, मान लो वो एक्स है, तो सपोज ये एक्स होता तब तो आप उसको डिफ्रेंशिएट कर सकते थे। मान लो उसको मैं एक्स लिख देता तो क्या बोलते आप कि सर वन अपान एक्स, तो सपोज कर लो वो एक्स है, तो एक्स सपोज करके उसको मैं डिफ्रेंशिएट कर दूंगा तो क्या हो जाएगा वन अपान एक्स। तो वन अपान एक्स, लेकिन लिखेंगे एक्स नहीं, लिखेंगे वही जो वहां पर है। तो यहाँ पर क्या है, साइन एक्स है, तो ये हो जाएगा वन अपान साइन एक्स। ये तो लॉग एक्स वाले कॉन्सेप्ट से वन अपान साइन एक्स हो गया। लेकिन चेन रूल क्या कहता है कि जिसको हमने एक्स कंसीडर कर लिया, मतलब जिसको हमने एक्स सपोज करके डिफ्रेंशिएट कर दिया, उसका अगेन डिफ्रेंशिएशन होगा। तो जब इसका अगेन डिफ्रेंशिएशन होगा तो d by d x of क्या होगा, sine x, d by d x of sine x होगा, ऐसा होगा। दैट इक्वल, अब यहां पर देखो one upon sine x, one upon sine x और इंटू साइन एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या होगा, कॉस एक्स, और इस तरह से क्या हो जाएगा, ये काट एक्स हो जाएगा। ये इसका आंसर होगा। माने आप यहाँ पर देखो कितना आसानी से इसका डिफ्रेंशिएशन हो गया, किससे, चेन रूल से। तो चेन रूल बहुत आसान है। देखिए मैं आप लोग को एक एक एग्जांपल बता रहा हूं और मैं समझता हूं वो सफिशियंट है। क्यों मालूम? क्योंकि आपको यहाँ पर maths का प्रैक्टिस नहीं करना है। बार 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 मैं आपको एक ही बात याद दिला रहा हूं कि वैसा कोई mathematics के प्रॉब्लम सॉल्व नहीं करना, आप physics के लिए maths पढ़ रहे हो।
दैट मीन्स दो चीज आपको पता होना चाहिए, पहले फार्मूला लर्न होना चाहिए, फार्मूला आप लर्न कर लो, और ये प्रोसेस पता होना चाहिए, उसके बाद आप काम कर लोगे, उसके बाद कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पर हमारा डिफरेंशिएशन कंप्लीट होता है और इसके बाद हम स्टार्ट करेंगे इंटीग्रेशन। इसके बाद हम इंटीग्रेशन स्टार्ट करेंगे। पहले तो मैं दोनों का फार्मूला एक साथ बता दिया, प्रोसेस समझ रहे हो ना हमारे पढ़ाने का। पहले आपको मैं दोनों का कंपेरेटिव फार्मूला बता दिया, दोनों को डिफाइन कर दिया, अब सेपरेट मैं आपको डिफरेंशिएशन पढ़ाया और सेपरेट अब मैं आपको इंटीग्रेशन पढ़ाऊंगा, ठीक है। चलिए, तो इंटीग्रेशन का बहुत ज़्यादा यूज होता है हमारे physics में और इसको आपको ध्यान से समझना है। नाउ इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन हम करें, इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन का जस्ट अपोजिट प्रोसेस है। अभी मैं आपको बताया डिफरेंशिएशन का अपोजिट, डिफरेंशिएशन में सब्सट्रैक्ट होता है, इंटीग्रेशन में सम होता है। तो यहाँ पर कुछ फंक्शन के मैं आपको इंटीग्रेशन समझाऊं वही सम एंड डिफरेंस के फार्मूला से। तो पहला फार्मूला हम उसी तरह से देखते हैं सम एंड डिफरेंस का। यहाँ पर ध्यान रखना डिवीजन का फार्मूला नहीं होगा, आगे समझाता हूँ क्यों नहीं होता है। सम एंड डिफरेंस का, तो सपोज हमको इंटीग्रेशन करना है, इंटीग्रेशन को हम आई से रिप्रेजेंट करते हैं और ये इसका सिंबल है u plus minus v d x. Suppose u plus minus v d x ऐसा हमारा फॉर्म हो, तो इसका इंटीग्रेशन होने के बाद अलग अलग इंटीग्रेशन हो जाता है दोनों का, मतलब integration of u d x और plus minus integration of v d x. Plus minus मतलब प्लस होगा तो प्लस, माइनस होगा तो माइनस। तो फॉर एग्जाम्पल मैं साइड में एक एग्जाम्पल ले लेता हूं। सपोज हमने एक एग्जाम्पल लिया कि I इक्वल टू हमने इंटीग्रेशन कर दिया किसका, x प्लस साइन एक्स का। Suppose x plus sine x का हम इंटीग्रेशन करना चाहते हैं, ये ये हमको इंटीग्रेशन करना है। तो x प्लस साइन एक्स का जब हम इंटीग्रेशन करेंगे तो नेचुरली अभी जो फार्मूला बताया दोनों का अलग अलग हो जाएगा, x का अलग हो जाएगा, साइन एक्स का अलग, चाहे जितने फंक्शन रहें, दो की बात नहीं, दस रहेंगे दसों के अलग अलग होंगे। तो क्या हो जाएगा इंटीग्रेशन इसका, ये हो जाएगा integration of x d x और plus integration of sine x d x, इस तरह से होगा integration of sine x d x that equal इसका पावर वन है तो x to the power n plus one वाले फार्मूला से होगा, तो x to the power one plus one upon one plus one plus इसका जो इंटीग्रेशन होगा साइन एक्स का वो आपको मालूम है क्या होता है, माइनस कॉस एक्स, ये माइनस कॉस एक्स हो गया, दैट इक्वल इसको हम लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर अपॉन टू और माइनस कॉस एक्स, ये इसका आंसर होगा। इस प्रकार से देखो कि यहाँ पर जो सम एंड डिफरेंस है उसका सीधा सीधा डिफरेंशिएशन हो जाता है, ठीक है, सॉरी इंटीग्रेशन हो जाता है। क्लियर, तो ये हो जाएगा सम एंड डिफरेंस। अब हम यहाँ पर देख लें प्रोडक्ट का, प्रोडक्ट का जो इंटीग्रेशन होता है इसको इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स कहा जाता है। इसको बोला जाता है इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स या पार्ट। इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स का मतलब क्या है कि इसको हम u इंटू we के फॉर्म में किस तरह से इंटीग्रेट करते हैं ये हमको देखना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर फार्मूला लिखें, उसके लिए I equal to integration of u into v d x. यहाँ पर u फर्स्ट फंक्शन है और v क्या है, सेकंड फंक्शन है। देखो ये रहने के लिए बहुत कॉम्प्लिकेटेड पार्ट है इंटीग्रेशन का, लेकिन physics में कभी-कभी हम IIT या NEET के लेवल के क्वेश्चन सॉल्व करते रहते हैं तो इसका ज़रूरत पड़ जाता है। बाकी जनरल physics में इसका ज़रूरत बहुत कम पड़ता है। जनरल physics मतलब जो इलेवन ट्वेल्थ क्लास का फार्मूला वगैरह डिराइव करते हैं उसमें इस लेवल का इंटीग्रेशन का ज़रूरत नहीं पड़ता। तो उस हिसाब से आपको समझना है, मेरे को आपको हंड्रेड परसेंट तैयार करना है कॉम्पिटिटिव के लिए भी, इसलिए मैं सभी चीज़ों पर डिस्कस कर रहा हूँ, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर इसका फार्मूला क्या होता है ध्यान देना। इसमें होगा फर्स्ट फंक्शन मतलब u और इंटीग्रेशन ऑफ सेकंड फंक्शन मतलब v का इंटीग्रेशन, उसके बाद फिर माइनस होगा, फिर होल इंटीग्रेशन, तो फर्स्ट फंक्शन का डिफरेंशिएशन होगा मतलब du by D x, ये जो फर्स्ट फंक्शन है उसका डिफरेंशिएशन होगा और उसके बाद सेकंड फंक्शन का यहाँ पर इंटीग्रेशन होगा और इससे जो कुछ भी आएगा उसका अगेन इंटीग्रेशन होगा। ये देखो, ये जो बाहर लगा है इंटीग्रेशन, ये इतना फार्मूला है। फार्मूला आपको लेंदी जरूर लग रहा होगा, लेकिन दो चार बार प्रैक्टिस से ये लर्न हो जाता है और कोई ज़रूरी नहीं कि आप उसको इमीडिएट कर डालो, जैसे आपको ज़रूरत पड़ेगा उसके हिसाब से आप उसको प्रिपेयर कर लेना। मैं आपको एक एग्जाम्पल बता दूं तो ये बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा आपको, ठीक है। चलिए इस पर मैं एक एग्जाम्पल बताता हूँ। एग्जाम्पल में मैंने लिख लिया suppose integration of x into sine x, x into sine x d x, ये मैंने लिख लिया। अब यहाँ पर देखो जो पहले लिखा है x वो u है और साइन x क्या है यहाँ पर v है। वैसे इसका बहुत प्रोसेस होता है ना mathematics में, इसके बहुत प्रोसेस हैं। मैं बार बार खासकर जैसे maths के स्टूडेंट इसको जो देख रहे होंगे वो maths में भी पढ़ेंगे तो बोलेंगे फिर आप मेरे maths का क्लास को देखोगे तो है ना, मेरे mathematics का भी क्लास है, उसको आप देखोगे तो आपको पता चलेगा कि Calculus कितना डेप्थ में जाकर है। ये सिर्फ physics के लिए है, बार बार आपको याद दिला रहा हूँ। तो यहाँ पर ये u है, ये v है, इसका वैल्यू हम यहाँ पर पुटअप करें इसके अकॉर्डिंग, तो क्या क्या पुट करेंगे अपन, देखो u का वैल्यू मतलब x, तो ये हो जाएगा x और इंटीग्रेशन आप क्या हो जाएगा sin x dx, ये हो जाएगा minus integration of d u by d x.
तो d u by d x मतलब क्या होगा, d x by d x होगा, और इंटीग्रेशन आप क्या हो जाएगा, sine x d x, sine x d x हो गया, और इसके पूरा का इंटीग्रेशन होगा डी एक्स। इस तरह से पूरा का इंटीग्रेशन डी एक्स होगा। दैट इक्वल, अब इसको हम आगे सॉल्व करें तो यह हो जाएगा एक्स, और साइन एक्स का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, minus cos x. Sine x का इंटीग्रेशन माइनस कॉस एक्स होगा, और माइनस इंटीग्रेशन आप d by d x, d x by d x ये वन होगा, और साइन एक्स का इंटीग्रेशन माइनस कॉस एक्स होता है, तो माइनस कॉस एक्स लिख दिया, ये डी एक्स। अब उसका अगेन इंटीग्रेशन होगा तो दैट इक्वल माइनस को सामने लिखूंगा तो minus x into cos x ये हो जाएगा, और यहाँ पर माइनस इंटू माइनस प्लस होगा, और कॉस एक्स का इंटीग्रेशन फिर क्या हो जाएगा, साइन एक्स होगा, और ये आंसर होगा इसका। प्लस सी भी लिख देते हैं, नहीं लिखोगे तो भी चलेगा, ठीक है। तो अभी मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा प्लस सी का क्या मतलब होता है लास्ट में। तो ये हो गया इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स। तो इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स को हम इस तरह से सॉल्व करते हैं, क्लियर। अब यहाँ पर देखो डिवीजन का फार्मूला नहीं होता, तो आप सोचोगे कि सर फिर डिवीजन वाले फॉर्म को हम किस तरह से इंटीग्रेट करते होंगे। तो एक्चुअल में जहां पर भी डिवीजन वाला कंडीशन होता है वहां पर इसमें सब्स्टिट्यूशन जरूर होता है, तो उसको हम सब्स्टिट्यूशन से इंटीग्रेशन करते हैं। तो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है हमारा integration by substitution. Integration by substitution, integration by substitution. Substitution से इंटीग्रेशन कैसे करते हैं, यहां पर मैं आपको इसको एक एग्जांपल से समझा रहा हूं। सपोज हमने एक एग्जांपल इस तरह से लिया, I equal integration of log x upon x, log x upon x। अब डिवीजन का फार्मूला नहीं होता, नहीं तो सीधा इसमें डिवीजन का फार्मूला लगाते हैं। तो इसको हम कैसे सब्स्टिट्यूट करेंगे, बहुत ध्यान से समझना, ये बहुत एडवांस फॉर्म है इंटीग्रेशन का। तो जब भी हमको इस फॉर्म में इंटीग्रेशन मिले तो हमको यहाँ पर यह देखना है कि दो फंक्शन हैं, एक log x है और दूसरा क्या है, x है। तो इसमें दोनों को हम वन बाय वन डिफ्रेंशिएट करके देखेंगे, नॉट इंटीग्रेट, डिफ्रेंशिएट करके देखेंगे। तो यदि एक फंक्शन को डिफ्रेंशिएट करने से वहां पर जो दूसरा फंक्शन प्रेजेंट है वो यदि आ जाए तो फिर हम उसको टी सपोज कर लेते हैं, और ये कहलाता है क्या, सब्स्टिट्यूशन। इसी को हम सब्स्टिट्यूशन कहते हैं। तो यहाँ पर देखो log x को यदि मैं डिफ्रेंशिएट करूं तो log x को डिफ्रेंशिएट करने से वन अपान एक्स आता है। Log x का डिफ्रेंशिएशन वन अपान एक्स होता है, तो वन अपान एक्स तो यहाँ पर है, देखो वन के अपान में एक्स है, तो नेचुरली यहाँ से हमको ये क्यू मिल जाता है कि हमको यहाँ पर log x को t सपोज करना चाहिए। तो यहाँ से सपोज करो कि let Let log x equal to t. अब जिसका हम, जिसको हम t सपोज करते हैं उसको फिर हम डिफ्रेंशिएट करते हैं। तो नाउ डिफ्रेंशिएट इसको करेंगे हम d by d x of log x equal d by d x of t, ये करेंगे। दैट इंप्लाइज, अब यहाँ पर देखो d by d x of log x क्या होगा, वन अपॉन एक्स, और ये डी एक्स को इधर ट्रांसफर करो तो डी एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, डी टी, इस तरह से हो जाएगा। अब ये जब हो जाएगा तो यहाँ पर देखो सब्स्टिट्यूशन में ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला जो पोर्शन है वो यहाँ पर है, देखो ये पोर्शन यहाँ पर है, देखो ये है d x upon x, d x upon x और ये है डी एक्स अपान एक्स, जिसको हम क्या कर सकते हैं, डी टी पुट कर सकते हैं। अब इस वैल्यू को वहां पर पुटअप कर दिया जाए तो हमारा क्वेश्चन क्या हो जाएगा, तो therefore I equal to, therefore I equal to integration of ये लॉग एक्स के जगह में हम टी पुट कर लेंगे, ये हमने टी पुट कर लिया, और डी एक्स बाई एक्स, ये डी एक्स बाई एक्स के जगह में क्या पुट कर लेंगे, डी टी पुट कर लेंगे। तो देखो ये बहुत सिंपल फॉर्म में आ जाएगा। अब इस फॉर्म में आने के बाद इसका पावर वन है तो इसका इंटीग्रेट हो जाएगा टी स्क्वायर अपॉन टू। अब हम जो सब्सटीट्यूट किए हैं उस वैल्यू को यहाँ पर पुटअप कर देंगे। तो हमने लॉग एक्स को टी सपोज किया है तो टी के जगह में पुटअप कर देंगे क्या, लॉग एक्स, तो लॉग एक्स का स्क्वायर हो जाएगा और अपॉन टू, ये इसका आंसर होगा। चाहो तो प्लस सी लिख सकते हो या नहीं भी लिख सकते। ये होता है इंटीग्रेशन बाय सब्सटीट्यूशन। ये सब क्वेश्चन की आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना, रिवीजन कर लेना, तो कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। तो ये हमारा कहलाता है क्या, इंटीग्रेशन बाय सब्सटीट्यूशन। ओके, अब नेक्स्ट हमारा और लास्ट टॉपिक है इंटीग्रेशन का, और यही इंटीग्रेशन का सब कुछ है। यदि आप टेन टाइप, टेन टाइम्स यदि आप इंटीग्रेशन करते हैं तो एट टाइम्स अब जो बता रहा हूं उसका करेंगे। अब आप कितना इंपॉर्टेंट है आप समझ सकते हो। तो आप सोचोगे कि सर सीधा उसी को पढ़ लेते हैं, काम चल जाएगा, लेकिन उसको आप तभी समझोगे जब पूरी बात अभी मैं समझाया उसको समझ पाओगे। उसको बोलते हैं डेफिनिट इंटीग्रेशन। अभी तक जो हम इंटीग्रेशन पढ़ रहे थे वह इनडेफिनिट इंटीग्रेशन था। अभी तक जो हमने इंटीग्रेशन पढ़ा है वो क्या था, इनडेफिनिट इंटीग्रेशन था। अब हम जो पढ़ेंगे वह डेफिनिट इंटीग्रेशन है। क्या होता है देखो, डेफिनिट इंटीग्रेशन।
डेफिनेट इंटीग्रेशन क्या होता है ये हमको समझना है सबसे पहले कि डेफिनेट इंटीग्रेशन का मतलब क्या है। डेफिनेट मतलब जिसका वैल्यू डेफिनेट हो, निश्चित हो। इसको हम फार्मूला पहले लिखें, integration of function of x dx, integration of function of x dx ये हमने लिखा। तो integration of function of x dx, और इसमें हम यदि यहाँ पर एक लिमिट पुटअप कर दिए ए और यहाँ पर एक कर दिए बी, तो ये डेफिनेट इंटीग्रेशन हो जाता है। नीचे में जो लिखा गया है उसको नीचे में लिखते हैं, उसको लोअर लिमिट बोलते हैं, ये कहलाता है लोअर लिमिट। और ऊपर में जो लिखा गया है उसको बोलते हैं अपर लिमिट, इसको बोलते हैं अपर लिमिट। तो ये लोअर लिमिट होता है और ये अपर लिमिट होता है, और function of x d x इस तरह से। अब आगे इसका फार्मूला क्या होता है, इंटीग्रेशन होने के बाद ये हम इंटीग्रेशन के साइन को यहाँ से हटा देंगे और लोअर लिमिट को यहाँ रखेंगे, अपर लिमिट को यहाँ पर लिखेंगे। लोअर लिमिट ए और अपर लिमिट बी। और यहाँ पर जो स्मॉल एफ एक्स है उसको मैं यहाँ पर कैपिटल एफ एक्स लिख रहा हूँ, कैपिटल एफ एक्स इस तरह से। इसका मतलब क्या हुआ, ये जो स्मॉल एफ एक्स है वो क्या है, बिफोर इंटीग्रेशन फंक्शन है, और कैपिटल एफ एक्स क्या है, आफ्टर इंटीग्रेशन फंक्शन है। तो before integration function small f x है और आफ्टर इंटीग्रेशन फंक्शन क्या है, कैपिटल एफ एक्स है। इस प्रकार से हम उसको फार्मूला फॉर्म में लिखते हैं। लेकिन अब फार्मूला सब्स्टिट्यूट करने का मेथड क्या होता है, ये ध्यान से सुनना। फार्मूला को सब्स्टिट्यूट करने का इसमें जो मेथड है वो ऐसा होता है, एक बार अपर लिमिट मतलब ये हो जाएगा फंक्शन ऑफ बी और फिर माइनस लोअर लिमिट माने फंक्शन ऑफ ए। इस तरह से function of b minus function of a इसका फार्मूला होता है, ठीक है। तो function of b minus function of a इसका फार्मूला हुआ। अब देखो इसका एक एग्जाम्पल, एग्जाम्पल बताए बिना आप इसको नहीं समझ पाओगे, इसलिए मैं आपको एक एग्जाम्पल बताता हूं। सबसे पहले मैं Trigonometry का एग्जाम्पल बताता हूं, दो एग्जाम्पल बताऊंगा, एक तीन एग्जाम्पल बताऊंगा आपको। एक एग्जाम्पल Trigonometry फंक्शन पर, एक एग्जाम्पल एल्जेब्रिक फंक्शन पर, और एक फिर मैं आपको physics पर बेस्ड एग्जाम्पल बता देता हूं। तो इतने एग्जाम्पल से आप इसको बहुत अच्छे से समझ जाओगे, ठीक है। तो देखो यहाँ पर जो एग्जाम्पल है वो एग्जाम्पल क्या है। सबसे पहले मैं लिख लिया I equal एक question, I equal integration of cos x dx और लिमिट लिख लिया zero to pi by two. बहुत इजी है, लेकिन इसी लेवल का देखो मैं एग्जाम्पल भी ऐसे सजे सेलेक्ट करता हूं Calculus पढ़ाते समय कि मेरा स्टूडेंट उस एग्जाम्पल को physics में भी यूज़ कर सके, ताकि वहाँ पर उसको लगे कि हाँ सर इस तरह का तो कुछ बताए थे, कुछ ऊट पटांग एग्जाम्पल देने का नहीं है। एग्जाम्पल भी मैं ऐसा सेलेक्ट करता हूँ कि वो आपको physics को कोरिलेट करे, तो इसका ज़रूरत पड़ेगा कई जगह, इसका कई जगह जरूरत पड़ेगा। चलो अब इसको हम इंटीग्रेशन करें तो कैसे इंटीग्रेशन होगा, दैट इक्वल, अब हम क्या लिख सकते हैं, मैं अभी आपको यहाँ पर बताया कि फंक्शन ऑफ एक्स है, ये इंटीग्रेशन के पहले है ये बाद है, तो जब इंटीग्रेशन हो जाएगा तो इंटीग्रेशन के साइन को हटा देंगे, ये स्क्वायर ब्रैकेट लगा देंगे और कॉस एक्स का इंटीग्रेशन क्या होगा, साइन एक्स। कॉस एक्स का integration sine x, sine x का माइनस कॉस होता है और कॉस का साइन एक्स होता है। तो इसका इंटीग्रेशन हो गया, मतलब कैपिटल एफ एक्स बन गया ये। अब जो लिमिट है उसको वहां पर पुटअप करेंगे तो लोअर लिमिट यहाँ पुट होगा और अपर लिमिट यहाँ पर पुट होगा, zero to pi by two, that equal. अब हम क्या करेंगे, इसमें लिमिट को पुटअप करेंगे तो अपर लिमिट को यहाँ पर पुटअप करेंगे तो ये हो जाएगा sine pi by two, sine pi by two और minus sine zero, minus sine zero. तो sine pi by two minus sine zero, upper limit minus lower limit. मैं क्या बताया अभी आपको, पहले अपर लिमिट को पुट करेंगे फिर लोअर लिमिट को पुट करेंगे। तो x के जगह में पहले हमने अपर लिमिट को रखा पाई बाई टू को, फिर x के जगह में लोअर लिमिट बीच में साइनस माइनस। अब इसके वैल्यूज को हम पुट करते हैं, साइन पाई बाई टू मतलब वैल्यू वन होता है और साइन जीरो जीरो होता है, तो इसका वैल्यू कितना आ गया वन, ये इसका आंसर है। अब आप देखो ये डेफिनेट वैल्यू आया ना, इसीलिए इसका नाम क्या है, डेफिनेट इंटीग्रेशन, क्योंकि वैल्यू डेफिनेट आया। अभी तक हम जो करते थे उसमें वैल्यू इनडेफिनेट आता था, मतलब निश्चित नहीं रहता था उसका वैल्यू कितना है, इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, डेफिनेट इंटीग्रेशन कहते हैं। ये है हमारा डेफिनेट इंटीग्रेशन का पार्ट। ओके, इसके बाद देखो अब हम देखते हैं एक और एग्जाम्पल, एल्जेब्रिक एग्जाम्पल देखते हैं ना, इसमें दो तीन एग्जाम्पल आपको बताना बहुत जरूरी है। एग्जाम्पल, एक और एग्जाम्पल लेता हूं मैं। सपोज हमने एक क्वेश्चन लिया I equal to integration of two x plus five, two x plus five d x, और इसका लिमिट मैंने ले लिया सपोज वन टू टू, ठीक है, इसका लिमिट ले लेता हूं वन से टू। इस तरह का इंटीग्रेशन का भी हमको बहुत जरूरत पड़ेगा। तो वन टू टू, चलो अब इसका इंटीग्रेशन करते हैं। देखो ये जितना प्रोसेस मैं बता रहा हूँ physics में यूज होगा, एग्जैक्ट ऐसे यूज होगा, तो वहां आपको समझ जाना है, बीच बीच में बेसिक मैथमेटिकल टूल्स को रिवाइज करते रहना है। दैट इक्वल, अब इसको मैं सॉल्व करूं तो क्या होगा इससे, दैट इक्वल, अब पहले इंटीग्रेशन हो जाएगा तो टू, ये हो गया टू, और x का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर अपॉइंट टू ये होगा, और प्लस फाइव का इंटीग्रेशन होगा फाइव एक्स, फाइव तो कांस्टेंट है और integration of d x x होगा। फार्मूला के चार्ट में मैंने लिखा हुआ है। अब ये हो जाएगा one to two, one to two इसका लिमिट हो गया।
दैट इक्वल, अब देखो यहाँ पर टू टू के साथ में कैंसिल आउट हो जाएगा तो हो जाएगा x square plus five x और लिमिट हो जाएगा वन टू टू। अब यहाँ पर हम लिमिट को पुट करेंगे तो upper limit minus lower limit करेंगे, अपर लिमिट है लोअर लिमिट है, तो दैट इक्वल यदि हम अपर लिमिट को पुट करें टू को दोनों के जगह में तो ये हो जाएगा टू स्क्वायर प्लस फाइव और एक्स का वैल्यू टू, तो फाइव इंटू टू हो जाएगा। तो पहले हम अपर लिमिट को पुट कर देंगे, उसके बाद माइनस लोअर लिमिट को पुट करेंगे तो माइनस फिर ये वन का स्क्वायर और माइनस फाइव इंटू एक्स, ये दोनों माइनस हो जाएगा तो फाइव इंटू वन, एक्स का लोअर लिमिट का वैल्यू क्या है वन है, ये हो जाएगा लोअर लिमिट वन है। दैट इक्वल आगे इसको हम सॉल्व करें तो टू का स्क्वायर फोर और प्लस फाइव टू ज़ा टेन, ये हो जाएगा और ये हो गया माइनस वन और माइनस फाइव। आगे हम सॉल्व करें इसको तो कितना हो जाएगा, ये हो गया minus six, minus six, ten में से minus six four, four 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 eight, ये एट इसका आंसर हो जाएगा। इस तरह से वर्क वगैरह टार्क वगैरह निकालने में physics में इसको बहुत यूज होगा। तो ये मैंने एक आपको एक एल्जेब्रिक एग्जाम्पल बता दिया, क्लियर। अब हम देखते हैं इसके बाद एक एग्जाम्पल और वो है physics पर बेस्ड। तो physics पर बेस्ड एग्जाम्पल में आप देखो, मैं आपको physics के अंदर का आपका एक चैप्टर का ही एग्जाम्पल बता देता हूँ। ग्रेविटेशन वाले चैप्टर में एग्जाम्पल तो बहुत है, आपको आसानी से अप्रोच होने वाला एग्जाम्पल बता रहा हूँ मैं। ग्रेविटेशन के चैप्टर में एक स्टेप आएगा और वो स्टेप ऐसा होगा, G dash upon G equal R square upon R plus H का होल स्क्वायर। ये एक फॉर्म आएगा, बहुत फेमस स्टेप है इसीलिए मैं इसको ले रहा हूँ, बहुत काम आता है। और इसको जब हम इसको सॉल्व करेंगे आगे, सॉरी ये नहीं, इसमें इंटीग्रेशन यूज नहीं होगा, ये है, ये एग्जाम्पल है। सपोज हम वर्क या पोटेंशियल एनर्जी निकालते रहते हैं वहां पर, तो पोटेंशियल एनर्जी निकालते समय हमारे पास एक स्टेप आता है, वो है G capital M small M upon x square, और वो होता है zero to infinity upon x और infinity to R, x square भी लिख सकते हैं ये डी एक्स। ये एक स्टेप आएगा, ये एक स्टेप आएगा आपका ग्रेविटेशन के चैप्टर में। ये स्टेप जब ग्रेविटेशन के चैप्टर में आएगा तो इस स्टेप को हमको क्या करना होगा, सॉल्व करना होगा वहां पर। अब यहाँ पर सेंस मैं आपको क्लियर नहीं कर रहा हूँ, फिर भी थोड़ा समझ लो। कैपिटल जी कांस्टेंट है, capital M mass of the earth है, स्मॉल एम किसी ऑब्जेक्ट का मास है और एक्स उसका डिस्टेंस है। तो यहाँ जब इसका इंटीग्रेशन होगा तो कैसे होगा, देखो दैट इक्वल ये इतना क्वांटिटी कांस्टेंट है उसका इंटीग्रेशन नहीं होगा, बाहर हो जाएगा, तो G capital M small M इस तरह से होगा। और इसके बाद जब हम इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो ये हो गया इंटीग्रेशन इन्फिनिटी टू आर, और ये ऊपर चला जाएगा तो x to the power minus two d x ऐसा हो जाएगा, क्योंकि जब तक हम उसको न्यूमरेटर में नहीं ले जाएंगे तब तक हम उसका इंटीग्रेशन नहीं कर पाएंगे। ओके, यहाँ पहुँच जाएंगे। अब आगे इसको हम जब इंटीग्रेट करेंगे तो हो जाएगा that equal G capital M small m, अब इसका इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा x to the power minus two plus one, minus two plus one, एक बार लिख देता हूँ minus two plus one upon minus two plus one, और लिमिट हो जाएगा यहाँ से इन्फिनिटी से आर, ये होगा। अब आगे हम इसको सॉल्व करेंगे तो G M M that equal ये G capital M small M ये हो जाएगा। वर्क डन निकाल रहे हैं, वैसे हम यहाँ पर ग्रेविटेशन पोटेंशियल का कैलकुलेशन कर रहे हैं, मान के चलो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल का, स्मॉल एम नहीं रहेगा यहाँ पर, स्मॉल एम को वन लेके चलते हैं, वो आप physics में वहाँ पर समझोगे। तो यहाँ पर अब इसको सॉल्व करूँ तो ये माइनस वन आएगा, माइनस का वैल्यू को हम बाहर लिख सकते हैं, ये माइनस बाहर लिख दिया, और x to the power minus one को हम लिख सकते हैं x to the power minus one को वन अपॉन एक्स लिख लिए, और ये हो जाएगा इन्फिनिटी टू आर। इतना यूज होगा minus G capital M small m. अब हम रखेंगे upper limit minus lower limit, तो अपर लिमिट क्या होगा, ये आर होगा, one upon R, sorry one upon R और माइनस वन अपॉन इन्फिनिटी ये होगा, that equal minus G capital M small m. अब देखो one upon R, one upon infinity zero होगा तो, तो जीरो हो गया, that equal minus G capital M small m upon R ऐसा होगा। तो देखो यहाँ पर डेफिनेट इंटीग्रेशन यूज हो रहा है, ठीक है, ये मैं आपको यहाँ पर इसको यूज समझा रहा हूँ कि कैसे यूज होता है। तो इतना यूज आपको करना है किसमें, इंटीग्रेशन में, ठीक है। तो इंटीग्रेशन में आपको इतना करना है और आपका हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। तो Calculus हमारा यहाँ कंप्लीट हो जाता है डेफिनेट इंटीग्रेशन में। डेफिनेट इंटीग्रेशन तक Calculus कंप्लीट करके आप Calculus में कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगा। आप मेरा ये lecture again and again repeat करते रहना और अपने नोट्स रिवाइज करते रहना, तो आपका वो धीरे धीरे अपडेट होके बहुत स्ट्रांग हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद बेसिक मैथमेटिकल टूल्स में हमको जो टॉपिक पढ़ना है, जो टॉपिक हमको पढ़ना है वो टॉपिक है हमारा क्या, Geometry. Next topic is geometry. अब देखो Geometry तो बहुत डिटेल mathematics है, आपको मालूम है कि Geometry बहुत डिटेल mathematics है, और Geometry को समझने के लिए आपको दो तरह का Geometry समझना पड़ेगा, ठीक है।
और इसमें जो फार्मूले यूज होंगे वो फार्मूला आप बहुत कुछ नाइन टेंथ क्लास में पढ़े हुए होते हो। नाइन्थ और टेंथ क्लास में आप ये फार्मूला पढ़े हुए होते हो, तो ज़्यादातर चीज़ आपको ट्राइंगल के बारे में, रेक्टेंगल के बारे में, स्क्वायर के बारे में, और मेंसुरेशन में भी कुछ चीज़ होता है जैसे क्यूब, क्यूबाइड, कोन, ये सब आप मेंसुरेशन में पढ़े होते हो, तो वही सब यूज़ होता है। बहुत ज़्यादा कुछ इसमें आपको ऐसा नया चीज़ नहीं मिलेगा जिसमें बिल्कुल से आपको परेशानी हो। तो फिर भी हम कुछ आपको इंट्रोडक्शन इसका बता देते हैं, ठीक है। देखिए, तो ज्योमेट्री में एक्चुअल में ज्योमेट्री का टू पार्ट होता है। मैं थोड़ा सा इसका क्लासिफिकेशन करके आपको समझा दूं। ज्योमेट्री का टू पार्ट होता है और ये आपको जानना जरूरी है कि दो तरह की ज्योमेट्री आप कैसे कैसे कहाँ यूज़ करते हो। एक ज्योमेट्री होता है जिसको हम बोलते हैं एनालिटिकल Geometry. Geometry के टू पार्ट में यहाँ पर मैं आपको बता दूं, सबसे पहले यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ कोऑर्डिनेट Geometry. कोऑर्डिनेट Geometry ये होता है, और दूसरा होता है एनालिटिकल Geometry. अब यहाँ पर बहुत डिटेल में तो बात करने का मतलब नहीं है क्योंकि physics के अकॉर्डिंग हम समझा रहे हैं आपको, लेकिन फिर भी कुछ मैं आपको ये डिफरेंस तो समझा दूं। कोऑर्डिनेट Geometry में क्या होता है, हम कोऑर्डिनेट के हेल्प से पूरा कैलकुलेशन करते हैं, कोऑर्डिनेट के हेल्प से, ठीक है। और एनालिटिकल Geometry में क्या होता है, डायरेक्ट जो थ्योरम होते हैं उसको हम यूज करते हैं एनालिटिकल में, जैसे Pythagoras Theorem, थेल्स थ्योरम, ये थ्योरम आप डायरेक्ट डायरेक्ट यूज करते हो। कोऑर्डिनेट Geometry में कोऑर्डिनेट के हेल्प से उसको सॉल्व किया जाता है। जैसे कोऑर्डिनेट Geometry में आपको पता है कि एक्स वाई टू कोऑर्डिनेट्स होते हैं टू डायमेंशन में। फिर Geometry में भी कोऑर्डिनेट Geometry में दो तरह का होता है, टू डायमेंशन Geometry और थ्री डायमेंशन Geometry. ये physics में आगे मैं आपको बताऊंगा। तो टू डायमेंशन Geometry में क्या होता है, कोऑर्डिनेट्स एक्स वाई होता है, ये एक्स कोऑर्डिनेट्स है, ये वाई कोऑर्डिनेट्स है। और एनालिटिकल Geometry में तो डायरेक्ट लेंथ, ठीक है, साइड्स के लेंथ के अकॉर्डिंग उसमें वर्क होता है, तो उसको डायरेक्ट डायरेक्ट थ्योरम यूज करते हैं। जैसे मान लो अपने पास इक्विलेटरल ट्राइंगल है या राइट एंगल ट्राइंगल है, तो ये सभी ट्राइंगल के जो हम प्रॉपर्टीज होते हैं उसके बेस पर उसमें काम करते हैं, ठीक है। आइसोसेल्स ट्राइंगल है या स्क्वायर है, क्यूब है, क्यूबाइड है, उस तरह से यूज करते हैं अपन। तो थोड़ा सा बेसिक इंट्रोडक्शन मैं आपको बता दूं तो आपको टेंथ क्लास में भी आपका पढ़ा हुआ होता है, जिसमें सबसे पहले हम पढ़ते हैं कोऑर्डिनेट Geometry में डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट, जिसका physics में यूज होगा वही मैं पढ़ा रहा हूं। डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट्स, Distance between two points का फार्मूला हमको यूज होता है और मैं समझता हूँ टेंथ क्लास में आप में से हर स्टूडेंट ने इसको अच्छे से पढ़ा है, ठीक है। तो सपोज टू पॉइंट्स है अपने पास, एक पॉइंट सपोज ये ए है और दूसरा पॉइंट सपोज ये बी है, और ए पॉइंट का coordinates suppose x one y one है और बी पॉइंट का coordinates suppose x two y two है, इस तरह से। तो इनके बीच का जो डिस्टेंस होता है ए बी, इसका फार्मूला होता है under root of x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, ये आपको पता है। तो इस फार्मूला के हेल्प से हमको कई जगह क्वेश्चन बनाना पड़ता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। मैं कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में क्या क्या फार्मूला यूज होता है इसको बता रहा हूँ, बाकी आप लोग को पता है तो अननेसेसरी उसमें बहुत ज़्यादा डिस्कस करने की जरूरत नहीं है, खासकर ट्राइंगल की प्रॉपर्टी वगैरह तो आप लोग को पता रहता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट्स। फिर हम देखते हैं एरिया ऑफ ट्राइंगल, इसका भी बहुत जरूरत पड़ेगा और वो भी आप लोग जानते हो, मैं जान रहा हूँ, ठीक है। Area of triangle, area of triangle, area of triangle में सपोज अपने पास कोई ट्राइंगल है, इस तरह से सपोज हम एक ट्राइंगल ले लें ये, और इस ट्राइंगल के जो कोऑर्डिनेट्स हैं, सपोज एक ट्राइंगल है ए बी सी और इसका coordinate suppose x one y one है, इसका coordinate suppose x two y two है, इसका coordinate suppose x three y three है, इस तरह से। अब इसका जैसे हमको एरिया फाइंड करना है तो एरिया निकालने का इसका फार्मूला होता है, एरिया इक्वल टू होता है वन अपॉइंट टू और अंडर ब्रैकेट, अंडर ब्रैकेट इसका फार्मूला क्या होता है, एक्स वन तो y two minus y three plus x two तो अंडर ब्रैकेट क्या होता है y three minus y one और प्लस एक्स थ्री तो होता है y one minus y two. इस फार्मूला से हम क्या करते हैं, एरिया ऑफ ट्राइंगल निकालते हैं। तो मेरे ख्याल से ये फार्मूला भी आप लोग को याद होगा एरिया ऑफ ट्राइंगल का। तो एरिया ऑफ ट्राइंगल इस फार्मूला से आप कभी भी फाइंड करोगे, ओके। अब यहाँ पर मैं कुछ इंपॉर्टेंट बात आपको बताऊं जो बहुत ज़्यादा यूज होगा, वो है इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन। ये होता है equation of straight line. Equation of straight line होता क्या है, देखो, state of equation of straight line के दो तीन फॉर्म होते हैं। पहला फॉर्म आपको मैं समझा रहा हूँ, ये सपोज एक्स वाई एक्सिस है, ये सपोज एक्स एक्सिस है, ये दो एक्सिस है सपोज इस तरह से।
अब हमारे पास एक स्ट्रेट लाइन है और ये स्ट्रेट लाइन ये है, ये सपोज एक स्ट्रेट लाइन है। इस स्ट्रेट लाइन की खासियत क्या है, देखो यहाँ पर मैंने बोला ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ये अपने पास इक्वेशन है स्ट्रेट लाइन, ये ओरिजिन है, और ये जो स्ट्रेट लाइन है वह वाई एक्सिस को सी लेंथ का इंटरसेप्ट कट कर रहा है और यह एक्स एक्सिस के साथ में सपोज थीटा एंगल बना रहा है। सिचुएशन को समझना। तब इसका जो इक्वेशन होता है, इस स्ट्रेट लाइन का equation y equal to m x plus c होता है। यह इस स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन है। physics में इसका बहुत बार यूज होगा। y equal to m x plus c इस स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन है जो यहाँ पर देख रहे हो, जो एक्स एक्सिस से थीटा एंगल बनाया है और वाई एक्सिस के साथ में सी डिस्टेंस इंटरसेप्ट किया हुआ है। तो यहाँ पर जो वेरिएबल्स आप देख रहे हो ये तो आपको सी समझ में आ गया क्या है। अब यहाँ पर जो m है, m को बोला जाता है ग्रेडियंट। इसका तो आपको पहले ही चैप्टर में यूज हो जाएगा physics में। इसको हम ग्रेडियंट कहते हैं m को, और m gradient का जो वैल्यू होता है वह टेन थीटा के इक्वल होता है। M जो होता है टेन थीटा के इक्वल होता है। ये थीटा जो आपको पता रहेगा तो उसका टेन थीटा निकालोगे वह m के इक्वल होगा। And m is also equal to d y by d x. D y by d x मतलब यदि मैं इसका डिफ्रेंसिएशन कर दूं तो d y by d x आएगा, इधर कल m बचेगा तो m equal to d y by d x होता है। तो इसको देयरफॉर हम इसको क्या लिख सकते हैं, m equal to tan theta और equal to d y by d x, और यही इसका ग्रेडियंट कहलाता है। तो इतनी बात को आप याद रखोगे, ठीक है। ये आपको m equal to tan theta याद रहना चाहिए, m equal to d y by d x याद रखना चाहिए। कुल मिला के दोनों में कंबाइंड रिलेशन ऐसा है, ये इसका ग्रेडियंट कहलाता है। तो ये स्ट्रेट लाइन है, ये इसका फॉर्म है और ये क्या है, इसका ग्रेडियंट है। ओके, तो ये इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन ये आपको याद रखना है। इसके बाद नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है वही इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन का एक और फॉर्म। वो फॉर्म भी कभी-कभी यूज होता है, वैसे कम होता है, लेकिन इसका भी यूज होगा कहीं पर। देखो ये मान लो हमारे पास टू एक्सिस है और अब हमारे पास जो स्ट्रेट लाइन है वो सपोज इस फॉर्म में है, ये स्ट्रेट लाइन है। अब स्ट्रेट लाइन का सिचुएशन क्या है, ये इसका तो ओरिजिन हुआ, ये इसका एक्स एक्सिस हुआ, ये इसका वाई एक्सिस हुआ। अब ये जो स्ट्रेट लाइन है ये एक्स एक्सिस में ए डिस्टेंस इंटरसेप्ट कर रहा है, मतलब इसका कोऑर्डिनेट्स ए जीरो है, और वाई एक्सिस में ये बी डिस्टेंस इंटरसेप्ट कर रहा है, मतलब इसका कोऑर्डिनेट्स क्या है, जीरो बी है। तो इसका जो इक्वेशन होता है वो होता है x upon a plus y upon b equal to one. ये इस स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन होता है। तो इस स्ट्रेट लाइन के इक्वेशन को भी इस फॉर्म में आपको याद रखना है। अब इसमें आपको याद क्या रखना है, ये फिगर याद रखना है और उसका इक्वेशन याद रखना है, ठीक है। ये कहलाता है इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन के दो फॉर्म। एक और होते हैं physics में कहीं यूज नहीं होता उसका। इसके बाद मैं आपको बता दूं इक्वेशन ऑफ पैराबोला, ये बहुत यूज होगा, अभी आपको प्रोजेक्टाइल मोशन पढ़ने में ही यूज होगा।
कोनिक सेक्शन में इक्वेशन ऑफ पैराबोला। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि एक्चुअल में पैराबोला होता क्या है। इक्वेशन ऑफ पैराबोला, तो इक्वेशन ऑफ पैराबोला हम पहले ये समझ लें कि पैराबोला होता क्या है। पैराबोला एक कोनिक शेप है और इसका डिजाइन आपको समझना है और उसके इक्वेशन को समझना है। तो यहाँ पर देखो, ये मैं एक्सिस बनाता हूँ इस तरह से, ये तो पैराबोला का जो इक्वेशन का जो फॉर्म होता है वो ऐसा होता है। ये पैराबोला का इक्वेशन है, ये सभी एक्सिस के लिए बनता है, इस तरह से सब एक्सिस के लिए बनता है, साइन बस चेंज हो जाता है ये। तो जैसे ये इक्वेशन ऑफ पैराबोला यहाँ पर आप देख रहे हो, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है। तो एक्स एक्सिस के इक्वेशन ऑफ पैराबोला का जो इक्वेशन होता है वो होता है y square equal to four a x, y square to square equal to four a x इस फॉर्म में जो होता है उसको हम क्या कहते हैं, पैराबोला कहते हैं। ठीक है, तो ये पैराबोला का इक्वेशन है, ध्यान रखना। ये इसका ओरिजिन है और ये इसका ए जीरो क्या होता है, इसका वर्टाइसेस होता है, ये वर्टाइसेस है और ये होता है y equal to four a x, इसका फार्मूला होता है। इधर जाएंगे तो इसका जैसे हमको लिखना होगा तो ये x square equal to four a y, ये इसका इक्वेशन हो जाएगा, मतलब यहाँ पर उल्टा हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर y square equal four x है, यहाँ पर वाई एक्सिस का है तो एक्स स्क्वायर, इधर जाएंगे तो निगेटिव, इधर जाएंगे तो निगेटिव हो जाएगा, ये निगेटिव एक्सिस के हैं। तो ये इक्वेशन आप पैराबोला का इक्वेशन आपको ध्यान रखना है। मतलब ये जो मैं बता रहा हूँ छोटी छोटी बात physics में कहीं कहीं पर यूज होगा। जैसे अभी हम प्रोजेक्टाइल मोशन पढ़ेंगे तो प्रोजेक्टाइल मोशन का यहाँ पर यूज होगा। ओके, अब इसके बाद देखो इक्वेशन ऑफ इलिप्स, ये यूज होगा कहीं कहीं पर। जैसे आप equation of ellipse, equation of ellipse में क्या है, जैसे हम पढ़ेंगे Kepler's law, Kepler's law planetary motion, तो वहां पर हमको क्या करना, इलिप्स का इक्वेशन का जरूरत पड़ता है। तो इलिप्टिकल पाथ क्या होता है या इलिप्स कैसा होता है, देखो यहाँ पर इलिप्स मैं बना दूं पहले, ये इलिप्स का शेप ऐसा होता है, ठीक है, सर्कल जैसा ही होता है लेकिन ऊपर से ये दबा हुआ रहता है ये। तो एक एक्सिस इसका ये कहलाता है और एक एक्सिस ये कहलाता है, एक मेजर एक्सिस कहलाता है, एक माइनर एक्सिस कहलाता है। ये इसका मेजर एक्सिस है जो बड़ा होता है और ये इसका माइनर एक्सिस होता है जो छोटा होता है। यदि ये डिस्टेंस ए है, ये ओरिजिन है और ये डिस्टेंस बी है, तो इसका कोऑर्डिनेट्स होता है ए जीरो और इसका कोऑर्डिनेट्स होता है जीरो बी। और इसका जो इक्वेशन होता है, इलिप्स का जो इक्वेशन होता है वह x square upon a square plus y square upon b square equal to one होता है। Here a is greater than b, क्योंकि ए यहाँ पर मेजर एक्सिस है। तो इस इक्वेशन का यूज होगा, ये इक्वेशन का यूज होगा, ये इक्वेशन को भी याद रखोगे, ये कहलाता है इक्वेशन ऑफ इलिप्स। ठीक है, तो इक्वेशन ऑफ इलिप्स इस तरह से लिखा जाता है। और लास्ट कॉन्सेप्ट इसका है इक्वेशन ऑफ हाइपरबोला।
इक्वेशन ऑफ हाइपरबोला। तो ये इक्वेशन ऑफ हाइपरबोला, ये तीन चीज होते हैं। इक्वेशन ऑफ हाइपरबोला एग्जैक्ट यही चीज है, लेकिन उसको किस तरह से लिखा जाता है ये थोड़ा सा ध्यान से समझना। इसको लिखते ऐसे हैं अपन, सपोज ये एक एक्सिस है और ये एक एक्सिस है, तो इलिप्स को सपोज हमने कट कर लिया और इलिप्स को कट करने के बाद इसको उलट दिया, ऐसा और ऐसा, ऐसा जब उलट देते हैं तो हाइपरबोला। इसका physics में बहुत कम यूज होता है और इसका जो इक्वेशन का जनरल इक्वेशन है वो हो जाता है x square upon a square, बीच में माइनस हो जाएगा y square upon b square equal to one. अब दो चीज़ बताया तो तीसरा भी जान लो, क्योंकि दो चीज़ बताया तो फिर इसको भी आपको जानना चाहिए कि तीन चीज़ होते हैं, पैराबोला, इलिप्स और हाइपरबोला, इनके कहीं कहीं पर यूज होते हैं। तो ये हमारा ज्योमेट्री का पोर्शन है, बहुत शॉर्ट में आप इसको इतना कर लो। हाँ, एक चीज़ ध्यान में रखना कि जो और चीज़ों, अब मैं आपको ट्राइंगल पर नहीं बात कर रहा हूँ, रेक्टेंगल पर बात नहीं कर रहा हूँ, पैरेललोग्राम पर बात नहीं कर रहा हूँ, इक्विलेटरल ट्राइंगल पर बात नहीं कर रहा हूँ, आइसोसेलेस ट्राइंगल पर बात नहीं कर रहा हूँ। तो भाई ये आप नाइन, एट्थ, नाइन, टेंथ में ये सब आप पढ़े होते हैं। ये पूरे थ्योरम पर हम बात करें तो ज्योमेट्री का क्लास बहुत लेंदी हो जाएगा, इसलिए मैंने उन यूनिक चीज़ों पर बात किया जो टेंथ में आप नहीं पढ़े हो। देखो जितनी बात मैं बता रहा हूँ उसमें से मैक्सिमम चीज़ आपने टेंथ में नहीं पढ़ा है, बाकी टेंथ लेवल का मैथमेटिकल टूल आपका स्ट्रांग रहना चाहिए। तो ये हमारा बेसिक मैथमेटिकल टूल्स का क्लास मैं यहाँ पर कंप्लीट करता हूँ। बहुत बेस्ट क्लास मैंने आपको प्रोवाइड कराया। अब सवाल इसको यूटिलाइज करने का है। हमने एल्जेब्रा से स्टार्ट किया, एक बार रिपीट करता हूँ मैं आपको। हमने आपको एल्जेब्रा पढ़ाया, एल्जेब्रा के बाद Trigonometry पढ़ाया, और Trigonometry के बाद फिर हमने आपको वेक्टर एल्जेब्रा पढ़ाया, फिर Calculus पढ़ाया, फिर Geometry पढ़ाया, और वन शॉट में हमने आपको कंप्लीट मैथमेटिकल टूल्स को कंप्लीट कराया। एक बार फिर मैं आपको याद दिलाता हूं कि basic mathematical tools is the heart of physics. ये उसकी जान है, उस, उसका हार्ट है, इसलिए आपको इसको स्ट्रांग करना है। और मेरा ये वादा है कि यदि आप जितना बेसिक मैथमेटिकल टूल्स मैं आपको पढ़ाया, यदि आप उसको अच्छे से स्ट्रांग कर लेते हो तो physics आपको इजी लगने लगेगा। इतने साल का मेरा एक्सपीरियंस यही कहता है कि हर स्टूडेंट के physics डिफिकल्ट होने का एकमात्र वजह है मैथमेटिकल टूल्स का पुअर होना। तो बेस स्ट्रांग करो, फिर आगे के सभी चैप्टर आप हमारे साथ एंजॉय करोगे। Okay okay, thank you, thank you so much.